आज हम लोग Capital Games का Marathon स्टार्ट करने जा रहे है, Capital Games चबबरतस्त टॉपिक है, Capital Games एक ऐसा टॉपिक है, जो intern में भी चाया हुआ है, और final में भी चाया हुआ है, और Capital Games को मेरा पढ़ाने का जो approach रहेगा तुम देखोगे, कि उससे समस्त Capital Games की एक एक टॉपिक तुम समझ भी रह हो, and not just the initial part, along with the section numbers, along with every logic, वो इतना अच्छी तरह से मैं डिसक्स करूँगा, organized तरीके से, कि पूरा याद हो जाए, PGP का जो marathon होगा, you would have noticed कि बड़ा organized तरीके से वहा था, topic by topic, और इस तरह से topics को arrange किया गया था, कि तुम को PGP भी maximum याद रह जाए, तो capital gains भी मैं उसी तरह से discuss करूँगा, जिससे maximum to maximum याद रह जाए, approach बहुत unique होगा हम लोग का, okay, तो आज मैं capital gains का marathon स्टार्ट कर रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि PGP भी तो बड़ा topic था ही, जिसको पढ़ाने है, मुझे around 5 घंटे लग गए, marathon में, capital gains में, it will be close to 4 hours, 4 hours के आसपस होगा, यह जो marathon की note से capital gains के इस book में, यह 32 बननेगे है, okay, 32 pages, पर capital gains is more intense, capital gains थोड़ा जादा content wise intense होता है, okay, पर must है, मतलब एक्दम different flavor ह है, before getting into capital gains, मैं 2-4 बातें तुमको पहले से बताना चाहता हूँ, और फिर मैं यह content भी discuss कर दूँगा तुमारे साथ, मेरी बातों को बड़े गौर से सुनना, capital gains नाम से क्या समझ में आता है, normally हम लोग जैसे बोलते हैं, revenue expenditure, capital expenditure, revenue expenditure क्या समझते हो, जिसका benefit एक साल में खतम हो जाएगा, और capital expenditure का मतलब क्या होता है, जिसका benefit कई साल सक मिलेगा, है ना, वैसे ही, accounts की जबान में हम लोग बोलते है, revenue receipt, capital receipt, revenue receipt मतलब जो regular आपकी income जो आते रहता है, capital receipt is some type of income जो आपको once in a while मिलता है, बार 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 नहीं मिलता, तो capital receipt से यह नाम उपजा है, capital gains, एक ऐसी income जो आपको regularly, recurrently, हर दिन, हर रोज नहीं होती, बलकि कभी कबार होती है, ऐसी income को हम क्या कहते है, capital gains, for example, दादा जी ने एक building छोड़ा था हमारे लिए, विरासत में, तो वो building हम लोग बेच रहे हैं, अब इस building को बेचने से जो भी हमको मुनाफ़ा होगा, वो solve करके वो मुनाफ़ा हर रोज होता है कि once in a while, once in a while, that's called capital gains income, capital gains में न, दो प्रकार के capital gains होते हैं, long term and short term, long term, short term कैसे पता चलता है, बाद में बताऊँगा, long term capital gains का basically मतलब होता है कि पुरानी कोई asset है जो अभी हम लोग बेच रहे हैं, और हमें मुनाफ़ा हो रहे है, that's called long term, short term capital gains का मतलब होता है कि कोई asset है जो हमने एक, दो, तीन साल पहले ही खएदा था, ताजा ही है, ज्यादा पुराना नहीं और वो हम बेच रहे हैं, तो उससे जो capital gains उसको बता है, short term capital gains, अब बात ऐसी है सर, कि short term capital gains पर तो tax rate वही होता है, 30%, जो बाकी सब पर है, लेकिन long term capital gains पर tax rate कम होता है, 20%, the general tax rate on long term capital gains हो मच, 20%, जबकि बाकी सारे जो आपकी income होते है, उस पर roughly slab income क्या परता है, slab छोड़ दो तो upper income क्या परता है, 30%, तो long term capital gains पर सबसे बढ़ा एक फाइदा क्या निकल के आता है, कि हमारे tax rates कम हो जाते है, 30 के बजाए 20%, तो हम तो यहीं चाहेंगे, कि ह capital gains income के यह कोई planned income नहीं होता, ठेक है, मेरा कहने का मतलब है, कल को तुम ठान लो कि आज से मैं जीवन में सिर्फ capital gains ही कमाऊंगा, कैसे ठान लोगे, capital gains कमाने के लिए तुम्हाँ पस उतना assets होना चीना बेचने के लिए, यहां मुख्य तोर पे तीन ही assets होते हैं, एक land building, दू लिस्टेड वगेरा कमपनियों का, यहां लिस्टेड शेयर्स और सेक्यॉर्टीज, यह तीन में असर से जिसकी हम जिकर करने वाले हैं, शुरू-शुरू में ज्यादा जिकर होता है, लेकिन लेटर ओन जाके, पूरा एक specific dedicated portion है, शेयर्स और सेक्यॉर्टीज, उन पर भी capital gains होते हैं, अब देखो, capital gains अच्छा बहुत है, क्योंकि 20% tax है, अब अगर मेरे family में किसी के बास कोई property ही नहीं जो नोने छोड़ा होता, मैं बेचूँगा क्या, तो capital gains अच्छा हो जाएगा, है ना, जोल्री और हमारे घर में लिमिटर होता है, ऐसा थो नहीं होता है, तो capital gains income is not planned income, you can't make a career out of it, क्यों यह नहीं होता है, मेरा career में, बहुशे में capital gains कमाऊंगा, तुम career में salary कमा सकते हो, मैं career में PG भी कमा सकता हूँ, ठेक है, पर यह नहीं होता है, हमारा career है, capital gains कमाना, that's very difficult, तो Capital Games की एक बहुत बड़ी मतलब डिबेट चलती है, वो डिबेट क्या मतलता हूँ, एक राइटर है जिनका बुक बहुत फेमस है, उनकी बुक का नाम है Rich Dad, Poor Dad, Robert के वे उसकी ऐसे करे कुछ नाम में बन देगा, ठेक है, उन्होंने उस बुक में काफी हद तक इसकी चर्चा क ही है, कि गरीब तो गरीब और होते रहेगा, और पैसे वाला पैसे होता रहेगा, बिकोस गरीब पर 30% एक्स है, और पैसे वाले पर 20% एक्स है, अब ये जो उनका विचलेशन है, ये एनालिसिस है, ये खली, देखो, चमकाओ टाइप की बाते होते हैं, वो सब को बड़ी नहीं लगती सुनने में, पर वो सचाई नहीं होती है, वो जो उनने बुला है, राईस जो राईस होगा, राईसों को सर्फ यह होता है, मतब जित्ते भी राईस होगा, बड़े-बड़े लोगों का नाम, वो जानते हैं, वो खली capital gains करते हैं, कि उनका बड़ा इंकम PGVP है, सब PGVP, capital gains भी उनको उता होगा, पर उनका भी बड़ा इंकम तो PGVP है, ठेक है, कॉमनस की बात है, तो यह बात बोल देना कि capital gains की वज़े से rich becomes rich and richer and poor becomes more, यह सच नहीं है, उपर से एक और बहस चल रही है, और यह पूरे world level पे हो रहा है, पूरे world में capital gains की जो tax rate है वो थोड पढ़ाया जगा तो बढ़ाया जगा, अभी 20% है, तो तब तक के लिए हम लोग 20% पढ़ेंगे, सीखेंगे, ठेक है, ओक है, यह समझ में आ रहा है, अब हम एक एक करके बात करना चालू कर रहे है, इतर देखो, मैं section number वगरा भी बोलता रहा हूंगा, उससे क्या होता है, तुमको पुरा एक complete picture समझ में आएगा, let's start the basic discussion, यह देखो, एक page का तुमारे सामने content sheet है, इससे तुमको topics पूरा organized रहता है, दिमाग में clear रहता है कि यह अंदर हम लोग पढ़ने जा रहे है, बहुत अच्छे से याद रहता है, in my entire career of teaching, for like 10 years or something, I have learnt lot of special techniques of teaching and studying, जिससे काफ भी फायदा होता है, number one, information जितनी तुमारे दिमाग में अच्छी तरह से organized होगी, उतना long time तक तुम उसको याद रख पाओगे, तो यह जो भी मैं topic पढ़ाता हूँ, मैं तुम देखते हो, हमेशे topic sheet डालता हूँ, उसका purpose क्या है, कि you can see the complete picture and the information is entirely organized, random information नहीं है, फिर उतना जादा सजाया वर रहेगा content, देखो पूरा content कैसे तुम सजाया वर topic by topic section number, जितना जादा organized होगा, उतना जादा तुम उसको long time याद रख पाओगे, ठेक है, long time याद करने में organization of information is very very helpful, ठेक है, बहुत सारे techniques मैं ने सीखे जो मैं obviously पढ़ाने में इस्तमाल करता भी हू यह अभी जस्त बता दिया एक, number one, सबसे पहले क्या दिख रहा है, अचा, capital gain के charge, यह section का range क्या होता है सर, 44 पे तो तुमारा PG भी खतम होता है, 45 से यह चालू होता है, 11 section, 45 to 55, 56 से तो IF, OS, income from other sources, ठेक है, यह न, तो 45 to 55 का range है, तो पहला section क्या होना चीए खाइदेश से, chargeability section, आचा, chargeability में यहाँ दो प्रकार की chargeability है, general chargeability, special chargeability, general chargeability का ग्यान क्या है, सुन लो, वो section number 45, subsection 1 में दिया हुआ है, यह रहा, board पर, section number 45, subsection 1, okay, इसमें general chargeability दिया है, general chargeability बहुत simple है, बोला, transfer of capital asset, मतब बोलता है कि, जब जब आप यह वाला transaction करोगे, तो इस transaction से होने वाले जो मुनाफिय है, वो capital gains में आएंगे, ठीक है, so, कौन से टाइप का transaction करने से, capital gains में आता है वो, transfer of capital asset, ठीक है, capital asset का मतब क्या होता है, transfer का मतब क्या होता है, यह सब हम लोग सीखेंगे, धीरे तेरे बताएं, कोई रवरी नहीं है, सबसे बहुते को transfer का definition दिया है, section number बोलो तो, 2 का 27, definition है transfer का, अच्छा अगला वला क्या है, बताओ तो मेरोको, capital asset, capital asset का definition देखो क्या लिए लिए, 2 का 14, you know, section 2 बोल रहा हो मतब definition वाला है, तो income tax में definitions में इन दोनों word का definition दिया हुए, transfer का definition 2 का 47, capital asset का definition 2 का 14, तो पुरा समझाया होगा इसमें, अब बहुत detail में है, ठेक है, तो transfer of capital asset क्या होता है नहीं होता है, थोड़े दिर बाद समझाओंगा, थोड़े दिर बाद समझाओंगा, Capital asset means any asset, capital asset means any asset that I have not purchased with the intention of selling, मैंने बेचने के रादे से वो asset को कभी रखा या खरीदा नहीं था, तो asset को हम क्या बोलेंगे, capital asset, ये एक basic बात है, ये एक basic है, हलाकि इसके अपने अपवाद हैं, exceptions हैं, पर ये एक basic बात है, थेके, just for example, मैं थोड़े बहुत example दे रहा हूँ, आज अगर मैं एक घर खरीद लूँ, रहने के लिए, तो वो घर मैंने बेचने के लिए खरीदा था कि रहने के लिए, तो वो capital asset है, मैं अगर अपने घर में मम्मी को जोलरी दिलवा देता हूँ, तो वो जोलरी मैंने बेचने के लिए खरीदा था कि घर में रखने के लिए, तो वो capital asset है, मैंने किसी बड़े company में long term investment किया है, कितना long term कि इसमें रखके रखेंगे पैसा, तो मैंने बेचने के रादे से shares खरीदे हैं कि invest करके रखने के लिए, तो ये क्या है, capital asset, तो ये एक basic definition है, कि एक ऐसा asset जो आपने बेचने के रादे से कभी नहीं खरीदा था, अब जैसे ये books वगरा है, ये books तो मैंने बेचने के रादे से चपाई है, या तुम लोगों को देने के रादे से चपाई है, तो ये तो capital asset नहीं है, अगर आपको 45 के बाद bracket में 1 के अलावा कोई और नमबर दिखे, मतलब आप समझ जाना कि वो special charge ability है, उसमें कुछ अलग यान होगा, कुछ different यान होगा, और ऐसे 3-4 हैं, ऐसे 3-4 है, 45 का 2, 45 का 5, 45 का 5 है, all of that are special charge ability, नीचे दिखा रहा हूँ highlighter, चार green color है, बोड़ पर दिख रहा है सबको, अचार इस पर 45 के बाद bracket में 1 नहीं कुछ और है ना, 45 का 1 है, 5, 2, 5 है, कुछ अलग है ना, तो असलिए जनरल नहीं ये, special charge ability है, इसमें कुछ अलग ग्यान लिखा होगा, पकी बात है, कुछ different ग्यान होगा, अब तक तो मैं तुम लोग को काफी बार सिखा चुका हूँ, what is the general charge ability, what is the specific charge ability, in fact PGV की marathon में section number 28 जब पढ़ाया था, तो उसमें बताया था ना, कि 28 का जो पहला point है, वो तो general charge ability, any business profession, बहुत सारे items ऐसे हैं, जो अगर specific charge ability नहीं होता, तो आप उसको किसी और head में ले जाते हैं, तो वैसे तो special charge ability में, जेनरल से कुछ हट के बताया वा रहता है, what is this, वो topic में जाएंगे तब पता चलेगा, next, number two, देखो मैं क्या पढ़ाऊँगा तुम लोग को, long term, short term, देखो उनका definition का number देखो तो, two का something, two का something है ना, मतलब ये भी सोचो, आप definitions में डाला हुआ है, bear act में जो definition उसी में बताया है, कि long term या short term क्या है, okay, third क्या है, mode of computation, बापरे, कितनी बार मैंने ये section number चीखा है, तुम लोग के सामने section number 48, कब चीखा ता, याद दिला रहा हूँ, जब मैं तुम लोगों को PGV में depreciation बढ़ाता हूँ, तो वहाँ पर होता है ना, block concept, तो जब एक company या एक business, अपना depreciable assets बेशेगा, तो depreciable assets को बेशने पर जो capital gains होता है, वो section 48 से निकलता है, कि section 50 से, section 50 से, section 50 में अलग से एक छोटा सा method है, कि block में minus कर दो, अगर निकलता है तो short term capital gains, तो section 50 में, लेकिन non depreciable assets अगर आप बेशते हो, तो उसका section कौन सा है, और इस chapter में छायावा कौन है, section 48, capital gains का जो computation हम सब कोई जानते है, FBC minus index cost of acquisition, minus index cost of improvement, minus expense of transfer, ये जो तरीका तुम कर रहे हो, ये तरीका कहां दिया है, 48 में, method of computation, तो यहाँ पर इस पूरे chapter में, हम लोग depreciable assets बेचेंगे, कि non depreciable assets, non depreciable, अब मैं तुम लोग को एक एक करके नाम बोल रहा हो, तुम लोग में लोग को बताना, कि इस chapter में आएगा, कि नहीं आएगा, हमने अपनी plant machinery बेची है, plant machinery बेची है, मतलब depreciable assets, तो वो तो section 50, वो तो PGV में चला जाएगा, plant machinery के block माइनस हो जाएगा, वो यहाँ आने वाला, नहीं है, are you okay with this, हमने अपनी office building बेची है, office building, depreciable assets है, इतना doubt क्यों, सोच नहीं पा रहे हो, अगर हमने अपनी office building बेची है, depreciable assets, आप depreciable assets ले थे कि नहीं, उसका तो block होगा, तो उसको अगर बेची होगा, तो block ही माइनस होगा, section 50, वो यहाँ आएगा, नहीं, मैंने अपना personal घर बेचा है, क्या personal घर पर depreciation मिलता है, नहीं मिलता, तो personal घर बेची होगा, तो non depreciable assets है, यहाँ आएगा, अर्थालिस के सबसे होगा, जुएलरी बेचा है, सर जुएलरी तो office purpose होता नहीं, कि depreciable बेचा है, जब बेचा है, तो जुएलरी बेचा है, तो वो भी यहाँ आएगा, non depreciable assets, मैंने land बेचा है, क्या, यहीं पे आएगा न, land बेचा है, असला, land कैसा भी हो, land is never depreciable, land चाहे आपका personal घाओं का जमीन हो, चाहे land आप office purpose के लिए उसके रहो, फरक नहीं पड़ता, land अगर office purpose के लिए भी था, तो भी उसका depreciation direction तो मिलता नहीं है, correct, so land is a non depreciable asset, land आप जबी भी बेचो, कैसा भी land बेचो, it will come under 48 competition काप लिए समयरोगे नहीं, यहाँ पे ना तीन में समपत्ती है, जिसको दिमाग में रखोगे, तो इसको clarity रहेगा, land building, jewelry, और shares and security, share and security पे हम इसके अपने कुछ अलग fundे हैं, बाकि land building jewelry के एक जिसक फड़ने हैं, clear है क्या है, मैं तुमको एद्व सच बता रहा हूँ, मैं जूट नहीं बोलूँगा, complete picture अगर अपने नहीं देखेंगे, तो वो चीज अपने को कभी याद नहीं रहेगी, एक तरीका होता है कि आप टुकड़ों टुकड़ों में पढ़ो, टुकड़ों टुकड़ों में पढ़ने से क्या होता है, विखंडित तरीके से पढ़ने से, कि वो concept उस वक्त तो उत्ता समझ में आ जाता है, पर जब तुम उससे दूर हटते हो, और किसी और सब्चेक्ट में घुसते हो, तो यहां पढ़ावा सारा फुश उड़ जाता है, इसे लिए जब तुम पढ़ो तो पूरा एक साथ पकड़ के चलो उस चैप्टर को, ठीक है सारा ग्यान, पूरा complete picture, उसी लिए तो यह सब discussion कर रहा हूं मैं, मैं सीधा अंदर नहीं मैं पहले पूरी picture शो कर रहा हूं, कि तुमको organized way पूरा दिखाई दे, नीचे आओ, पिर यह चार नंबर topic क्या है सार, special cases, special cases मतलब हमारे computation का जो style है, थोड़ा सा बदलेगा, हमारे computation का जो style है, थोड़ा सा बदलेगा, special case कितने दिख रहे हैं अपने को, 13, एक से एक तबाही level के special cases है, I'll discuss with you when I go inside, okay, special cases के बाद यह topic बड़ा शांदार है और बड़ा important है, hello, normally अपने exemptions का mother section किसको बोलते हैं, 10, इधर क्या है, 54, 54 and something, है ना, normally mother section क्या होता है, 10, लेकिन यह वो नहीं है, यह अलग तरह का exemption है, यह एक अलग तरह का exemption है, section 10 जो होता है, उसको बोला जाता है income based exemption, क्या बोलते हैं, income based, मतलब यह वाली कमाई exempted है, वो वाली कमाई taxable है, कमाई exempted, income exempted, यह अलग तरह का exemption है, इसको बोलते है, investment based exemption, क्या बोलते हैं मैंने, तुम लोग को मैंने chapter पढ़ाई है, मैं रास्वान चल रहा है, मैं आद दिला रहा हूँ, तो अभी जब मैं बोलूँगा, तुम लोग को याद आएगा, यह exemption जो देख रहे हूँ, 54 का जो range है, 54, 54, 54, 54, ए, 54, ए, सी, बी, वी, वी, जो भी है, 54 का ही जो range है, यह investment based exemption है, कैसे, घर-घर exemption, 54 क्या है, घर-घर exemption, घर बेचा, capital gains हुआ, ठीक है, अब अगर वो धनराशी से, मैं एक नया घर खरीद दूँ, इंवेस्ट कर दूँ, तब exemption मिलेगा, तो income का exemption है, कि investment की वज़े से exemption मिला, investment की वज़े से मिला, तो यह different है सर, यह different रगा exemption है, आर यू गेटिंग मैं point, ठीक है, 54 का range जा रहा है, यह बड़ा important है, बहुत पूछते हैं उस पे, तुम्हारे exam में कोई भी sums वो बनाएंगे, land building jewelry का, और उसमें ये ना हो, ये अस संभव है, इसके बिना sums अधूरा है, ये तो रहेगा ही, रहेगा पक्की बात है, ओके, फिर 6 number का है सर, rates of tax, now wait a second, एक बार मैं बताना चाहता हूँ, कि income tax rate दो प्रकार की होते हैं, हलका सा सुन लो, income tax rate दो प्रकार की होते हैं, एक को हम बोलते हैं, normal rates, एक को हम बोलते हैं special rates, normal rates जो होता है, वो हर साल budget में आता है, किसमें आता है, हर साल budget में, फरवरी, तो उसमें rate बताया जाता है और उसमें पहले से ही अगले assessment year का बता देते हैं जैसे finance act 2023 आया finance act 2023 आया वो आपको 24-25 assessment year finance act 23 आपको अगले साल 24-25 assessment year का tax rate बता रहा है तुम लोग exam कब दे रहे हो बैठके मेh 23, तॉमबर 23 यही तो exam का तुमारा range है नॉमबर 23 में जब student बैठके exam देता है इसका मतलब उसका assessment year 23-24 है जिस समय तुम exam देते हो उसको assessment year मानते है तो मेh 23 और नॉमबर 23 एक ही financial year में आता है उसको बता है 23-24 तो 23-24 में जब तुम एक्जाम देते हो उसको assessment year बोते है तो तुमारा previous year का है 22-23 तो तुम पे tax rate कौन सा लगेगा finance act 22 वाला 23-24 assessment year जो है उस पे tax rate कौन सा लगेगा finance act 2000 22 वाला मतलब पिछले वाले budget का are you okay with this ठेक है तो दो तरके tax rate नॉर्मल tax rates वो budget में आते है और वो तो मैं अलग से पढ़ाऊंगा chapter number 9 में tax computation में और अलग से होते है special tax rates special tax rates और दोस tax rates जो income tax act 1961 में लिखे हैं वे budget में नहीं आता I repeat special tax rates और दोस tax rates जो आपके income tax act 1961 में लिखे हुए जो budget में नहीं आते तो capital gains के जो tax rate होते है ना वो इसमें लिखे हुए है जब मैं तुम को बोल्ट राथा कि long term capital gain पे 20% tax rate है तो बाबू वो section 112 में लिखा हुआ है यह ही लिखा हुआ है income tax act के अंदर लिखा हुआ है special tax rate है वो clear है? तो tax rates वगए रहे के चार्ट है बड़ा सुन्दर है मैं सिखाऊंगा बाद में नीचे आ जाओ 7 नमबर किस पर है से? यह specific एक दम अलग से मैं पूरा डिसकॉस करूँगा shares and securities shares and securities यह पूरा अलग से मैं डिसकॉस करूँगा इसमें एक से एक बाते हैं इसमें commitment भी है बहुत अच्छा ठेक है? प्राक्लास में बढ़ा चुके हैं यह तो marathon चल रहा है उसमें वापस से discuss कर दूँगा done है? अब देखो क्या आ रहा है मेरे साम ने exempted transfer section नमबर किया है? computation का section किया है? 48 उसके ठीक पहले 47 वैसे भी 47 नमबर section तो याद एकना बहुत असान है अजादी का साल 1947 47 तो याद रही जाता है exempted transfer का मतब क्या है? कुछ कुछ ऐसे transfer of capital asset होते हैं जिस पर हम tax नहीं लगाते हैं, gift क्या बोला मैंने? gift किसी ने किसी को gift दिया है तो वहाँ पर capital gains calculate नहीं होता relative होना जरूरी? नहीं है IFOS में relative होना जरूरी gift में, यहाँ capital gains में all types of gift anyone to anyone is exempted ठेक है? समझ में आरे हो बात एकड़म exempted हो कैसा भी gift है? उस पर capital gains तो नहीं लगेगा, अब IFOS लगेगा की नहीं? वो हम IFOS में सीखेंगे mainly तुम लोग आज एक बात में रसे सुन लो gift का असली chapter IFOS है अगर तुम से मैं पूछूँ कि gift tax gift tax कौन से head में आता है? IFOS mainly gift की चर्चा वहाँ होती है capital gains से तो वो exempted है अब अभी हलका सा बोली देता हूँ relative से जब gift मिलता है तो वो हर जगा exempted है capital gains में भी और IFOS में भी non relative से मतलब friend वगेरा से gift मिलता है तो capital gains में exempted है पर IFOS में taxable होता है तो इसमें exempted transfer के बहुत सारे case आएंगे कि इसने इसको transfer के exempted उसने उसको transfer के exempted amalgamation डी मर्जा परलाना डिम का exempted तो यहाँ पर capital gains अट्रैक नहीं होता last एक छोटा सा theoretical topic है valuation officer वो इसलिए because इस पूरे chapter में न एक value निकाली जाती है जिसको हम कहते है FMV full form fair market value ठेक है fair market value तो fair market value आप किसी valuer से भी निकलवा सकते हो और income tax officer को अगर शक है तो वो income tax department के अंदर वीओ बैटता है valuation officer उससे भी देखिए value निकलवा सकता है यह था एक overall summary of the chapter जो समझ में है कभी chapter में यह होने वाला है अब एक एक करके अंदर घुश के बाद करें ठेक है PGV के बाद अगर सबसे पहला hard chapter होता है PGV उसके दो number hard होता है capital gains ठेक है सबसे पहले मेरे आखों समने क्या है chargeability section number कौन सा transaction करने पर capital gains लगेगा अब हम लोग थोड़ा सा इतमिनान से एक बाद transfer और capital asset को revise कर लें let me first teach you what is a transfer यह रहा नीचे पूरा समझाऊँगा पूरा समझाऊँगा मैं ठेक है हाँ बो अब सबसे पहले हम लोग transfer का definition अभी सीखने जा रहे है transfer का definition उन्हें बहुत बड़ा बनाया हर चीज को उसमें include कर दिया है हर चीज को पर फिर कुछ को चीजों को अलग से exclude भी कर दिया है मैं एक एक word समझाऊँगा कोई दिक्कत थी इसमें पूरा याद दिला दूँगा इधर देखो transfer में कितने high lines दिख रहे हैं आपको 7 points पहले point में भी तीन चीज़ है पहले point में क्या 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 है sale sale ही तो सबसे common transfer है बेचना मेरे पास कोई asset था jewelry था land willing था मैंने बेचा sale तो सबसे common है बेचूंगा पैसा आएगा suppose मेरे पास एक building है मैंने बेचा 50 तक रुपया आया तो money दिस्चूट 50 तक clear sale के लावा दूसरा क्या है exchange exchange of the barter मैंने building दिया बदले में दूसरा building लिया ऐसे cases में आपको ये तो पता नहीं कि कितनी कीमत मिली तो ऐसे case में हम निकालते हैं fair market value क्या निकालते हैं मैंने बिल्डिंग दिया और building के बदले मैंने कोई गारी खरीद ली ठीक है मैंने सामने वाले को building दी पुरानी building थी ठीक है roughly 50 तक क्यास परस की मैंने दी और सामने वाले ने मेरे को एक महेंगा गारी दे दिया तो अब इस case में पैसा तो आया नहीं आपको पता किस चलेगा कि what is the sale value very simple आपको जो asset मिला है गारी उसका fair market value वही ले लोगे आप sale consideration तो अगर आप बेचने के बदले exchange करो तो वो भी transfer है उसके भी tax लगेगा तीसरा नाम क्या है different color relinquishment relinquishment का asset तो simple English meaning होता है sacrifice करना त्याग देना relinquish कर देना ओके यहाँ पर relinquishment के मैं तुमको दो example दे रहा हूँ gift और inheritance gift में क्या करते हो आप पैसा लेते हो कि त्याग देते हो मतब दे देते हो ना ऐसे inheritance में भी कोई मर जाता है तो अपने आप उसकी संपत्ती उसके वारिस के नाप पर चली जाती है तो उसको पैसा मिला है कि उसने त्याग दिया त्याग दिया तो gift और inheritance is relinquishment and relinquishment is also transfer यानि के sir gift and inheritance is also transfer but sir it is exempted transfer lot of transfers are exempted transfer section number 47 exempted transfer मतलब वो transfer तो है पर exempted है उस पर tax नहीं लगेगा उधारन gift और inheritance मैं section 47 last में revise कराओंगा marathon में आएगा न last में sequence में अभी खाली हलका से ही समझे लो कि कुछ-कुछ transfers ऐसे होते हैं जिन पर capital against tax नहीं लगता जो exempted होते हैं ठीक हैं तो gift और inheritance transfer है क्या? हाँ पर tax नहीं लगे है क्या? ना तो transfer है बड़ exempted transfer है तो देहर एग्जांपल्स ओफ relinquishment दूसरा नाम बवाल है एकदम दूसरा क्या बोला? extinguishment extinguishment हमारे पास एक asset था जल के राख हो गया ठीक है? जो परसनल एक फारमाउस था माल लो तुमारे पास तो फारमाउस तो non depreciable asset है परसनल घुमने के लिए बनाया था पीछे से आग लग गई फारमाउस पुरा जल के बरबाद हो गया जल के बरबाद हो गया मतलब extinguish extinguish word का मतलब होता है simple English में हम लोग extinguish word कहा दिखते हैं fire extinguisher candle जल रही है तुमने ऐसे बुझा दिया फुच या फुक मार के उसको क्या बोता है you extinguish the fire तो माल लो asset ही जल के पुरा राक होगी extinguish तो इसको बोते हैं ये भी अपने आप पे ट्रांसफर है और इस पे भी tax लगेगा अब ये तो लोग सोच रहे है बई एक तो नुक्सान हुआ उपर से आप tax मांगने आगए tax तो आप profit में मांगते है जला तो फाइदा कैसा अरे अगर आपने उस asset का insurance करा रखा है तो insurance company से पैसा आएगा कि नहीं आएगा बेचा नहीं जल के राख हुआ है पर पैसा तो आ रहा है insurance कमनी से तब tax लगेगा इसके लिए specific chargeability बनाया हुआ है ठेक है तो extinguisement का example क्या है loss of asset by fire and insurance claim received correct or not ठेक है तीन number compulsory acquisition central government या state government अगर आपके संपत्ती का compulsory acquisition कर रहा है under any law तो बदले में आपको मौावजा देगा compensation ये जो compulsory equation है ये भी transfer माना जाएगा और इस पर tax लगेगा conversion of capital asset into stock in trade मान लो कि मैं एक jewelry shop हूँ मैं ज्वेलर हूँ मेरी jewelry की दुकान है ठेक है मेरे दुकान में पढ़ावा jewelry का है stock in trade पर मेरे घर में जो jewelry पढ़ावा वो क्या है personal asset, capital asset मैं अगर अगर अपने घर का पढ़ावा jewelry दुकान में लाकि इंक्लूड कर दूँ तो बोलते हैं वो भी transfer माना जाएगा उस पर capital gains tax लग जाएगा पर capital gains लगाने का उसमें जो style होता है वो different होता है उसके लिए specific chargeability section है फिर पाँच नमबर bonds and debentures सुन लो bonds and debentures से mature होते हैं bonds and debentures जब mature होते हैं तो bond holder या debenture holder को फाइदा मिलता है वो जो फाइदा तुमको मिलता है वो capital gains में taxable होता है ठेक है bond redemption का मतलब क्या है मैं example दे रहा हूँ तुम लोग मेरे debenture holder हो I am ex-limited मैंने तुम लोगो debenture दिया था redemption की दिन क्या होगा सोचो 5 साल बाद redemption की दिन तुम मुझे debenture दोगे debenture is a capital asset तुम मुझे debenture दोगे मैं तुमको पैसा दूँगा तो transfer capital asset हुआ कि नहीं हुआ तो tax लगता है उस पर तो उस पर क्या लगता है tax तो sir फिर तो buyback पर भी लगता होगा हाँ तो लगता है न amendment है amendment है उस पर buyback पर भी लगता है जैसे buyback मतलब you people are my equity shareholders you people are my equity shareholders मैंने buyback announce किया तुम मुझे क्या दोगे अपना equity share जोगी capital asset है अब मैं तुम मैं क्या दूँगा रोखड़ा तो यह तो capital gains लगेगा पर यहां पर थोड़ा साथ जो tax का structure वो अलग है तुम से नहीं वसूलेंगे company से वसूलेंगे इसका अग अलग style है पर यह भी है तो transfer couple asset are you getting my point थेक है तो bonds and debentures में से एक होता है zero coupon bond zero coupon bond का मतलब है जिस पे interest नहीं मिलता आपको जब यह issue करती ही company तो बहुत सस्ते पर करती है बहुत discount पर और बात में जब redeem करती ही तो पार रपे सब वो 100 रपया face value है आपको जब issue किया company तो 30% discount दिया 70 रपय में दिया और redeem करेगी 100 रपय पर तो 30 रपा फाइदा हुआ कि नहीं 5 साल में वो क्या है capital gains थेक है तुम्हारे लिए फाइदा है capital gains मेरे लिए तो नुकसान है मेरे लिए तो PGP expense है वो तो even the redemption of zero coupon bond is transfer redemption को भी अपने transfer मानते है थेक है clear है next यह बड़ा important है section तिरपने of the transfer of property act यह क्या होता है सुन लो बहुत simple properties वगएर के case में अकसर ऐसा देखा गया है कि buyer seller ने अपना agreement बना के पूरा बेचा बाची कर लिया पैसा ले लिया पर government के records में अभी तक उसका registration नहीं हुआ है pending चल रहा है तो government के पास records होते है under registration act 1908 हर इलाके में एक hero बैटता है उस hero का नाम है sub-registrar उसके पास उस इलाके की तमाम property का records होता है तो आप property बेचा बाची करोगे तो उसके record में जाके change कराना पड़ता है कि नया माल किये हो गया इसी को हम लोग बोलते है registration of the sale नहीं पड़ेगा हम तो आके capital gains tax लगा देंगे जैसे माल लो मैंने एक property है जो बेची है किसी को मैंने property अगले को दे दी अगले ने मेरे को पैसा दे दिया पर अभी तक ownership मेरे नाम पे ही है उसके नाम पे transfer नहीं हुए सरकारी record में registration पेंड नहीं है government बोलती है भार में जाए सरकारी records government बोल रही कि भार में जाए मेरा records मतब उनका खुद का records उनको तो पहले पैसा चाहिए ना तो वो बोल रहे है registration होता रहे का मतलब नहीं है हम तो आके भी tax लगा देंगे capital gains इसको बोले जाते है section 53 of the transfer property act का topic है कि everything is almost complete only the registration spending so in the eyes of law it is considered कि property बिख चुका है hence capital gains tax लग जाना चाहिए last वाला आजकल आप जानते हो किसी भी बड़े building वगेरे में आप flat लेने जाओगे तो आपको flat नहीं मिलता shares मिलते हैं कैसे वो जो builder होता है ना वो एक company याँ cooperative society खोल लेता है अपनी cooperative का shares दे देंगे and in effect you will become the malik of that flat थेक है तो by purchasing share you have become the malik of the flat correct yes or no तो ये भी हम लोग इसको भी consider करते हैं अब future में जब तुम वो घर बेचना चाहते हो तो घर बेचोगे की share बेचोगे तो वो बेचना भी transfer माना जाएगा वो as if की property भी बेचा है अपने ठेक है दिख रहा होगा की share भी बेचा है लेकिन माना जाएगा की property भी बेचा है capital की stacks लग जाएगा ये था transfer का definition good zero carbon board अभी मैंने बता दिया अब अगले page पर क्या definition अज़र capital asset capital asset का indirect तरीके से अच्छा मतलब दिया हुआ है capital asset का indirect तरीके से कि ये चार प्रकार की जो assets है इनको हम capital asset नहीं मानते not capital asset याद करने के लिए हम बोलेंगे span ठेक है ये चार capital asset नहीं है ठेक है तो इनको छोड़के जो है वो है span सबसे important है सबसे important है stock in trade stock in trade by definition cannot be a capital asset capital asset का मतलब मैंने क्या सिखाय था भी कि वो asset जो आपने बेचने की रादे से नहीं खरीदा stock in trade तो बेचने की रादे से खरीदे तो capital asset तो है नहीं stock in trade को बेचने से जो income होता है वो capital in में जाएगा कि PGP में second star personal effects का मतलब होता है hello ठीक है बात करें personal effects का मतलब actually कुछ और होता है यहां कुछ और है personal effects का actual मतलब होता है मेरी जो body है मैं खड़ा हूँ तुमारे सामने साक्षा तभी जो मेरी body है उसको English में बोलते है person क्या बोलते है person हम लोग सोचते हैं India वाली English और British English में थोड़ा सा यहां फरक होता है हमारी जो परवरिश और पढ़ाई हुई है हम शब्दों को एक अलग मतलब से देखते है ठीक है जैसे मैं यहां खड़ा हूँ तो तुम लोग इंडिया में हो तुम हम लोग सब इंडिया में होबिसी तो तुम बोलोगे sir is physically present गोरा आदमी होगा ने England वाला वो बोलेगा सिधार्थ is present in person मतलब अपनी body में खड़ा है मतलब यहां खड़ा है तो person का मतलब होता है basically body ठीक है clear समझ में रहा है person मतलब body हम एक भाचा है जैसे मैं यह घड़ी पहन रखा हूँ यह घड़ी अपने हाथ पहन रखा हूँ इसको तुम बोल सकते हो एक गोरा बोलेगा I am wearing the watch on my person क्या मतलब है इंडिया में अपने बोलेंगे तो अपने को अजीब लगेगा I am wearing the watch on my person मैं अपने आदमी पहन रखा हूँ मेरे लिए तो my person मतलब मेरा आदमी हो गया बर वैसा नहीं my person मतलब my body my person मतलब my body तो basically personal effect word का जो मतलब होता है मैं अपने body पे जो भी चीज़ें पहनता हूँ घड़ी हो गया अगर अंगूठी है तो अंगूठी चैन हो गया कपड़े हो गये इन सब को बोला शूज हो गये इन सब को बोलते है personal effects ये real English है लेकिन income tax में थोड़ा अलग है income tax में personal effect का मतलब है all the movable assets all the movable assets which I use for personal purpose तो इसमें मेरा कपड़ा वगेरा घड़ी तो आई गया मेरे जेवर भी आ जाएंगे jewelry वगेरा मेरी गारी भी आ जाएगी मेरी गारी एक movable asset है जो मैं personal purpose के लुक्स करता हूँ मेरी गारी भी आ जाएगी मेरा mobile भी आ जाएगा मेरा TV व्रिज भी आ जाएगा सब कुछ इन सब बोलते है personal effects तो income tax वालों ने बड़ा smart काम किया बोला personal effects को अगर बेचोगे ठीक है तो कई जन को लगता है ये actually हमारे लिए फाइदमद है ना हमारे लिए नहीं है उनके लिए फाइदमद है इन्होंने बोला personal effects को हम लोग capital से नहीं मानते तो बेचने पे जो भी नफ़ा नुक्सान होगा वो capital gains नहीं है सर नफ़ा होगा ही नहीं 99% chance से आपको नुक्सान ही होगा ठेक है मैं अपनी personal car अगर बेचूँगा तो आप खुदी सोचो जिस दाम पे खरीदा था second end बेचूँगा उस दाम पे आएगा loss होगा कोई भी अपना personal समान तुम बेचने जाओ second end होगया फाइदा होगा कि loss होगा कि ये है capital asset तब क्या होता मैं अपनी पुरानी गारी बेचता मेरे को नुक्सान होता तो जो नुक्सान होता फिर मैं वो future में set off कर लेता you know that capital gains का loss can be set off only against the income from capital gains and long term का नुक्सान can be set off against only long term again तो मैं कर सकता था था न इन उको मालूम था कि नुक्सान होगा और उसका set off देने वाले नहीं थे इसलिए बोल दिया कि बहुत personal effect को अपने capital asset मानते ही नहीं है in fact एक ऐसा personal effect दो ऐसे personal effect है जिनको बेचने पर real world में मुनाफ़ा होता है उसको तो capital asset मान रहे हैं ये लो ये दो personal effect jewelry personal effect है कि नहीं है और jewelry आप बेचने जाओगा आपको फाइदा ही होगा because gold silver का अदाम उपर भाव जागा कि नहीं तो उसको चुप चापे लो capital asset मान लिए ताकि बेचोगे तो capital के नोगा तो राक्स लगेगा artwork artwork का मतलब होता है painting, sculpture वो सब चीज़े हैं उनको बोलते हैं artwork artwork की भी कीमत appreciate करती है तुम्हारे पास किसी famous artist का draw किया वा कोई painting या sculpture पड़ा होगा है उसकी कीमत दिन बाए दिन बढ़ते जाएगी boss तो उसको बेचने मुनाफ़ा होता है तो बोला वो तो capital asset है तो बाए जिसको बेचने पे मुनाफ़ा होता है उसको तुम capital asset माल लिए ताकि capital के इन tax कान पड़ के मैं ले लो और जिसको बेचने पे नुक्सान होता है वो सारा personal effect आपने हटा दिया बोला दें ने, capital asset नहीं जाओ enjoy करो enjoy नहीं करें, सफर कर रहे हैं क्योंकि उनको बेचने पे मुझे lossy होता ठेक है यह funda clear है ना third, rural khet sir what is the meaning of khet khet का मतलब यानि agriculture land का मतलब वो भूमी होती है जिस पे last 2 साल से आप khetी कर रहे हो banjar पड़ी भूमी को जिसमें केवल घास हुगी भी है या पेड उग गए है उसको हम khet नहीं बोलते है khet मतलब जो khetी में use हो रहा है for last 2 years rural khet मतलब rural इंडिया में अगर कोई khet है ना तो उसको सरकार ने exempt कर दिया capital gains से यानि कि उसको capital asset मानेंगे नी तो उसको बेचोगे भी तो tax नहीं लगेगा good इसके अलावा है notified bonds तो याद करने आपने बोलेंगे span stock and trade, personal effect, agriculture land in rural India and notified bonds शुरू शुरू में याद करने के लिए इसब निमोनिक्स काम आते है span बाद में तो natural याद रहता है और मैं तुमको यार पिछले 10 साल से ना थियोरी बढ़ा रहा हूँ तो जो बोल रहा हूँ अधम सत्य बोल रहा हूँ निमोनिक्स केवल शुरू शुरू में अच्छा लगता है बाद में निमोनिक्स की जरुवत ही नहीं पड़ती because तुम naturally चीज़ों को feel करके याद करके बोलते हो तब तुमको कोई निमोनिक क्या उशकता नहीं रहती निमोनिक्स की शुरू में ठटा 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 बता दिया तो आज तुम इत्ता आज ये marathon चल रहा है आज ये पहली बार सुन रहो कि repeat चल रहा है तो अभी तुमको span का जरुवत भी नहीं है तुम सीधा बहो कि हाँ सर मालू में HRC नहीं होता ठेक है अब इन में से एक दो चीज़े ऐसी है जो मुझे समझानी पड़े ही नीचे आप देख लेते है सबसे पहले personal effect समझाया हुआ है वो मैंने बोली दिया personal car not a capital asset ठेक है personal car not a capital asset बेचने पे जो भी नफान उक्सान होगा कोई set off या income tax लगने वाला नहीं है personal furniture not a capital asset personal jewelry इसको तो बेचने तो फायदा होगा तो आजागा वो tax मांगने capital asset है artwork capital asset है ठेक है अब थोड़ा सा rural खेत पढ़ेंगे इन्होंने rural खेत को indirectly समझाया इन्होंने पहले urban खेत समझा दिया और बोला जो urban खेत नहीं है वो क्या है rural खेत है एक बात common sense की है भारत का इतना बड़ा map है अगर तुम उसको geographically imagine करो तो rural portion जादा होगा की urban portion जादा होगा तो rural जादा होगा 80-90% of the land in India will be rural hardly 10% of the land will be urban तो urban को define करना असान है तो इन्होंने urban को define क्या बोला जो urban नहीं है वो rural है तो urban का define क्या है दो तरीके से ठेक है इन्होंने urban को define क्या बोला जो urban नहीं है वो rural urban दो तरीके से होता है left side में क्या लिखा है central urban area मतब शहर suppose यह हमारा शहर है तो शहर की एक आबादी है इन्होंने बोला हर वो जगा जहां की आबादी greater than equal to 10,000 people greater than equal to 10,000 people है उसको हम शहर मानेंगे ठेक है तो वो होता है central surrounding, central urban area central urban area के आसपास वाली जो जगा होती है उसमें भी तो धीरे-दीरे वो लोग आके रहने लग जाते हैं उसको हम लोग बोलते हैं surrounding urban area तो शहर हो गया central urban area और उसके outer boundary पे जो periphery पे उसको क्या बोलते है surrounding urban area इन्होंने बोला अगर आपके शहर वेर के आबादी 10,000 के या उसके उपर है तो वो urban area ठेक है surrounding urban area मतब उसके बगल का अब look at this गौर से देखो सफेद रंका जो बीच में दिख रहा है वो शहर है शहर की आबादी कितनी है 10,000 से तो जादा है पर एक लाग के अंदर है पीसे population सफेद में जो दिख रहा है circle वो क्या है शहर central urban area कितनी आबादी है शहर की सब 10,000 के उपर है तब वो central urban area है पर एक लाग के अंदर है तो ऐसे केस में central urban area के surrounding बें जो ring है surrounding area up to 2 km up to that will also be considered as urban तो यहाँ पर अगर कोई जमीन है तो वो क्या माना जाएगा? अरबन यहाँ पर भी कोई जमीन है तो क्या माना जाएगा? अरबन अगर आपके शहर की आबादी एक लाग से तो अधिक है पर दस ताक के अंदर है तो बड़ा central area है आबादी अच्छी कासी है ना? ठीक है? अरे boss तुम में से कितने सारे लोग होंगे जो इन शहरों से आए हो कितने सारे लोग होंगे जो इन शहरों से आए हो जहां कि आबादी दस ताक के अंदर है तो वो भी अच्छा कासा बड़ा शहर है दस लाग के अंदर अगर आबादी एक लाग से दस ताक के वीज़े है तो भी अच्छा कासा आ रहे है अगर आबादी एक लाग से दस ताक के अंदर है एक्स्ट्रा ले लिया है, कितना ले लिया, मतब वो शहर का boundary, municipal limit, plus 6 km और further radius, that is urban, तो शहर भी urban, शहर के बाहर 6 km तक का जो एक्स्ट्रा boundary फैलेगा, वो भी urban, उसके बाहर जाओगे तो क्या है, और जिसको हम बोलते है, metro cities, जिनके अब आदी obviously 10 तक के, ऊपर जाएगी, मतब भ भेंकर बड़ा शहर है, तो वहाँ पर radius और बड़ा है, 8 km गए, urban, urban, rural, तो शहर की एक municipal limit होती है, वो पता कैसे चलता है, आपको pin code से, कैसे बाच चलता है, pin code, जैसे मैं एक example देना चाहता है तुम लोगों को, हर शहर का एक pin code होता है, जैसे, यहां का pin code है, कोलकाता 700001, य एक number pin code है, because यह main कैलकाटा एक दम, यहीं पे सारा main government का offices, buildings have located है, तो जब तक pin code कोलकाता चल रहा है, तब तक वो कलकाता में आता है, अगर pin code change हो गया, तो that means that's not a कलकाता, for example, salt lake है न, salt lake को अपने कैलकाटा बोलते हैं, पर कैलकाटा है नहीं actually, उसका pin code होता है, 24 परगणास north, तो मतलब फिर अलग district हो जाता है वो, समझ में आ रहा है, तो pin code और शहर का जुना में उससे आपको पता चलते है, शहर की boundary कहा तक जा रही है, तो municipal limit of the शहर, प्लस वहाँ से 2 km, 6 km, 8 km तक वो urban है, उसके भाहर जाओके तो क्या हो जागा, rural, यह mcq में आ सकता है, और इसक short term क्या होता है, देखो, इन्होंने क्या किया, long term capital asset का definition मना दिया, किसका, long term capital asset का, तो long term capital asset को बेचोगे, तो कौन सा gain होगा, long term capital gains, LTCG, वैसे इन्होंने short term capital asset का definition मना दिया, short term capital asset को बेचोगो, तो क्या होगा, STCG, ठेक है, हमें क्या फरक पढ़ता है, कि capital gains, long term में की short term सार बहुत बड़ा फरक पड़ता है, star हमें बहुत बड़ा फरक पड़ता है LTCG में हम सब जानते हैं, यह मैरा थान है अब तुम समझोगे मेरी बात को, तो हम लोग पढ़ चुके chapter, LTCG में आपको indexation का benefit मिलता है कि नहीं आप cost minus करते हो कि index cost minus करते हो, index cost what is more, cost और index cost, index cost is always more than the cost, तो अगर index cost बड़ा amount है और जादा minus करोगे तो gain तो कम आएगा ना तो amount of your gains will reduce तो tax कम देना पड़ेगा, एक तो यह बहुत बड़ा फाइदा है, और सब दूसरा और एक फाइदा जो लोग बात नहीं करते, लोग सोचते नहीं है, वो क्या है rate of tax, LTCG पर rate of tax होता है 20%, ठेक है generally speaking, LTCG पर tax rate क्या होता है, 20% जबकि STCG पर क्या होता है, वही जो normal sub-key उपर है, 30% वैसा ही है, are you getting my point? तो यह भी बहुत बड़ा advantage है तो LTCG का कोई तुमसे पूछे देखो, you have to be alert in the subject, तुमको कहना मैं सच तुमको बता रहा हूँ, कोई ऐसा नहीं कि मैं पढ़ा रहा हूँ, इस ते मैं तारीफ कर रहा हूँ income tax की, पर जब हम लोग बन के हड जाते हैं, मतलब हमारा degree विगरी हमें मिल जाता है तुम पाओगे कि सबसे ज्यादा तुमको जीवन में जो काम आएगा, वो tax subject ही आएगा और दूसरा कोई भी subject जो हमारे सलबस में है, वो practically तुमको उतना काम आने वाला नहीं है तुम अपने घर की बात कर लो, your father must be doing some kind of a business or salaried employee, एक बार assume करते हैं आपके जो पताजी, उनकी income अच्छी खासी है 10 से 15 लाख रुपया, वो tax bracket में आते हो income tax देते हैं, मेरा ऐसा मानना है कि your parents must be filing income tax return पक्का फाइल कर रहे होंगे income tax return, विकोज आज की दिन क्या होता है न हम लोग जब भी एक middle class आदमी हम लोग जब bank से loan लोन लेने जाते हैं तो वो मांगता है क्या ITR दिखाओ तो भले वो थोड़ा सा tax दे रहे होंगे, कम दे रहे होंगे exempt होगा या limit होगा पर वो पक्का फाइल कर रहे होंगे return अब तुम मेरे को बताओ, उनके सामने कौन सा subject का ग्यान जाके बगाड होगे जो उनको काम आएगा कोई subject का ग्यान काम नहीं आएगा सिवाए उनके tax के तो ये actually इस subject में अगर तुमारी mastery आ जाती है ना तो मत्ब तुमारा career बहुत जोड़दार create हो सकता है because I'm telling you, people don't have mastery over this subject और एक होता है कि पढ़ के याद आ रहे है जीवन में जब काम करोगे और exam में जो पढ़ोगे उसके लिए फरक होता है exam में जो हम पढ़ते है तो सिर्फ हम exam के लिए पढ़ते है exam खतम, उल्टी करें, खतम यहां तुम पढ़ जीवन के लिए कि तुमको हमेशा on spot याद रहना चाहिए तो long term का on spot, अगर कोई तुमसे पूछे कि benefit कहा तुम बोलो के सब दो benefit है number one, indexation, index cost, index cost बड़ा मोंड़ा था, minus cost, capital gain, कम हो जाता है दूसरा फाइदा क्या होता है अपना, rate ही कम है sir, तो यह दो सबसे बड़े फाइदा है अच्छा, कौन सी asset long term है और कौन सी short term है, यह किस बात पर निर्भर करता है यह किस बात पर निर्भर करता है, period of holding तो इन्होंने क्या किया, विभिंते परकार की, अलग-अलग assets के लिए, अलग-अलग period of holding prescribed कर रख था है ठेक है, अलग-अलग asset के अलग-अलग period of holding है, वह period of holding को आप देखो, उसके सब सब जच करो, कि long term है की, short term है ठेक है, now let's learn this, नीचे हो, मैं याद करा दूँगा, इस मुक को मैं दो-तीन तरीके से याद करा दूँगा, सुनो सबसे पहले, first category of assets, यह first category of assets है, इनको perfection से अगर याद करना है तो तुम बोलोगे, जल्म जल्म मतलब होता है न कि तुम पर अत्याचार हो रहा है, अत्याचार के उर्दू है, जल्म, जल्म से, Z से, Zero coupon bond, U से, Units of UTI, L से, L से, State Company का Securities और M से, Mutual Fund, Equity Oriented, सही है इसको अगर perfection से याद करना तो जल्म बोलेंग, और perfection से नहीं करना है तो दिखो जल्म फटाक से ज़्यादा perfection से याद करने के चक्कर में पुरा जीवन जहन्ड हो जाएगा इससे बढ़िया, एकदम सरल बता रहा हूँ, special securities बोलके याद कर लो इन में अगर आपकी period of holding less than equal to 12 months है तो short term और more हो गया तो long term, ठेक है, यह equal to भी बड़ा important है अगर exactly equal to 12 months है तो क्या है, short की long अरे देखो ना बोड़ पे, अगर exactly equal to 12 months है तो क्या है, long की short short, equal to तक भी है तो short मानेंगे 12, 24 या 36, cross कर जाएगा, तो क्या मानेंगे सर, long तो यह भी याद रखना है, क्योंकि यह छोटी छोटी बात ना अब देखो, क्या होता है, छोटी छोटी ऐसी बातें जो होती है, वो real life में काम नहीं आती है, पर exam में काम आती है, exam में कोई आपको नहीं परखेगा पके exact 12 में नहीं है, तो बताओ, पर exam में परखेगा, एक्जाम में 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 परखेगा, एक्जाम में एमसी को डाल के बोल देंगे, exact 24 में है, बताइए, short है की long है, समझे रहो ना तो less than equal to बोले तो short, more हो गया तो long, जल्म clear है, अचा जल्म के बाद दीचे क्या है, bull, यह क्या लिखा है, bull, bull मतलब building, unlisted share, land, लेकिन main तुम याद करने के लिए लिए लिख लो, bagal में, main land and building यहाई, shares अगर listed है, shares अगर listed है, तो अच्छी बात है, उपर जाएगा, 12 मेना में ही long term हो जाएगा, है ना, 12 मेना में ही, वो shares क्या बन जाएगा, long term, लेकिन shares अगर unlisted है, तो गंदी बात है, unlisted है तो उसको long term होने में किताना हम लगएगा, 24 मेने लग जाएगे long term होने में, उसको प all other assets including jewelry, bullion वगेरा एसे ठेक है ठेक है jewelry बोलो, artwork बोलो painting बोलो, फन्लांड इमका है नहीं all other assets वो A है, amul M से mutual fund bracket में debt oriented, debt वाला है तो नीचे आजागा, गंदा है मतलब equity वाला mutual fund है तो सीधा उपर debt वाला है तो एकदम सीधा नीचे फिर unlisted क्या है, amul you से unlisted क्या है, debenture से another security एक तो तो तुम unlisted, गंदा उपर से तुम share भी नहीं, तुम कौन debenture, double गंदा तुम एक तुम नीचे जाएगा तो तुम ऐसे याद करके चलो special security के लिए सर बारा मेने का होता है land building के लिए 24 मेना यहीं दो साल का होता है बाकी सारे asset के लिए सर तीन साल होता है तो तीन साल में तो हर asset ही पक जाएगा तीन साल में तो हर asset ही पक के क्या बन जाएगा long term, are you okay यह mutual fund का diagram है छोटा सा diagram to explain what is debt and what is equity oriented very simple, mutual fund जो पैसा collect करती है, अगर उस पैसे को वो लोग equity वगएरा में invest करें तो equity oriented है, debt वगएरा में invest करें तो debt oriented, that's all simple turn, next page अब हम लोग capital gains के competition के format में आ गए please understand this कि पांचो head में जो computation का format होता है, सर वो अलग है capital gains में competition का format की section number में दिया हुआ है 38 थेखें हमने PGVB में भी पढ़ा था PGVB में assets का block concept होता है तो वहाँ पर क्या होते है depreciable assets, तो जो depreciable assets होते है जिनका block बनता है, उनमें capital के निकालना है, तो बड़ा सस्ता तरीका है, दो line का सीधा उसी block में जित्ते बेबी का minus कर दो, अगर positive वार है ये किसके लिए है, non depreciable assets ये बाते तो अब याद रखनी पड़ेंगी ना उससे मैं नहीं बुला था पर अब तो तुम सब सीख चुके है तो अब तो मैं marathon तो बोली सकता हूँ कि बई ये जो तरीका तुम सीख रहे है ये सारे assets के capital gain का नहीं है ये कौन से वाले assets के capital gain का है non depreciable वालों का हुआ तो सर ब्लॉक में माइनस कर दे ना section number 50 वहीं पर सलड जाएगा यहां आएगा ही नहीं ठीक है अब सुनो मेरी plant and machinery जल के राख हो गई plant and machinery का value था 10 लाख जल के राख हो गई insurance company से claim मिला 8 लाख क्या करूँ मैं ये follow करूँ कि block में घुज जाओ सर block में जाओ सीधा block में ही जाओ क्योंकि depreciable asset है plant machinery का block 15% rate वाला होता है opening WDV add purchases less sale proceed or insurance claim received less sale proceed or insurance claim received तो insurance claim आपो कितना है 8 लाख रुपे less 8 लाख वहीं पर salary जो होना था अब अगर वह positive निकल किया रहा है तो remaining WDV इस पर depreciation देते जाओ और अगर negative आगे तो क्या है short term capital gain next चुनो मेरा एक personal jewelry है jewelry? jewelry तो personal ली होगा मेरे पस personal jewelry है मान लो जल के राख हो गया ठीक है personal jewelry का हम लोग insurance कराए वे थे personal jewelry की value थी 20 रुपया जल के राख जब हो गया insurance company से 17 रुपया आए है ठीक है अब क्या करूं मैं वो चलेगा block concept jewelry का कोई block होता ही नहीं है तो सीरा यहां आएंगे तो फिर यहां वाले तरीके solve करेंगे यहां पर जल के राख होने पे पैसा कितना आ रहा है 17 राख तो full value of consideration किया है 17 राख minus क्या होगा index cost of acquisition निकल कहा जाए का long term capital gains are you okay with this ठीक है यह short term का format है और नीचे long term का format है pretty much same है short term के format में full value of consideration minus expenditure in connection with the transfer ठीक है minus कोई कोई cost of acquisition improvement फिर आजागा short term capital gains फिर उसे कुछ exemptions है और taxable LTCG आजाएगा long term में क्या होगा वही सर सबको same है खाली cost के बदले आप index cost के देना index cost, index cost ठीक है expenses से minus करना आएगा gross LTCG उसमें से exemption माज़त करना क्या निकल कहाएगा taxable LTCG indexation कैसे होता है वो सबको आता है इसमें क्या formula थोना सिखाने का मेरे को indexation आता है कि नहीं आता है अब यहाँ पर एक बार अपने को रुखने की जरुवत है थेक है मैं एक चीज याद दिलाना चाहता हूँ 45 का तुम लो लिखो का तुम लो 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 लोहाँ झाल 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 यहां capital gain किस पर लगता है यहां capital gain किस पर इंडेक्सेशन करते हो तो उपर इंडेक्सेशन में आप क्या लेते हो? किस अब sound नीचे देखो तो इंडेक्सेशन में यहां में लिखिया गए थे हम जोलर की दुकान है घर का जोलरी दुकान में लिखिया गए थे अभी capital gain निकालेंगे निए ट्रांसफर तो हो गया पर जब actually बेचेंगे तब निकालेंगे again on reset basis तो इन तीन जगा capital gain on what है on reset basis correct लेकिन सर इन तीनों में भी indexation जो होता है न वो सिर्फ transfer date तक होता है indexation up to date of transfer भले ही capital gains लगता हो reset basis पर indexation होता है on transfer basis जब indexation करोगा suppose for example मेरा परस्तल घर मेरा परस्तल घर जलके राख हो गया था दो हजार बीस में 2020 में जलके राख होना extinguishment of a set that's the transfer तो जलके राख होना is extinguishment is transfer that means it's a transfer in 2020 जबकि insurance company से पैसा हमको मिला 2023 में January 2023 में insurance company ने पैसा दिया तो receipt कब वहा दो 2023 तो insurance claim वालों के लिए उन्हों है अलग चार्ज अबली बना रहा है 45 का वन है जिसमें बोलता है कि receipt basis for tax तक है तो capital gains मुझे 2020 में नहीं देना कब देना दो 2023 में 22-23 वाले year में January 2023 में मिला है तो अब जब तुम्हें sums को solve करोगे तो indexation 2022-23 का नहीं लोगे इंडेक्सेशन कब तक कर लोगे 2020 तक का ठेक है indexation is on the basis of transfer not on the basis of receipt although capital gains will be charged on the basis of receipt कि पैसा जब आएगा 2023 में तब हम आपसे tax तेंगे लेकिन indexation कब तक होगा 2023 तक नहीं होगा जब asset transfer होगा तब तक का ही होगा और asset transfer मतब जलके राख अब होगा 2020 तक का करना है तो यह जो तीन section है ना 45 का 1 है 5 और 2 इसमें बहुत साउधान रहने की जरुबत है यह देखो इदर 45 का 1 है क्या है insurance slim का पैसा नहीं जलके राख हुआ 45 का 5 क्या है compulsory equation by government and 45 का 2 क्या है घर का capital asset हम दुकान में लेके आगे stock and trade इन तीनों में capital against tax आपको pay up करना पड़ता है receipt basis लेकिन सार indexation receipt की date तक नहीं होता है indexation कब तक होता है transfer इसलिए उपर आप देखो transfer oblique receipt लिखा ही नहीं है उपर सिर्फ एक ही बात है transfer अब ये बात आज whole picture समझ में आ रहा है उसमें तो उतना समझ में नहीं नहीं है तब पूरा chapter देखा हूँ अब तो पूरा chapter देख लिगा अब तो तुम जानते हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ तुमको कि इन तीन केसे में याद है वहाँ पे अलग अलग जाके मैंने लिखाया था कि भले ये receipt basis पे है be careful with the indexation indexation के वले year of destruction of asset पर होगा year of compulsory acquisition में होगा year when you bring the asset into your stock in trade तो तब अलग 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 बात करे था तो पुरा picture submit के बात कर सकते हैं यह नहीं कर सकते हैं समझ में आ रहा है तो चाहे transfer basis हो चाहे receipt basis हो दोनों ही case में indexation कब तक होगा up to transfer not up to receipt are you okay with this अचा एक special chargeability ओर है 45 का 5 है वो क्या होता है sir joint development agreement joint development agreement में क्या होता था मैंने अपनी जमीन दी builder मेरी जमीन के उपर building मनाएगा मुझे building में कुछ share देदेगा और पैसे देदेगा अब आज शुरू में वो मेरे को गुस्तु advance पैसा देदेगा और बाद में मेरे को balance पैसा plus flat वगेरे बाद में देगा यहां पर पूरा का पूरा capital gains एक ही बार में निकलता है बाद में जब क्या मिल जाता है completion certificate building complete होती है ना तो मुनिस्पल्टी से completion certificate आता है तो जब completion certificate आता है ना तब निकाला जाता है capital gains yes or no यादा रहे हैं कि यह बात अच्छा यहां पर भी भले ही capital gains हम आप से तब लेंगे जब completion certificate आए पर indexation कब का होगा sir up to the rate of transfer हमने तो जमीन पहले ही दे दी थी ना builder को बनाने के लिए हमने तो builder को जमीन दे दी थी बनाने के लिए suppose 2019 में उसको 4 साल लगे building बनाने में 2023 में completion certificate आया तो tax भले 2023 में हमसे लेगा पर indexation कब से कब तक का करेगा 2019 तक का indexation होगा जब transfer किया मैंने जमीन और यूख है तो यार तुम खुद देखो capital gains के उपर अलग-अलग मतब वो है chargeability event है कभी transfer है maximum case में transfer है कुछ case में reset है और एक case में completion certificate है पर सारे case में when you are calculating the indexation indexation is only up to the rate of transfer divided by denominator are you okay very good अच्छा अब यहीं पर मैं तुम को और बदाता हूँ इनके यहाना एक concept बदा सुन्दर concept है उस concept को grand fathering कहते है और नाम की वज़े से वो इतना exciting लगता है कि वो याद रह जाता है grand fathering concept क्या है basically जैसे अगर तुम index की table को देखो तो तुम्हारे वाले previous year का indexation क्या है 331 और यह index start कहां पर हो रहा है 100 पर कौन सा साल है 2001 तो 2001 तो मत्तब start कब हुआ होगा 1-4 2001 पर start हुआ होगा कैसा ही ना कुछ गर्द बुला गया ठीक है अब सर्थ बात ऐसी है कि हो सकता है ना कि हमारे पास जो असेटर जो हम बेच रहे हैं वो बहुत जादा long term है वो 2001 के पहले का खरीदा हुआ है तो फिर वहां से indexation कैसे करें तो इन्होंने बोला कि देखो very simple मैं उधारन लेके बात करता हूँ दादा जी की कोठी यही एकसांपल दिया था दादा जी की कोठी दादा जी ने 1960 में कोई बिल्डिंग खरीदा था और वो हम आज आके 2023 में बेच रहे हैं जनुरी 2023 में बेच रहे हैं ठीक है नाव 2001 से लेके 2023 तक का तो तुम indexation कर लोगे लेकिन 1960 से लेके 2021 तक का क्या करोगे तो उसका हम लोग इंडेक्सेशन ही करेंगे उसका हम क्या करेंगे ग्रैंड फादरिंग और मैंने यह वर्ड सिखाया था बड़ा मस्थ सब्द है इससे पुरा याद भी रह जाता है ग्रैंड फादरिंग का मतलब होता है कि या तो आप उस असेट का 1960 में जो आपकी खरीद लगी थी पैसा लगा था कॉस्ट वो ले लो या फिर 142001 को जो उस असेट का फेर मार्केट वैल्ली हुए फेर मार्केट वैल्ली वो ले लो obviously common sense अप्लाई करेंगे तो फेर मार्केट वैल्ली जादा हैगा तो आप सीधा फेर मार्केट वैल्ली उन 2001 ले सकते हो उससा आपका कॉस्ट काफी significantly बढ़ जाएगा की नहीं और फिर 20001 का जो फेर मार्केट वैल्ली हुए आता हूं तुम लोग denominator को पड़ो हमें क्या बूला denominator में क्या है उपर में लिखा है year of transfer का CII और denominator में क्या लिखा है year of acquisition का CII या फिर 100 या फिर 100 14 2001 वाल इंडेक्स क्या है 100 whichever is later this is because of grandfathering concept clear ना अब यदे को समझ में रहा कि नहीं पूरा का पूरा अब मैं तुमसे एक बात पूछ रहा हूं बड़ी विचितर बात है कभी ध्यान नहीं के स्चीश पर अपना जरह देखो तो अब तुमको बोलूगा लेकिन अब तुम समझ जाओगे तब तो समझते नहीं जब मैं इंप्रूव्मेंट के गेस में इंडेक्सेशन निकाल रहा हूं तो इंप्रूव्मेंट मैंनोंने बोल दिया डेनॉमिनेटर में C.I.I. of the year of improvement पर आगे ये नहीं बोला और 1.4.2001, whichever is later क्यों? 2001 के पहले वाला इंप्रूव्मेंट लिया ही नहीं जाता उस बैचारे का तो grand fathering छोड़ो indexation छोड़ो वो जो improvement में खर्च थागा वो भी minus नहीं होगा यहनुन है बड़ा गंदा बात बात बोल दिया कि 2001 के पहले का improvement काउंटी नहीं होगा अब सोचो 1960 से लेके 2001 के बीच में अगर दादाजी ने उस building में कोई structural alterations किये एक फ्लोर वगेरा एक्ष्टा बनाया था तो बोला वो cost भी minus नहीं करने देंगा उसका indexation छोड़ो उसका grand fathering छोड़ो minus करने देंगे यह नहीं और वो गड़ी में पॉइंट आप तो पुपरा chapter पता है तो आप में यह बात बूल सकता है समय आ रहा होगा यह बड़ी खास बात है bonds and debentures का indexation नहीं होता जब bonds या debentures का redemption होता है तो वो capital gains में आता है जो भी आपको premium मिलेगा जैसे मैं एक उधारन दे रहा हम आपको simple आज से 5 साल पहले company ने 100 रुपया की face value की debenture issue किया थे आज से कितना साल पहले 5 साल पहले company ने 100 रुपया face value की debenture issue किया थे आज company वो redeem कर रही है 105 रुपय पर कितने पर 105 रुपय पर और 10% interest rate था तो 5 साल तक आपको 10-10% interest मिला तो interest on debenture तो IFOS में जाएगा income from other sources और ये जो redemption का 5 रुपय एक्ष्टा मिल रहा है ना ये 5 रुपया जो है ये जाएगा capital gains में तो आप debenture का solve करोगे debenture का sum solve करोगे तो index cost minus करना चाहोगे लेकिन debentures के case में 5 साल होगा है long term है obviously debenture का redemption तो long term ही होगा 5 साल 10 साल के नीचे थोड़े ना होता है तो long term ही होगा ही तो indexation करना चाहिए पर ये नों ने बोला bond venture का indexation नहीं होता very important ये बात हम लोग भूल जाएंगे हमारी आदत है indexation करो indexation करो bond venture का indexation नहीं होता लेकिन तीन ऐसे bonds है जिनका indexation होता है वो क्या है ZCV zero coupon bond दूसरा capital index bond तीसरा sovereign gold bond इनका indexation होता है clear ये done है cost-numission index next अब हमारे special cases start हो रहे हैं कि करके यहाँ बोड़ पर देखना प्लीज यह आपके सामने यहाँ पर there are 13 special cases one by one आएगा सारा का सारा कितना 13 special cases जो मैं discuss करने जा रहा हूँ यह special cases बहुत सुन्दर हैं और यह एक साथ overlap भी करते हैं ऐसा नहीं होता कि they are mutually exclusive कई बार यह होता है कि 2-3 special case को मिला के भी एक sum बन सकता है यह सारे special cases में हमने पूरा detail में पढ़ा था class में sums के साथ लेकिन आज sums नहीं है आज तो concept याद करना है कि अबल ठीक है तो इनका concept बहुत आराम से धरे-धरे याद होगा और बलकि तुमको पूरी complete picture भी समझ में है ट्रिक सिखाई थी class में ठीक है अब की बार Modi सरकार 2014 में जो चुनाव हुए थे 2014 में जो चुनाव हुए थे 2014 में भी होंगे 2014 वाले चुनाव बड़े ही revolutionary elections थे in the Indian history in last like 20-30 years because कोई political party एक थंपिंग majority के साथ जीत के आया था without any coalition government okay and that was BJP और यही face चल रहा है इंडिया में ठेक है वो कहावद भी बन गया था अब की बार Modi सरकार तो कब आया था यह लोग election में 2014 में यह खली याद रखने के लिए इसका इससे actually कोई connection है नहीं ठेक है इन्होंने क्या बोला 2014 के पहले अगर advance money forfeit किया है तो उसका treatment अलग होता था और 2014 के बाद किया तो उसका treatment अलग होता था ज्यादा सही कौन सा है यह ज्यादा सही है सर क्योंकि आप देखो advance money forfeited में क्या हो रहा है there is no transfer of capital asset sell हो गया तो sell advance money forfeit कर लिया अब आप समझो capital asset तो transfer हुआ भी नहीं तो capital gains काई काई का तो यह जो आप पैसा हरपे हो यह काईदे से transfer of capital asset भी तो है नहीं तो capital gains तो हुआ ही नहीं तो जो income कहीं head में नहीं जाता वो कहां जाता IFOS तो वो जो advance money अप हरपे हो कहां जाना चाहिए IFOS में तो इन्होंने वहीं बोला है blue color for feature on or after 14 2014 उसको क्या माना जाएगा IFOS कहानी खतम लेकिन तुमको वो लोग exam में टटोलेंगे और बोलेंगे what about 2014 के पहले 2014 के पहले अगर आपने advance money forfeit किया है तब वो आपके cost से कम हो जाएगा बेचते टाइम पर ठेक है for feature before 1414 your cost will become cost minus forfeited amount तो आपकी cost दी कम हो जाएगी तो बेचोगे चाहिए जबी भी सब उस मानलो 2012 में forfeiture किया था 2012 में forfeiture किया था और 2023 में बेच रहे हैं तो 2023 में बेचते हो capital gains self rate करोगे FVC minus cost index cost whatever तो वहाँ पर cost जो होगा उसमें से forfeited amount less करके फिर balance cost दाएगा फिर indexation किया जाएगा ठेक है indexation इसके बाद होता है पहले original cost से जो भी है उससे forfeited amount less को फिर अब आप indexation करो बैठके ठेक है indexation करके minus मत करना पहले cost से वह forfeited amount minus करना फिर indexation करना ओ गया nice simple second second वाले को मैंने नाम दिया है क्या और मैंने क्या नाम दिया है यह नाम लोग पहले से use कर रहे है ठेक है grand fathering provision यह law में एक famous word है grand fathering कानून बदलते हैं के नहीं कानून नया आता है कि नहीं आता है तो जबी भी नया कानून आता है तो adjustment के लिए पुराने कानून के साथ जो हम कुछ एक provision लेके आते हैं उसको बहते है grand fathering ठेक है तो यह बड़ा कमाल का शब्द है यह law का पैदा किया हुआ शब्द है टैक्स में भी यूज होता है ठेक है grand fathering provision अगर 2000 एक के पहले की asset है तो क्या होगा आप cost कितना ले सकते हो original cost या फिर fair market value on one for two thousand one whichever is higher तो यह होगी है ठेक है यह easy है इसके बगल में लिख दो इसके बगल में लिख तो गुड़ न्यूस फॉर अस ऐसी कि suppose 1960 की property है जो हम 2023 में बेच रहे है तो 1960 का cost या फिर 2000 एक का fair market value whichever is higher वो लेंगे तो जादा ही आएगा तो आपको cost बड़ा करने का मौका मिला के नहीं मिला that is called good news अच्छा second property के case में एक और ग्यान है वो ग्यान क्या है वो समझा देता हूँ पहले वो पर न फिर इसमें आना ठेक है मैं आगे जाके तो थोड़े देर बाद पढ़ाने वाला हूँ लेकिन अभी advance में बता देता हूँ अच्छा रहेगा सारी जितनी भी properties होती है किसी भी इलाके पर उन property पर tax वगेरा collect करता है municipal corporation ठेक है ना central government ना state government कौन collect करता है municipal corporation जिसको अपने बोलते हैं property tax है municipal tax house property chapter जब लोग करते हैं तो उसमें GAV से हम लोग municipal tax less भी करते हैं ठेक है तो property के taxes वगेरा कौन लेता है यह अपना क्या नाम है इसका municipality है लेकिन property को जब बेचा जाता है buy sell जब होता है तब उस पे एक बहुत बड़ा tax लिया जाता है जिसको हम कहते है stamp duty और वो लेता है state government वो कौन लेता है state government जैसे property को जब आप बेचते हो तो बेचते के बड़ क्या होता है property का जो ownership है change होता है suppose एक property है owned by Mr. Raj now it is purchased by Mr. Kush तो अब property का जो ownership registration है वो Raj के नाम set के कुश के नाम पे आएगा तो इस वक्त ना stamp duty पे करना पड़ेगा किसको who will pay the stamp duty the buyer will pay the stamp duty to the state government and I am telling you it is close to like 7-8 percent अच्छा कासा होता है stamp duty मतब transaction value का 7-8 percent तो state government क्या करती है state government वो हर इलाके में हर property का एक value निकाल रखिये जिसको हम लोग बोलते है SDV stamp duty value of the property कहने का मतलब है वो value of the property हम लोग लेंगे for calculating the stamp duty ठेक है तो state government अलएड़ी value निकाल रखिये मतब value of the property for the purpose of imposing stamp duty SD value हर इलाके में हर property का एक circle rate होता है वो SD value होता है वो कौन निकाल के बैठा है state government कौन निकाल के बैठा है state government ठीक है central government ने बोला हम भी उसी पर भरोसा कर लेंगे central government ने बोला हम भी उसी पर भरोसा कर लेंगे central government ने बोला fair market value instead of fair market value so properties के case में fair market value से भी ज़ादा reliable benchmark कौन सा है SDV state government का निकाला वा है state government update कर रखा है collect है ना correct इस पर को दिक्कत तो नहीं है ठेक है उसी value पर state government लेगी stamp duty और उसी value पर central government collect करेगी income tax as per capital gains तो इन्होंने क्या बोला कि अगर आप land building की बात करो दादाजी की गोठी तो वहाँ पर हम आपको बोल रहे है ध्यान से वो क्या है original cost in 1960 और अब 2000 एक कम को fair market value लेना है तो यहाँ पर थोड़ा सा रुखना पड़ेगा 2001 का fair market value या SDV value whichever is lower तो सब कुछ वही है बस 2001 की जो fair market value है और SDV value उसमें से जो lower है वो लेंगे तो यहाँ पर grandfathering थोड़ा कम हो गया यहाँ grandfathering थोड़ा कम हो गया मतलब आप fair market यह लोग यह भी तो बोल सकते थे fair market value और stamp duty value whichever is higher फर whichever is higher बोला कि whichever is lower बोला तो less grandfathering higher बोलते तो मैं बोलते तो very good news पर higher नहीं बोला ना क्या बोला है lower take it clear रहिए याद रहिए next 2001 के पहले का कोई भी improvement है तो वो तो count मतलब उसका indexation grand fathering तो छोड़ो वो minus भी नहीं करने देंगे 1990 में grand father ने दो लाख रुपया खर्श करके उस पे एक floor और concert किया था वो दो लाख रुपया minus नहीं होगा bad news है ना हमारे लिए तो ठीक है father son third party हमने IFOS भी पढ़ लिया है हमने capital gains भी पढ़ लिया है तो अब जो मैं बोलूँगा और clear होगा तुमको सुनो capital gains के अंदर जितने भी gift होते हैं सब exempted चाहे gift relative से मिला हो या किसी outsider से okay capital gains में gift is regarded as exempted transfer under section 47 तो gifts को capital gains के बाहर रखा गया है क्योंकि gifts के उपर अलग से कौन है IFOS IFOS is that head of income the fifth head of income which exclusively deals with gifts तो gifts को capital gains दो भाहर कर दिया है exempted है अच्छा IFOS के अंदर भी gifts में ग्यान है कि gift अगर आपको marriage के मौके पे मिला है या फिर gift आपको रिष्तिदार से मिला है या फिर gift आपको विरासत में मिला है तो वो क्या होता है exempted तो IFOS में भी gift ऐसे तो taxable है पचास यह रुपे की value cross होने से क्या होता है taxable लेकिन उसके अंदर भी कुछ exemption के cases है तो मैंने यहां पे दोनों विक्ति को क्या बना दिया relative father and son are relatives तो gift ऐसे भी exempted होता है उपर से relative से gift तो वो तो हर जगा exempted होता है अब सुनो पापा ने बेटे को बेटी भी हो सकती है पापा ने बेटे को gift किया capital asset ठेक है jewelry, land, building, whatever gift किया capital asset so that's an exempted transfer exempted from capital asset exempted from IFOS तो बेटे को बाप से जो gift मिला totally exempted है कोई tax tukes नहीं लगेगा बेटे ने ये capital asset बाद में क्या किया बेच दिया किसी third party को अब तो sir tax अब तो sir tax लगना चाहिए है ना अब तो tax लगना चाहिए तो बेटे का tax जब आप calculate करोगे तो formula क्या होता है FBC minus index cost and all that FBC आपको पता है कितने में बेचा बेचा बेटे ने minus cost तो बेटे का cost जीरो है क्योंकि उसको तो gift मिला है तो बेटे का cost क्या लेंगे ये एक दिक्कत है तो इसको याद करने के लिए मैंने एक holistic नारा लिखवाया था ये यादने डैलो ये सब चीजें तो याद करवाती है याद्वांस मनी फूर फिचर है मोधी गवर्वर्मेंट फिर अपना वू आया क्या नाम है grand fathering provision ठेक है फिर याँ बाप का पाप तो ये सब चीजों से क्या होता है एक long time तक वो पूरा पूरा concept याद रह जाता है इसका मतलब है father के लिए जो cost of acquisition था son के लिए भी वही cost माना जाएगा great तो son का cost zero नहीं होगा बलकि father का जो cost था वही होगा ये अच्छी बात है period of holding period of holding भी सिर्फ son की period of holding नहीं आएगी पूरी total period of holding आएगी father ने जब खरीदा था तब से लेकि आज जब हम बेच रहे हैं तब तक आप पूरा indexation मिलेगा तो period of holding लंबी होने से क्या होगा long term हो जागा indexation और ज्यादा मिलेगा तो बाप का indexation भी मिल जाएगा आपको तो father की period of holding भी मिल गई father का indexation भी मिल गया father का cost of acquisition भी मिल गया father का cost of improvement भी मिलेगा father का cost of obviously 2001 के पहले का नहीं मिलेगा 2001 के बाद का सारा improvement father को भी मिल जाएगा तो बाप का पुन्या तो बेटे को मिलेगा पर बाप का पाप बेटे को नहीं मिलेगा what is the pop sir advance money forfeited father ने son को gift करने के पहले उस property को बेचने विषने के चिष्टा है की होगी तो property के दौरान कुछ बाया ने advance पैसा भी दिया तो जो नहीं deal हो पाया तो वो डूब गया पैसा वो जो advance money forfeited है ना वो father ने forfeet किया था पर son से सरकार वसूली नहीं करेगी so any advance money forfeited by the previous owner is totally ignored तो जित्ते भी पुन्य वो मिल जाएंगे cost of acquisition cost of improvement period of holding indexation पर जो पाप है advance money forfeited वो नहीं मिलेगा very easy to learn and remember clear है कि नहीं है यहां तक दान है यह सारा ग्यान तो नीचे लिखा हुआ है sir और क्या यहां यहां मास्टर समरी थीक है अब तुम लोग क्योंकि फोड़े mature हो गए हो मैं तुमसे IFOS के एंगल से बात अब वापस से कर सकता हूँ ठेक है यह तो बताया था उस दिन भी लेकिन उस दिन उत्ता समझ में नहीं आएगा अब तो IFOS पर जो अब समझ में आएगा मान लीजिए sir बाप बेटा नहीं है तो मान लीजिए कि बाप बेटा नहीं है रिलेटिव नहीं है फ्रेंड सार एक फ्रेंड दूसरे फ्रेंड को जब गिफ्ट करता है तो capital gain में तो exempted transfer है उसमें कोई doubt नहीं है it's still an exempted transfer but IFOS में exempted नहीं है IFOS में tax देना पड़ेगा IFOS में tax देना पड़ेगा IFOS में tax देते वक्त कैसे निकलेगा tax IFOS equal to fair market value या फिर SDV of the property यही तो होगा FMV और SDV of the property तो मान लीजे जिस दिन gift मिला उस दिन इस property की FM market value यही थी 25 लाख रुपए है तो दोस्त ने जो प्रॉपटी दिया आपको खुश बात है गिफ्ट मिला है 25 लाख का value उसका FMV, SD, whatever 25 लाख का है तो यह 25 लाख सरकार छोड़ने वाली नहीं है because gift आपको इसने दिया है दोस्त नहीं और वह exempted नहीं होता तो इसके उपर आप tax दोगे तो 25 लाख पर आप tax दोगे अब सोचने वाली बात है कि आपने finally इसको बेचा at 40 लाख, अब जब हम लोग कंपूटेशन करेंगे तो FVC equal to 40 लाख minus cost क्या करेंगे, क्योंकि 25 लाख तो आप tax दे चुगे ना, तो हम 25 लेंगे चलेंगे, clear, period of holding भी normal, जो तुम्हारे वाला period of holding भी वैसे ही होगा, indexation भी वैसे ही होगा, clear ना यह है, यह पूरी बात, यह उस वर समझ में नहीं आती है, यास तो समझ में आ रही है, बाप के case में तो तुमने वो dialogue मार दिया, बाप का पाप बाप का पुन्य, दोस्त के case में dialogue नहीं चलेगा, दोस्त का ना पुन्य मिलेगा, और ना पाप मिलेगा, दोस्त का indexation भी नहीं मिलेगा, दोस्त का period of holding भी नहीं मिलने वाला, period of holding and indexation यह मैंने online क्या पढ़ो तो क्या देखो, cost reduction क्या लिखा है, value tax test, ifos, clear है कि नहीं, फिर नीचे blue color पड़ो क्या लिखा है, period of falling and indexation, period of falling and indexation भी कब कहा है, देखो, from the date when the assessi received the gift, not when the dost purchased it, but when I received the gift, वहां से लिखा है date of sale, so ना दोस्त का पाप मिलेगा, ना दोस्त का पुन्ने मिलेगा, चार नंबर का section बढ़ा मशूर है, 50C, जो मैंने अभी stamp duty valuation का ग्यान दिया ना तुम लोग को, वही सारा ग्यान यहां पर आने वाला है, ठेक है, मैं एक बार तुम लोग को एक बार उसको छोड़ो, मैं तुमको real life की एक चीज़ बिताता हूँ, real life में कैसे काम होता है दुनिया में, वही सब इसमें मैंने लिख के दे दिया है, तुमको कोई दिक्कत नहीं है, तुमको एक बार बात को समझ लो, real world में क्या होता है, suppose मालो, I am the owner of a property, I am the owner of a property, उस property की आज की दिन market value है, 5 करोड, market value कितनी है, 5 करोड fair market value, fair market value not SD value, fair market value 5 करोड तो मैं 5 करोड पे बेचना चाहूंगा मुझे एक बायर मिल गया, जो 5 करोड पे खरीदना चाहता है, great seller बेचने को तिया आ रहा है, बायर खरीदने को तिया रहा है, किते पे 5 करोड, 5 करोड यह चल रहा है कहानी, अब यहां बीच में, पिक्चर में कूदेगा state government, state government को मालूम ही कि property बेचा बाची हो रहा है, नाम ट्रांसफर है, तो stamp duty लेगा, stamp duty and registration मिला के 1.5-9% हो जाता है, कितना हो जाता है, 1.5-9% अब हम लोग तो उससे डर लग रहा है, तो हम लोग आपस में क्या है कि tax कम देना चाहते हैं, seller को capital gains tax देना है, और buyer को stamp duty, think about it, as a seller I have to pay what, capital gains, seller को यह तो capital gains होता है, बाइर को दोना होता है, और buyer को क्या देना पढ़ता है, stamp duty, हम दोनों को यह नुक्सान है in fact, ठेक है, तो हमने बुला क्यों ना एक काम करें, पांच कोड़ की property यह दो कोड़ पर दिखाता है, पांच कोड़ की property कितने पर दिखाता है, दो कोड़ पर, हलो, हाँ, तो सबोज मुझे देना है capital gains, उसे देना है stamp duty, तो हम लोग सौधा तो पांच कोड़ पर कर रहे हैं, पर सरकार कौम कम दिखाना चाहेंगे, सब वो सरकार कौम दिखाना चाहेंगे सिर्फ दो कोड़, कितना चाहेंगे दो कोड़, तक कि मुझे भी capital gains देते वक्त, तुम मेरा FBC, पांच कोड़ दे दो लिखो, तो capital gains तीन कोड़ से द्रहाक से गिर जाएगा, और अगले को भी stamp duty पांच कोड़ देना है, दो कोड़ देना है, तो उसका भी बहुत पैसा बच जाएगा, सरकार ये बरदाश्ट तो करेगी नहीं, ना central government प्रदाश्ट करेगी, ना state government, तो state government उस इलाके का एक rate निकाल रखा है, stamp duty valuation purpose के लिए rate, तो सबसे पहले क्या होता है, real life में, कि seller और बायर जब सौदा करते हैं, पांच कोड़ पर तो वो पहले पता करते हैं, कि भई इस property का SG value कितना है, तो government की site होती है, site में पुरा वो लोग address और street वाइस बिता देते हैं, कि इस street में जो property उसका rate इतना होगा, per square feet, per square meter ऐसे निकाला वर रहता है, तो आप multiply कर लो, सबसे आपका property यह 15 square feet का, तो आप multiply कर लो निकल का जाएगा value, तो हमने SD value निकाला, state government की site से देखके, SDV value came out to 4 crore उपिया, कितना? 4 crore, अब हम दोनों ही यह बात जानते हैं, कि अगर state government की SD value 4 crore है, तो यह state government 4 crore के निक्चे तो stamp duty लेगी नहीं, और नहीं income tax वाले 4 crore के निक्चे है, VC लेंगे for capital gains, तो आप real life में क्या होगा, कि हम लोग जब आपसे 5 crore का सौधा करेंगे, हमने SDV निकाल दिया 4 crore, हम क्या करेंगे? हम दिखाएंगे 4 crore का सौधा होगा है, कितने पे सौधा होगा है? 4 crore पे, ठेक है? वो मेरे को 4 crore उपिया bank से दे देगा, पक्का में payment, तो bank में जो आएगा, उसी को तो आप value मानोगे, तो 4 crore भी दिखा देगा, और 1 crore पे हम मेरे को cash देदेगा, जो हम लोग दिखाएंगे यह नहीं कहीं पे भी, एक crore पे हो cash देदेगा, यह तो कहीं आएगा नहीं मेरे systems में, 4 crore bank से देगा, तो हम लोग paper पे पर जितना भी बनेगा property का, उस सब पे value कितना दिखाएंगे, 4 crore, जितना SD value है, तो 4 crore तक मैं भी capital gains दूँगा, FVC को देगा 4 crore, और भी 4 crore पर stamp value देगा, यह होता है real life में, ठेक है, real life में तुम बड़े unlucky होगे, अगर by chance, by chance, बदलते रहते हैं, पर अगर तुमें से average बात करोगे, तो अगर किसी इलाके का, suppose market rate है 20,000 रुपया, तो SDV आधा ही रहेगा, 10,000 रहेगा, generally ऐसा ही होता है, कहीं कहीं हादसा हो गया, उसका क्या कर सकते हैं, कहीं कहीं ऐसा भी हो सकता है, कि market value उस इलाके का, सब उस 20,000 का rate चल रहे है, SDV 25,000 रहे है, पर यह बहुत rare है, मैं बता देता हूँ, real life में SDV is always less, सब setting है boss, बहुत बड़ा nexus है, builder लोग का, ठेक है, सरकार का, बहुत बड़ा nexus है, तो यह stamp duty value कम ही रहता है, तो में इस इलाके का, SDV निकलवाओगे, वह बतारों तुमको 10,000 यह उसके नीचे आएगा, जब कि market value इस इलाके का 25,000 हो गया है, ठेक है, तो कमी रहता है, तो उसमें भी आपका उत्ता नुकसान नहीं है, कमी नुकसान है, सोचो, वो तो सरकार ने SDV बोल दिया, वरना लोग तो इतने वेशरम है, कि 5 खुर का property बेशते हैं, और 10 ताख रुपा का transaction value दिखा देते हैं, मजाग नहीं कर रहा हूं, मेरा आँखों के सामने देखा हुआ है या, मेरे आँखों के सामने का देखा हुआ है, यह होता है, लोग इतने नक्टे वेशरम होते हैं, जिसकी कोई limit नहीं होती है, वो तो उन्होंने SDV बोल रखा है, कि हम इत्ता तो दिखा हो, नहीं तो 5 खुर का बेचेंग और दिखाएंगे कितना, 10 लाख, कितने सारे नेता होता है, 10-10 रुपे, 100-100 रुपे पे जमीन खरी रहा है, 100 रुपे में जमीन मिलती है, प्रोपटी कागजात में लिखा हुआ है, हमने 100 रुपे में जमीन खरी रहा है, दो इस सम कंसिडरेशन, यह consideration है कुछ प्रोक क्यों 100 रुपया तो वो तो SDV लोग निकाले हैं यह तो लोग इंदम अती नीचे जा सकते हैं आर यू क्लिया है? अब यह पूरा जो SD value है income tax वाले इसको मानते हैं income tax बोलते हैं कि हम भी property के case में आप जो sale value बोल रहे हो और जो SD value हम उसकी तुलना करेंगे देखेंगे और फिर decide करेंगे कि FVC क्या होता है मैं इसको याद करने का यह तो सारा जो मैंने ग्यान दिया सब लिख दिया मैं इसको याद करने का एक trick सिखा रहा हूँ लिखना झाल झाल प्रविजिन में बड़ा फाइदा रहेगा इसमें आके दिक्वत होती है ठीक है अब बड़ देखो जब ही भी question में sale value देखो तो sale value से काम नहीं चलेगा जो भी हमने sale value बोली है उसको पटाक से multiply कर तो किस के साथ 110% के साथ तो sale value सब्सक्राइब लिखा हूँ है पांच करोड़ सीधा सोचो के मन में क्या सारे पांच करोड़ और फिर sdv value जो दिया हूँ वो लिखो के अगर sale value का 110% amount आ रहा है अगर वो sdv value के बराबर है या उससे ज़्यादा ही है तो मतब सरकार बोलती है कि तुम तो इमांदार हो तुम क्या हो इमांदार अगर तुम्हारी बताईवी value basically simple सी बात है कि और अगर तुम इमांदार हो तो तुम्हारे case में तुम लोगों ने जो भी sale value बताया है न हम वही ले लेंगे ठेके हैं अगर यह basically सरकार ने बोला कि आप लोग अपनी sale value में चलो 10% रूपर नीचे हमां लाओ कर देंगे सरकार ने बोला कि 10% उपर नीचे हमां लाओ कर देंगे तो 110% निकाल लो अब यह left side है तुम्हारी बताईवी value जिसको हम बोलते है assesses value ठेक है और दूसरी तरफ क्या है government's value सरकार ने हमारी निकाली value में 10% रूपर नीचे हमां लाओ कर दिया तो हमारी जो sale value उसका 110% multiply करो let's call it assesses value और सरकार ने जो value निकाला SD value उसको बोलेंगे क्या government's value अगर हमारी value उनके value से greater than equal to है तब हम इमानदार है तो पुरस्कार का दोर पर सरकार बोली जो तुम sale value बोल रहा है वह इमान लेंगे FBC equal to sale value the best लेकिन अब sign कौन सा है मतब तुम्हारी value पे 110% multiply कर लिए फिर भी देखने है वह SDV से कमारा मतब तुम लोग क्या हो बेइमान तब उस case में सरकार बोलेगी कि तुम लोगों की value तो नहीं लेंगे हम अपनी value लेंगे अपनी value मतलब तुम लोगों की तुम लोगों 110% multiply करना और फिर तुलना करके देखना अगर हमारी value उससे अभी भी बराबर या अधिक है तो हम इमानदार है हमारी value उससे कमारी है तो फिर हम बेमान है सरकार अपनी value लेगा अच्छा अब एक बात सुनो property का जिस दिन agreement होता है buyer seller में और जिस दिन property का finally registration होता है government में उन्हों ट्रांसफर होता है इसमें there is a time gap सरकारी process में time लगता है कुछ महीनों से कुछ साल का तो उस दोरान हो सकता है कि जो SD value वो revise हो जाए बढ़ जाए और बढ़े गई कम नहीं होगा बढ़े गई तो हम SD value date of agreement का लेंगे कि date of registration का लेंगे तो इन्होंने बोला कि अगर जिस दिन मेरे और buyer की वीश में agreement हुआ है उस दिन या उसके पहले कुछ भी अगर पक्का में पैसा मिला है पक्का में मतलब वही advance account pay, check account pay, draft, ECS, rule 6, Abba कुछ भी पक्का में मिला है चाहिए 10,000 रुपया हो चाहिए आज या आज के पहले तब फिर हम date of agreement का SDV ले लेंगे अन्य था हम कौन सा SDV लेंगे date of registration का तो normally date of agreement का ही होता है जब agreement होता है तो seller जो होता है buyer से कुछ advance पैसा लेता है advance money लेता है उसको अपने हिंदी में बोलता है बयाना बयाना मतब एक तरह से रोका जैसा हो गया अब आपने मुझको दे दिया advance पैसा कुछ तो अब मैं property के लिए कोई और buyer नहीं ढूनूँगा किसी और को नहीं बेचूँगा वरना तो हो इसकता है बदमाशी सोचो जरा कि I am a seller मेरी property पाँच कोड की तुम आए मेरे से सौधा की पाँच कोड में अपना बात हो गया ठेक है तुमने मेरे को advance पैसा नहीं दिया दो दिन बादी कोई मैं तो इतने लोगों को दिखा रहा था दो दिन बादी पुराने कोई बंदा जो देखने आया था वो फोन करे बोलता है कि हम आपको छे देने को त्यार है तो मैं तो क्या बोलूँगा ठीक है इसका cancel चलो तो इसलिए real life में क्या होता है तुम कुछ advance पैसा देखे lock करते हो कि भई हमने आपको पैसा दिया तो अब आप पीछे नहीं आठ सकते है हम कोई बेचो के property समझे रहे हो तो यह generally होता ही है तो हम लोग date of agreement का SDV लेते है logically तुम समझ जाओगे ना तो long time याद रहेगा मदब तुमारा रट्टा का लोट थोड़ा कम हो जाएगा नमबर फाइव में आप लोग सब गौर करो section अलग है 45 1A इसका मतलब यह क्या है general chargeability की specific chargeability जहां पी specific chargeability आता है वहां indexation को लेखर बड़ा सावधान रेनी की हमें जरुवत है tax भले ही recid basis पे होगा परन्तु indexation तो transfer date तक ही होगा तो ऐसे sums में न indexation की गलती हो जाती है students से आपकी कोई भी asset है जलवल के राक हो गई obviously कौनसी वाली asset क्योंकि depreciable asset अगर जलके राक होगी तो 45 में नहीं आएंगे फिर सीधा block से माइनस कर देंगे insurance claim का पैसा काम खतम आपके अबस कुछ non depreciable asset थी जलके राक हो गई insurance company से पैसा आया तो बुता tax तो लगेगा FBC equal to insurance money received minus minus वाई सार expenses for transfer index cost index cost बस indexation करते होता आप ख्याल रखना या पूरा 22-30 तक का indexation माइ डालते हैं जबी भी वो जलके राक हुआ है 19-20 में जबी भी तब तक का indexation खाली करना है are we okay with this एला point it will be taxed in the year in which money is received इसी को तो कहते है capital gains normally किस सा लगता है in the year of transfer लेकिन यहाँ पर किस सा लगेगा in the year you receive money from insurance company FBC क्या होगा जो भी पैसा है वही होगा और क्या period of holding indexation कब तक होगा date of acquisition से date of destruction of asset क्योंकि destruction of asset कोई तो अपने transfer बोलते है ना तो यही दो बाते तो खास है थोड़ी है ना कि tax तगेगा receipt basis पे पर indexation होगा सिर्फ transfer तक सही है के नहीं है पूरा clear है अई picture समिना रहा है पूरा है यह यह मैं हडा दूं क्या जो मैंने इतना बोला जो मैंने ऊपर लिखा हो मैंने वापस से लिखा वह ही है सिधासर में वह ही लिखा हो है जो मैंने उपर हाँ से लिखा दिया है ठागिया next इधर भी तुम देखो chargeability का section अलग है यह क्या है compulsory acquisition by government बड़ा अच्छा है यह इसे मैं तीन बातों पर emphasize size करने जा रहा हूं सबसे वह तो यह लिख लो तुम लोगे बात कि यहां पर भी tax लगेगा on बात कि अगा है यह ंग्या है यह तुम पर दो तुम अग़, ूपर पर लोगे यह, यह रखना तो बड़ा है क scroll ओके, सेम डायलोग जो वहां लिखा था हमने भई अब यहां खास तीन बातें आद रखने हैं अब यहां खास तीन बातें आद रखने हैं बात करें क्या सर नमबर वन क्या लिखा है देखो हो गया बात करू मैं सर नमबर वन क्या लिखा है Initial Compensation सरकार ने कानून के अंतरगा दाइरे में रहकर हमारी प्रॉपरटी छेन ले बिकोस हमारी प्रॉपरटी जिस जगा लोकेटेड थी वो सरकार को वो जमीन चाहिए for some public welfare project तो हमारी प्रॉपरटी सरकार अक्वायर कर सकती सरकार के पास यह आखे पर सरकार हमको मुआउजा देगी तो सरकार ने अपनी तरव से Compensation सोचा और उसे हम कहते है Initial Compensation That is decided by the government ब्रैकेट में क्या लिखा है As fixed by Compensation है एक करोड उपया कितना है? एक करोड उपया और सरकार ने बुला यह हम आपको सिधार चार इंस्ट्राल्में में देंगे 25 लाके चार इंस्ट्राल्में में तो जिस साल मुझे पहला 25 लाके इंस्ट्राल्में में बलेगा ना Bad News उसी साल पूरे एक कोड़ पर टैक्स निकाल के देना पढ़ेगा यह गलत बात है कि पहला इंस्ट्राल्में जवाब दे दोगे तभी तो इसको हम लोग बुलेंगे एक तो आप हमारा प्रॉपटी शेन रहे हो उपर से आप कॉम्पंसेशन में पहला किश देते हैं बोलों कि फुल टैक्स देना पढ़ेगा होना तो यह चाहिए था कि जब जब 25 लाक दे रहे हो तब तब टैक्स तो पढ़ना ही बोला पूरा टैक्स एकी बार में तो पहला में फर्स्ट शॉल में में सरकार ने बोला आप सरकार से भिड़ गए क्योंकि आपको लगता है कि आपकी प्रॉपटी जो नों ने छीनी उसकी कीमत एक करोड़ नहीं है बलकि डेड़ करोड़ है तो आप अदालत में जाओगे अदालत में आप केस जीद गए और अदालत में बोला कि डेड़ करोड़ मिलेगा तो अदालत में पचास लाज एक्स्टर बढ़ा दिया क餘ी यह चीनी इसको हम कहते हैं एन्हांस कॉमपनसिशन क्या कहते हैं एन्हांस कॉमपनसिशन ब्रागर में कहा लिखा है एन्हांस भई हूम कौर्ट तब जब देगा तब तब मतब पचास तक में पचीस दब देगा तब टैक्स फिर पचीस जब देगा तब टैक्स तो इसको बोलते हैं installment wise taxability क्या बोलते हैं इसको इस तो एक करोड रुपया जो initial compensation था उसमें तो निया में कि पहला installment जैसी सरकार मुझे देगी full tax निकालो full दो लेकिन जो enhanced compensation वाला portion है उसमें सरकार जब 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 जितना installment देगी तब तब उत्ता tax देना है अब देखो आप enhanced compensation के time पर जब आप tax निकालोगे तो आपका cost तो कुछ भी नहीं है जो भी आपका index cost वगएरा था वो तो initial compensation में आप minus कर चुके ना तो यहाँ पर enhanced compensation में कोआ कोई निल enhanced compensation long term या short term क्या माना जागा बोलता है initial compensation के जब निकाले थे तब जो माने थे वही होगा तब long term तो यह भी long term तो short term तो यह भी short term दे रही है compensation late दे रही है तो उसका interest देगी कि नहीं interest on compensation capital gain में taxable नहीं है तो सिरक कहा taxable है और ऐसे तो IFOs तुम लोग पढ़ चुके हैं IFOs में तुम लोगों मैंने कितना सारा अलग-अलग income पढ़ाया दिडुक्शन भी पढ़ाया था कि नहीं डिडुक्शन का section नमबर के है 57 57 याद है IFOs में family pension जब मिलता है तो कितना कम amount का डिडुक्शन था one third और पंदरा हजार रुपिया whichever is lower पूरे IFOs में एक ही डिडुक्शन है in fact पूरे income tax में एक ही डिडुक्शन है जो इतना भैंकर है बोला इस interest पे सीधा 50% standard deduction IFOs तो क्या पूरे income tax में इतना बड़ा standard deduction नहीं है बोला जितना बे आज मिला उसका 50% standard deduction आपको हम दे रहेंगे अची बात है तो यह जो topic पढ़ने है इसका नाम क्या है compulsory acquisition अब एक बात सुनो इसी के साथ जुड़ा हुआ एक छोटा सा exemption का section है नीचे देखो 10 का 37 देखो रूरल खेट रूरल खेट तो capitalist होता ही नहीं है अगर सरकार रूरल खेट को acquire करे और बदले में आपको मुआउजा दे तो उस पर tax नहीं लगेगा वो तो सरकार ने किया ही होगा ना पका किया होगा तो सरकार ने कभी ना कभी तो अधिगरे ने किया ही था तो रूरल खेट में जब सरकार चिनती और मुआउजा देती है तो उस पर कोई tax नहीं होता सरकार ने यही बात अरबन खेट के लिए भी बोल दिया अरबन खेट को सरकार चिनेगी तो वो एक्जम्टेड है अगर अरबन खेट है और सरकार ने चिन के मौफ़जा दिया तो सरकार ने भी नहीं हम चीने हम एक्जम्ट कर रहे है खेट मतलब last 2 साल से खेटी के लिए यूस हो रहा है साथ नंबर Capital Gains on Goodwill etc Goodwill etc. मतलब ये सब तमाम Intangible Assets है ठेक है? ये बहुत सारे Intangible Assets है जिनका नाम हमें दिया हुआ है Goodwill है, Trademark है, Brand Name है Right to Manufacture, Produce बगेरा इन सब के उपर डीटेल में मेरा क्लास में मैंने डिसकस किया था, एक एक वर्ड का मतलब बताया था, इसमें Stage, Carriage, Permit क्या होता है, Loom Hour क्या होता है सब कुछ बताया था, तो आज तो वो दिन नहीं महारत होना है ये सब basically क्या है Intangible Assets, इनके लिए आपको मुख के तोर पे तीन बातें याद रखनी है Number One Simple है Important Points क्या है, सबसे पहला Point, Cost of Equation Maximum, ये अलग से बोलना क्यों परढ़ा Because Maximum cases में Tangible Assets खरीदने का पैसा लगता है Intangible Hello Maximum, अगर आप practical बात करो Tangible Assets खरीदने का पैसा लगता है अब ये थरमस मैंने खरीदा, तो कुछ कीमत होई होगी इसकी ये फोन मैंने खरीदा तो इसकी कुछ कीमत रही होगी Intangible Assets जो होते हैं Mostly वो Self-Generated होते हैं क्या होते हैं? आज जो मेरा Copyright है या जो मेरा Trademark है ठेक है है ना? I am a coaching teacher तो मेरी बुक Copyright कराई भी है मेरे जो वीडियोस होते हैं वो Copyright है मेरे नाम पर तुम जानते हो ना Copyright पहले Copyright लोग समझने थे अब तो सब समझने लगे क्योंकि YouTube में कोई भी अगर वीडियो किसी का काट के डाले Copyright Strike हो जाएगा मेरे मैं छोटा सा किस्सा बता तो मैं शौक्ड रह गया था मेरे साथ हो गया था Republic Day गंतन दे दिवस का मैं कोई वीडियो बना रहा था इसम्सिंपल मैंने Republic Day के वीडियो में यहां पे वो बस जो परेड नहीं होती परेड का कोई फोटो बस डाला था या कुछ ऐसा थोड़ा सा मतब यह नहीं की वीडियो लिए डाल दिया वो कॉपीरेड शाहिक आ गया था वीडियो मुझे अटाना पड़ा तो अब तो सब को समय आ गया there is something called copyright तो आज मैं कोचिंग टीचर हूँ मेरा maximum copyright जो है यह किताब है या यह जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ यह कहीं से मैंने खरीदा है कि self generated है तो इसका cost of acquisition क्या होगा लाल रंग निल purchase price तो है नहीं ना यह book क्या मैंने ready mid खरीदी गहीं से नहीं यह वीडियो के मैंने खरीदी कि मैं बना रहा हूँ मैं खुद बना रहा हूँ तो इसका purchase price तो आई नहीं से तो पर क्या है cost निल ठेक है goodwill मेरा एक trademark मेरा एक brand name है जो मेरे किताबों में उपर लिखा रहता है सिदात और classes registered trademark तो I am the owner of this trademark ठेक है यह जो मेरा brand name है या trademark है ये भी खरीदा हुआ है कि created है तो इसका cost क्या होगा zero तो सरकार ने clear बोल दिया boss कि भई intangible asset के लिए अगर आपका वो self created है तो हम उसका cost zero लेंगे मतलब जितना पैसा आया full capital gains bad news है यह bad news है कि नहीं है ये तो बड़ा bad news है क्योंकि आपको minus करने कुछ मिले गई नहीं तो जो पैसा आया वो full का full क्या है capital gains ये bad news है अभी आगे सुनो दूसरा bad news ठीक है क्या दूसरा bad news क्या है no grand fathering मतलब 2001 के पहले का अगर खरीदा हुआ intangible asset है latest से purchased है अगर निल है तब तो grandfather से मतलब भी नहीं है अगर cost of acquisition निल है तब तो काय का grandfather काय का indexation लेकिन 2001 के पहले का खरीदा हुआ intangible asset है तो बड़ा grandfathering यहाँ पर नहीं होगा यह वापस एक bad news तीसरा 1st April 2020 से Goodwill पर depreciation बंद हो गया है तो इसके उपर तो मैंने PG में पढ़ाया भी था कि Goodwill के उपर last depreciation के अब मिला था 2019 में तो 1st April 2020 को अगर आपके intangible asset के block में Goodwill बैठा हुआ है तो उस Goodwill की WDV निकालो considering that Goodwill is the individual only asset in the block और उसको block से बाहर हटा दो ठेक है कि Goodwill पर depreciation मिलना बंद हो चुका है दन है यही है बस इसमों intangible assets next अब दो टॉपिक हमारे सामने back to back आने वाला है ठेक है मैं यह वाली topic में numbers से समझाऊँगा because यह बिना numbers के नहीं हो पाएगा दो टॉपिक है back to back एक capital gains में कहला आता है और एक PGV में आता है एक का section number देखो क्या है 45 का 2 मतब सरक capital gains में specific chargeability और दूसरे का section number देखो क्या है 28 यह तो PGVP का charging section होता है तो यह दो topic है back to back में घराऊँगा इसके बाद आसान है इसके बाद जो topics आएंगे यह आठ हो नो में आखरी मेहनत जादा है फिर इसके बाद जो 4 cases 10, 11, 12, 13 वो बड़े-बड़े easy कहानी concept जासे है तो तुमको तो आसान लगेगा ठेक है तो यहाँ ठोनो में एक बर एक break के बाद continue करेंगे इसको अब हम लोग topic number 8 और 9 पढ़ेंगे एक साथी होगा almost देखना इससे पुरा clarity आ जाएगा topic number 8 कह है मैं एक example लेके बात करता हूँ माल लो कि मेरा जो business है वो जोएलरी का business है तो जोएलरी का अगर मेरा business है तो normally जोएलरी में ले क्या होता है stock in trade और stock in trade को बेचने पर जो income होती उसको आप क्या बोलते हो PGVP income correct अगर मेरा जोएलरी का business है stock in trade है मान लिया पर मेरे घर में भी तो कुछ personal जोएलरी पढ़ा होगा की नहीं wife की जोएलरी, mother का जोएलरी घर में जो भी है उनकी जोएलरी होंगी तो वो तो personal जोएलरी है personal जोएलरी is not stock in trade that's a capital asset तो मेरे पास दो प्रकार की जोएलरी एक घर मेरे जोएलरी पढ़ा है personal जोएलरी which is a capital asset बेचने पर capital gains और दूसरा मेरी दुकान में बहुत सारा जोएलरी का stock which is stock in trade income next बोलता है कि अगर मैं घर वाली जोएलरी को दुकान में ले आऊ मतलब बेचने के लिए from capital asset it is converted into stock in trade तो ये जो conversion है ये conversion ही मान लिया जाएगा कि transfer है the moment I bring personal जोएलरी into the shop for the purpose of selling it ये जो conversion आपने किया कि आपने capital asset को stock in trade में तबदील किया बोला इस conversion को हम क्या मान लेंगे transfer और इस पर क्या लगेगा capital gains परन्तु अभी आपसे वो tax का पैसा हम नहीं लेंगे कब लेंगे दुकान में लेके आ गए हो अब finally जिस दिन भी दुकान से बिकेगा actually तब हम आपसे tax collect कर लेंगे तो जिस दिन मैं shop में लेके आया उस दिन capital gains तो attract हो गया पर tax देने की जरुवत नहीं वो मैं बाद में दूँगा अब तुम अपने घर से दुकान तक लाए हो जिस दिन तुम लेके आया हो उसी दिन तुम capital gains calculate कर लो FVC minus expense for transfer minus index cost minus index cost पुरा निकाल लो ठेक है और निकाल कर उसको hold परके रखो और कुछ नहीं करना है FVC क्या होगा यहाँ पर हम तो दुकान में लेके आया है अभी तक बेचा तो है नहीं तो FVC क्या होगा बोला जिसका कोई नहीं होता उसका fair market value होता है तो जिस दिन आप दुकान पर लेकिया है और conversion कियो उसी दिन का जो fair market value that will be regarded as the FVC FVC equal to fair market value in the rate of conversion minus index cost पुरा करके आपने capital gain निकाल लिए निकाल के आप hold करके रखो अभी tax देना नहीं है फाइनली मान लो एक दो साल बाजा कि दुकान से वो jewelry बिग गया तो जिस दिन बिखेगा उस दिन दो चीज आपको करनी नमबर वन जो पहले आपने वो capital gain calculate किया था अब उस पर आपको tax दिना पुड़ेगा और दूसरा जिस दिन दुकान में लाए थे लिया था न वो fair market value for the purpose of capital gains it will be regarded as FVC and for the purpose of PGVP it will be regarded as cost price तो जिस दिन दो साल बाज दुकान में बिखेगा finally selling price minus cost price that will be PGP income तो दो तरग की income हो जाएगी एक first क्या है यह मेरा हाथ जाए पड़ो first capital gains and second PGVP and both are payable in the year of actual sale मतब जिस दिन actually भीगेगा उसी दिन आपको दोनो pay करना है तो capital gain शुरू में आप calculate करके रख लो कि capital gain जब आप निकालोगे तो indexation conversion rate तक यह होगा बेशने के date तक नहीं होगा तो यह पूरी की पूरी जो कहानी है यह कहां पर लिखे भी है 45 का 2 which is the chargeability section of capital gains उधारन से समझें बहतर रहेगा नीचे drawing देखो हमने कुछ shares खरीदे थे कितने के? बीस लाख रुपए के ठेक है? और shares जब खरीदे थे तो as an investment सोच के खरीदा था कि कभी बेचेंगे नहीं रखे रखेंगे that means it's a what? capital asset ठेक है? cost of acquisition कितना है? बीस लाख 2007 में 2007 में 5 साल बाद हमने एक NBFC स्टार्ट किया NBFC का काम वही है shares में buy sell, buy sell करना तो जो हमारे पास investment वाले shares थे उसको हमने NBFC में include कर दिया तो यह वही होगा capital asset को stock in trade बना दिया तो अब यहां से यहां तक जो निकलेगा वो है capital gains FVC minus index cost of acquisition equal to अब FVC तो कुछ है नहीं sir FVC तो कुछ है नहीं क्योंकि हम तो अभी उसको NBFC में include किया अभी तक हमने बेचा तो है नहीं तो बोलता है कि उस दिन का जो fair market value है ना यही मान लिया जाएगा क्या मान लिया जाएगा FVC for capital gain क्या मान लिया जाएगा FVC for capital gain तो conversion के दिन fair market value क्या है मेरा 80 लाक रुपया है ना circle में 80 लाक रुपया तो 80 लाक रुपया को मैं मान लूँगा FVC minus indexation index cost मेरा cost of acquisition किता था 20 लाक into index by index अब conversion कब हो रहा है 2007 में तो 278 का index 20078 का index जो भी होगा पता नहीं मेरे को divided by खरीदा कब था 223 तो 223 का index इस वाल्व कर क्या रहा है let's say 55.4 लाक जब से एक नंबर रहेगा इसके लिए तो conversion के दिनी आप capital gains निकाल लो सब कर लो पर अभी आपको tax देना नहीं है ये tax कब देना आपको taxable in the year of sale तो जिस दिन आप capital asset को stock बनाएं उसी दिन आप capital gains calculate कर लो भही तक का सिर्फ indexation होगा सब कुछ long term short term period of holding addiction सिर्फ भही तक का होगा वो आप निकाल के रख लो अपने पास पर अभी आपको tax देना नहीं tax कब देना जब actually बेचोगे हमने ये shares actually बेचे कब 2022-23 में at what price 95 lakhs ठेक है तो इतने साल तक तो ये stock की तरह था न तो आप जो stock in trade बेचोगे तो कौन सा tax लगेगा PG BP PG BP में profit कितना होता है simple है sir, selling price minus cost price, selling price कितना है 95 lakh बेचा 95 में है न सर आपने और cost क्या ले है तो सुनो, बोला की 80 lakh रुपे तक तो आप already capital gains tax दे चुगे है तो आपका नया cost है 80 lakh रुपे लखो तो यही fair market value capital gain calculation के लिए यह बन जाता है FVC और PGP calculation के लिए बन जाता है यह cost price सही है सीन तो 80 lakh is your cost for PGP तो आपकी PGP कितनी है 15 lakh और वो भी आपको कब उस पर tax देना in the year of sale obviously तो अगर तो अगर capital asset को stock बनाओ गए तो conversion के टाइम पर capital gain calculate करो पर tax मत देना tax कब दोगे year of sale yellow box देखो डाइगरम में both capital gain and PGP are taxable in the year of receipt हो गया यह यह ता first part obviously जब यह पढ़ेंगे तो मन में natural जग्यासा आएगी कि sir what if की दुकान का जुलरी घर ले गए यह भी तो हो सकता है नहीं क्या दुकान का जुलरी हम घर लेके चले गए मेरी जुलरी की shop है तो दुकान में जो पड़ा जुलरी वो तो stock in trade है तो अब सोचो घर में अगर मेरी मम्मी को कोई जुलरी चाहिए तो मैं थोड़ा दुसरे की दुकान में खरीद के लाओंगा खुद के अपास है तो वही जुलरी आप अपने घर ले जाओ कि capitalist trade की तरह तो stock in trade बने का capitalist trade जब stock in trade capitalist trade बनता है तो पहले PGP और फिन capital gains पहले PGP उल्टा हो जाता है पहले PGP और फिन capital gains इसलिए PGP का chargeability section के 820 तो अब 28 में जाएंगे 9 नंबर section नंबर क्या लिखा है 28 ये PGP में था जब मैं PGP की chargeability section तुम लोगे revise करा रहा था तो वहाँ पी आया भी था का निवर्जम मैंने बुला था ये मैं capital gains की साथ पढ़ाऊंगा बाद में वही आ गया ये ठेकें अब क्या हो रहा है उल्टा हो रहा है दुकान का समान घर ले जा रहे हैं यहाँ पर taxability अलग अलग है जिस दिन ले जाओगे उसी दिन PGP calculate करो PGP tax भी दे दू और बहुष्य में कभी वह जो जो जवलरी घर लेके गाई हो बहुष्य में कभी अगर बेचे कभी बेचे तो जब बेचोगे तब capital gains लगेगा तो यहाँ पर focus on the red boxes पहला red box क्या है PGP taxable in the year of conversion itself जिस साल हम दुकान से घर ले गए उसी दिन taxable PGP भी हो जाएगा PGP का formula क्या होता है selling price minus cost price selling price क्या है घर लेके गए बेचे तो है नहीं तो पैसा तो कुछ आये हैं नहीं फिर से वही बात जिसका कोई नहीं होता उसका fair market value होता है तो जिस दिन घर लेके गए उस दिन fair market value क्या था 80,000,000 वही यह deemed selling price है 80,000,000,000 minus cost कितना था सर खरीदा कितना था आपने 20 दाख था वही shares वाला example है so how much? 16,000,000 okay तो जो shares हमने stock की तरह खरीदे था अगर उसको हम investment माल लें capital sales में convert कर दें तो 60,000,000 PGP तपाक से वहीं पे हमको tax देना पड़ेगा बचने वाले नहीं है okay है सबों को तो देख कर देना अब finally भविश में ऐसा नौबत आ गया कि बेचना पड़ा तो आप तो उसको capital sales में convert कर चुकी हो और capital sales को जब बेचते हैं तो कौन सा income होता है capital gain equal to FVC minus index cost equal to FVC आपने finally कितने में बेचा 95 minus index cost a C into index by index इसमें year of sale का index divided by year of conversion का index वो let's say solve करके आ रहा है negative 110 तो loss हो गया आपको तो loss हो गया तो हो गया loss create हुआ है 22 ते इसमे या तो उस साल अगर कोई और capital gain है तो set off कर लो तो carry forward होगा आगे set off होगा तो जो चीज fair market value PGB के लिए selling price है वही चीज capital gains के लिए क्या है cost of acquisition यहाँ पर सबसे बड़ा फरक क्या आ रहा है सर बाकी सब तो same है सबसे बड़ा फरक आ रहा है उधर capital gain और PGB दोनों एकी साल में tax देना पड़ता था इधर पहले PGB हो गया तो उस पर tax दो फिर capital gain जोगा तो उस पिर capital gain पर tax देना अलग-अलग bifurcate करके होगा सबसे बड़ा फरक यही है यह पूरी टॉपिक पैदा कहा होती PGB chapter में पर आदा परदा पढ़ाने से confusion होगा और दोनों ही events में आप देख रहे हो कि PGB हो रहा capital gain भी हो रहा है तो जब तक capital gain पढ़ा ही नहीं समझ तो आएगा नहीं तो इसलिए आज capital gain पढ़ लिए तो PGB capital gain दोनों समझ में आ रहा है तो एक साथ यह दोनों topic को side by side रखे है आप लोग compare कर सकते हैं तो यह diagram में इसलिए बनाया था डायगरम से तुरण तुमको फरक समझ में आता है look at this पहले वाले डायगरम में सिर्फ एक ही yellow box से उधार कि दोनों में एक ही साल tax लगेगा लेकिन इस डायगरम में दो अलग-अलग red box है PGB पहले tax लग गया दे दो capital gain पहले अलग tax लगया बाद में दे दो 10 number कोई topic है यह नहीं वो actually एक छोटा सा section है 50D वो बोलता है जहां कहीं भी आपके पास कोई value available नहीं है वहां कौन सी value लोग है fair market value ठीक है और मैंने इसको याज़ करने के लिए बोला भी था जिसका कोई नहीं होता उसका fair market value होता है 11 number 11 number में आप देखो एक अलग section number है 45 5A कहानी मैं याद दिलाओंगा अब 11, 12, 13 ये तीन आखरी special cases क्या है ये किसे कहानी है इनकी कहानी बता दूँगा तो एक दम सरल है फिर कोई दम नहीं है इनका असली जो magic है वो इनके कहानी में ही है कहानी का नाम क्या है joint development agreement क्या बोला इसको मैंने joint development agreement ये कैसे होता और यही होता है आज के दिन maximum यही होता है ठीक है देखो एक बात हम सब जानते हैं कि जमीन तो नहीं बननी रहे ना अरी कहानी का हीरो कौन है राहुल राहुल है जमीन का मालिक इंडिविज्वल हुएफ याद रखना यह पूरा ग्यान जो हम लोग डिसकस करें यह सिर्फ तभी apply करता है यह जो सहूलियत यहां मिल रही है यहां सहूलियत है कुछ अच्छी बात है गुड न्यूस है यह गुड न्यूस के वल तभी है when your assessi is individual और हुएफ अगर आपका assessi कोई company firm है तो यह fan benefit नहीं मिलेगा assessi कोई है individual यह हुएफ ठीक है तो राहुल राहुल के पास एक जमीन है पर उसके पास पैसा वैसा है नहीं बस खली जमीन है पुरुखों की छोड़ी भी और उसका कोई धनसम पती कुछ और है नहीं एक builder है कारतिक वो उसको अप्रोच किया और बोला कि देखो यार जमीन त और जमीन खाली पड़े पड़े फाइदा भी किया तो बिल्डिंग बन जाए बिग जाए हमको कुछ फ्लैट्स मिल जाए दुकान मिल जाए और पैसा मिल जाए तो अच्छा है कि नहीं है तो जमीन इसकी और बिल्डिंग बो बनाएगा जो बिल्डिंग को बनाता है builder उसक के बीश में हुआ है इसको कहते है joint development agreement जमीन तुमारी बिल्डिंग हम बनाएगे तो finally राहुल ने अपनी जमीन कार्थि को दे दी कब 2019 में तो जब उसने जमीन ट्रांसफर किया तो यू नो था ट्रांसफर किया तो ये बोला ये special chargeability है जिस साल जमीन ट्रांसफर रहा उस सा tax नहीं लेंगे, tax कब लेंगे, completion year, tax कब लेंगे, completion year, जब बिल्डिंग मने complete होया, completion certificate में लेगा, उस दिन tax लेंगे, आज जब जमीन दे रहा है 2019 में तो tax नहीं लेंगे, great, तो जब इसने दे दिया कार्थि को, अब लेटर ओन construction खतम कब हुआ है, January 2023, January 2023, finally complete हुआ है, तो 22-3 में completion certificate आया, अब 22-3 में capital gains tax निकाला जाएगा, एक ही बार, क्या-क्या मिला है इस व्यक्ति को, number one, share in the building, generally joint development agreement में जमीन के लिए पूरा धन नहीं मिलता, बलकि आपको बदले में क्या मिलता है, share in the building, ज्यादा तर वही मिलता है, जैसे मालनों 10 तल्ले की building मनेगी तो तीन floor इसको दे देंगे, और पैसा थोड़ा देंगे पर वो कम रहेगा, तो खाली जमीन की कीमत तो बहुत ज़्यादा होती है, तुम लोगों को अगर idea नहीं तो बता देता हूँ, building का जो rate चलता है ना किसी भी इलाके में, जमीन का जो rate होता है, उसका 5 से 10 गुना होता है मतब suppose इस इस इलाके में जो property के rates हैं, वो है suppose 25,000 rupees square feet, वो property का value है, अगर आपको जमीन मिल रही है, जमीन खरीद रहे हो ना, जमीन कम से कम भी इस इलाके में सावा लाक से डेर लाक रुपया, मैं बोल रहा हो minimum side में, कि डेर लाक रुपया square feet होगा, जमीन मिल रहा है, जमीन तो आप पुरा कितना ही building मना दो न, 10 तरले का बना दो यार आप, 15 तरले का बना दो, तो जमीन की किमत बहुत जादा होती है, compared to property, तो बदले में दो चीज़ें मिल रही है, एक तो share in the building, उसका तुम SD value लोगे, कौन सा value लोगे है, fair market value नहीं लोगे, कौन सा value लोगे है, SD value, और दूसरा, पैसा, पैसा चाहे कभी भी मिला हो, चाहे 2019 में advance दिया था, चाहे 2022 में देगा, चाहे 2023 में देगा, सब एक ही बार में taxable करेंगे हैं, ठीक है, clear है, तो FBC equal to building में जो हिस्सा मिला, उसका SDV, plus money, advance पैसा भी taxable नहीं, वो सब जोड़ जार कि एक ही बार में 2023 में, completion के time पे taxable होता है, clear है कि नहीं है, यही है, बस और कुछ नहीं है, कहानी खतम, Joint Development Agreement में खास बात क्या है सर, capital against tax कब लगता है आपको, जब finally building में के तियार होती, completion certificate आता है, उस साल लगता है capital against tax, अचाहा, राहूल का, जब capital against निकालो के 2023 में, राहूल नहीं यह जमीन खरीदी थी, suppose, राहूल के दादाजी की जमीन है, 1905 में, तो indexation कब से कब का होगा, 2005 स 2019, indexation तो transfer तक ही होगा, indexation 2023 तक, नहीं होगा ना, पढ़ो क्या लेका, indexation only date of transfer, तो जब तुम 2023 में, राहूल का capital against निकालोगे, तो VC equal to share in the building plus money reserve minus index cost, तो जो भी cost था into 2019 का index, जबादे पे 2005 का index, वैसे, नेक्स हमारे सामने क्या है, reverse mortgage, यह अमेरिका में बहुत popular है, इंडिया मे नहीं है, उतना, इंडिया में है, उतना popular नहीं है, लोग follow नहीं करते हैं, concept इंडिया में भी है, इंडिया में भी banks लोगों ने चालू कर दिया है, तब ही तो हम लोग Indian income tax के अंदर पढ़ रहे हैं इसको, ठेक है, पर मैं आपको बता दूँ, यह ज़्यादा famous का है, USM है, reverse mortgage, इसका भी जो कहानी किस्सा है, मैं एक बार बता दूँगा, तब कहानी इसी हो जाएगी सुनना ध्यान से, अमेरिका जैसे देश में, क्या होता है कि, वहां की standard of living बहुत हाई है, यहां के मुकाबले, यहां अगर तुमारा घर खर्च 25,000 रुपे में चल रहा है ना, वहां घर खर्च कम से कम 2,000 रुपे में चलेगा, वहां इतना महंगा ही है सब तो वहां के जो लोग होते हैं, उनका standard of living इतना आई है कि सबको अपना मकान चाहिए, तो वो लोग जब जब जवान रहते हैं, काम कर रहे होते हैं, तब मकान बैंक से हमलोन पर खर्च लेते हैं, और फिर 20, 25, 30 साल तक इंस्टाल्मेर देते हैं, और फिर चुक जाता है लो एक old couple है, retired हो गया, 60 साल की उमर है, पती पतनी दमपती, उनके बच्चे तो उनको छोड़के जा चुके कहीं अलग रह रहे हैं, और इन लोगों के पास अपना खुद का मकान है, पर इनकी अब income आनी बंद हो गई है, अब retirement के बास अब उजमान लो कि कोई savings वगएर नहीं ह तो चाहिए, बलकि retirement में medical के experience बहुत बढ़ जाते हैं, तो वो सब तो चाहिए, education का खर्चा नहीं बच्चे जा चुके हैं, rent भी नहीं लगता, भीकोज घर खुद काई है, खाली जो बिजली पानी, समान, खाने भी निकाता है, वो पैसा और medical के bills आते हैं, तो इनको महने का कुछ पैसा तो चाहिए ना, because इनके पास मान लो कोई savings नहीं है, तो funda क्या होता है, ये एक bank से बात करेंगे, और बोलेंगे हमें reverse mortgage कराना है, reverse mortgage में क्या होता है, एक तो mortgage का मतलब समझ लिए उतना, इंडिया में mortgage का मतलब होता है, घर गिरिवी करना, अमेरिका में ऐसा नह आना है, for next 30 years, ये लोग assume कर रहें कि 90 साल के बहले मर जाएंगे, तो 90 साल तक करा रहे हैं लोग, अभी 60 की है ना, तो 90 साल मतलब 30 साल और, तो bank से जाके 30 साल का reverse mortgage scheme करा लिया, उसका मतलब क्या है, ये अपनी संपत्ती आच बैंक के नाम पर transfer कर देंगे, रहेंगे यही उसम क्यों रहेगा, बाद में बताऊंगा, तो ownership के बैंक के नाम पर आच transfer कर देंगे, पर रहेंगे यही अपना ही मकान समझ के, अब ये bank को installment नहीं देंगे, अपितू, उल्टा होगा, reverse loan, bank इनको हर महने एक fixed amount देता जगा, देता जगा, देता जगा, सब उस महने का, bank वाला इ बार, 12 into 2 into 30, बहुत बड़ा amount आएगा, तो मान लो इसका जो future value, एक बार मन से ऐसी बोल रहा हूँ, ठेक है, calculate नहीं कर रहा हूँ, मन से बोल रहा हूँ, तो अब मान लो कि ये दोनो 90 साल की मौन में बैठे हैं, अब बार मान लेते हैं, ठेक है, 90 साल की मौन में जब scheme खतम ह तो बैंक वाला बोलेंगी कि हमने आपको इत्ते दिन तक जो पैसा दिया, उसका हमको amount दे दो पूरा पांच कोड़ उपया आच, तो अगर उस वक्त ये old couple बैंक को पांच कोड़ उपया दे दे या इनकी ओलादें आकर बैंक को पांच कोड़ दे दे, तो बैंक ownership reverse कर देग capital gains का टंटा, खतम, capital gains का टंटा, खतम, because building बिका ही नहीं, building बिका ही नहीं, ठेक है, या उल्टा, कि 90 साल के हो गए है, बैंक वाला को अभी ये चाहिए अपना पांच कोड़ पया, बच्चे मना कर दी, उनके पास पैसा है नहीं, तो उस समय क्या होगा, ये building का ownership किसके नाम बैंक, अब बैंक वाला इस building को बेचेगा, बेच कौन रहा है, बैंक वाला, लेकिन capital gains will be calculated in the hands of couple, assuming that it is their property, बेच कौन रहा है, बैंक, ownership technically किसके नाम पे है, बैंक, परन्तु पूरा capital gains किसके हाथ में calculated का old couple, जिनकी property थी, तो अब property को बेचा गया है, उससे जो पैसा है, बैंक जो surplus बचा, इन लोगो पकड़ा देगा, तो surplus इनको देदेगा, ठीक है, अब जो property फाइनली बिका है, उस पे capital gains calculate किया जाएगा, और वो इनके हाथ में taxable रहेगा, तो इनको जो भी bank से पैसा surplus बचा है, उससे tax का पैसा देदेगे, और फिर भी कुछ बच जागा, जिससे end हो जाता है, तो जो कारेकर नब्बे पे होता हो असी पे होगा, वहाँ पे भी क्या होगा, बैंक वाले का सब उस loan amount तब तक हो चुगा, सारे तीन क्रोड रुपया, तो बैंक वाला एक बचाएगा, उससे अपना सारे तीन क्रोड रुपया देदो, तो सारा हमारा loan सेटल, और आपकी ownership of the property आपके नम पे कर देंगे, दे दिये, तो well and good, no capital gains, पर अगर नहीं दिये, तो फिर बैंक वाला property बेचेगा, जो भी पैसा आएगा, उससे अपना सारे तीन क्रोड को लोन चुगाएगा, जो भी surplus बचा है, उलादों को दे देगा, और उस property की बेचने पे capital gains is calculated किया जाएगा, and it will be taxable in the hands of the ओलाद, are you clear, यह है reverse mortgage scheme, reverse mortgage scheme में भास तरकार ने बोला, कि जब शुरू में, at the starting of the scheme, when the ownership of the property is transferred in the name of bank, that time it is exempted, at the beginning of the scheme, when you transfer the property in the name of the bank, it is an exempted transfer, और capital gains में exempted transfer का section number कों सा है, 47, है न, तोसी में, दूसरा, bank वाले जो इनको हर महने पैसा दे रहे हैं, ठेक है, अभी सुनो, मैंने क्या बोला, American लोग installment को mortgage बोलते हैं, तुम इतना सारा तो अभी, American show बगेरा देखी रहे होगे, इतना सारा जो web series तुम लोग देखते हैं, सब तो American है, कभी गौर करना, वो लोग बोलते हैं, I have to pay my mortgages, I have to pay my mortgages, तो pay my installment, बोलो installment को mortgage बोलन लगए हैं, तो यहाँ पे आप bank को installment दे रहो, कि bank वाला आपको installment दे रहे हैं, दो दोला करमेन है, bank वाला तो इसको बोलते है reverse installment, इसलिए नाम पढ़ गया reverse mortgage, समझ मैं, यह गोरों की English है, हमारी English नहीं है, reverse, एक Indian आदमी अगर इसको interpret करेगा, तो can't कर देगा, इंड आदमी बोलेगा, mortgage में तो हम अपना building, bank पर गिरिवी रखते है, reverse mortgage में तो bank वाला अपना building, हमारे पास गिरिवी रखते है, यहाँ Indian English, नहीं चेलेगा, it's American English, mortgage means installment, reverse installment में तो आप bank को installment भी, bank वाला आपको installment दे रहा है, और आप end में bank वाली को एक lump sum amount देगे loan चुका हो गया, ठेक है, तो इन्हों ने बोला कि जब old couple को हर मेने पैसा मिल रहा है, वो भी exempted, जाओ great, अचाओ, which is the mother section of exemption, तो हर मेना बैंक वाला चुछ इंस्टॉल्मेंट भी मिल कर रहा है, old couple को क्या है, exempted, the best, लेकिन एक दिन अगर ऐसा हो गया, कि जब loan नहीं चुकेगा last में, और बैंक वाला प्रॉपर्टी को बेचेगा, तब तो capital gains लगेगा, और तब capital gains बैंक के hands में taxable होगा कि couple के hands में, that's called reverse mortgage scheme, clear है, कहानी बड़ी अच्छी है, easy है, बड़ा popular है अमेरिका में यह है, बड़ा popular है, अमेरिका में जो financial system structure create किया हो है, वो ऐसा है, कि आदमी की जिन्दगी पूरी loan में ही निकलेगी, जब तक retire नहीं होता, home loan, retirement के बाद reverse mortgage loan, ऐसा बना दी है, अमेरिका का structure, ठीक है, अमेरिकान इतना high five finance structure है, जैसे, मैं एक एक गमसा देता हूँ, अक्सर तुम सुनोगे, तुमारे खांदान में भी होगा, तुमारे खांदान में भी तुमारे कोई cousin, भाई, बैयन, भूई, कुछ तो होँगे, जो विदेशों में काम कर रहे होगा, और उनका package वो लोग सुनाते होंगे, यहां तुम सपने में सोचा भई, मेरा तेया होगा ही नहीं, यहां तो मोकेशमानी का बंदरा क्रोड है, वो पांच क्रोड वहां का जो है, मतलब जो standard of living वहां मिलेगा पांच क्रोड में, उतना है यहां, पचीस तक में आराम से हो जाएगा, standard of living, इतना बड़ा gap है, ठेक है, यहां पर तुम्हें घर लोगे rent पे अच्छे से अच्छा घर, अगर खुद के लिए rent पे 50,000 रुपया, ठेक है, वहां rent पे लेने जाओगे 3-4 लाख, मतलब जो मैं इस सेंटर का भाड़ा दे रहा हूँ ना, महने का, 5 लाख rent, वो वहां पे घरों का rent होता है, रहने का, ठेक है, इतना हाई-5 standard of living है वहां पे, तुम इमाजिन करो, ठेक है, यहां पे तुम नीचे उतरते हो, अब तुम लोगो मैं छोटा से कुधान देता हूँ, तुम कभी चाय पीते हो, नॉर्मल दुकानों में, ठेक है, कितना रुपय चाय का गाने जाए-10 उपय का चाय, वहां कॉफी हमेशा 20 उपय बिखता है, और गलती से तुम अगर कोई वो CCD, Cafe Coffee Day में, या Starbucks में घुज गए, तब तो तुम परस खाली होगा, ठेक है, कॉफी का कोई, मतब तुम स्टार्बक्स में जाओ, वहां पे 300 से लिखके, 1800 तक की कॉफी 800 का कॉफी कोई पीने का चीज हुआ कि है, ठेक है, तुम सोचो just kind of living, और वहां की स्टार्बक्स में अमेरिका में, तुम सुबह जाते हो, तुम एक लंबा सा स्टार्बक्स का कप लेके ऑफिस में जाते हो, मतब डेली का तुमारा खाली सुबह का चुस्की 800 रुपे का है, तुम देख लो साड जार का तो तुम मतब कॉफी पी होगे, just in the morning itself, यहां साड जार में तो पुरे परिवार का खाना चल जाएगा, वही पता नहीं कितने मेहनेगा, तो वो standard living का कमाल होता है, इसलिए कभी कोई cousin का अगर बड़ा पैके सुन भी लो, तो तुमको गुसा नह आना चाहिए, जलन नहीं आना चाहिए, बलकि उस पर दया आना चाहिए, कि इसका तो लंबा वला कटा है, और इंडिया में इसको काम मिला नहीं, तबी जाके विदेशी दर्ती चूम रहा है, slump sale, आखरी special topic अपना, slump sale का section number भी खास है, नंबर देखो, 50 भी, slump sale की खास ख यह वो नहीं, यहाँ slump जो है, it comes from the word lump sum, ठेक है, कैसे lump sum सुनो, किसी के पास एक factory होगी, और वो बंद पढ़ी है, क्योंकि वो व्यापार खतम हो गया, नहीं चला है, factory बंद पढ़ी है, अब क्या होगा, factory में जो अलग-अलग assets है, वो आप अलग-अलग बेज सकते हो, land ब बेच रो for a lump sum amount, that's called slump sale, ठेक, slump sale में वो पूरी की पूरी factory है, उसको हम लोग capital asset मानते है, it's an undertaking, undertaking मतला factory, it is considered as capital asset, तो पूरी की पूरी factory है, अब बेच रहो तो वो capital asset माना जाएगा, तो जाहिर सी बात है, अगर capital asset माना जाएगा, तो फिर वो capital gains taxable है, तो उसको बेचने प पर period of holding 36 मेने का होता है, मतलब 36 मेने के उपर है तो long term, 36 मेने के अंदर है तो short term, यहाँ पर indexation का फाइदा नहीं मिलेगा आपको, परन्तु tax rate का फाइदा तो मिलेगा, जैसे श्रूर्ण का बात है कि सारी यह indexation का फाइदा नहीं मिलता, तो दूसरा फाइदा भी तो है, long term उने से tax rate, कम हो जाते हैं 20%, वो फाइदा तो है यहाँ पर, sum sale में क्या होता है, आप अपना समस्त factory एक बार में बेच रहो, क्या-क्या, building, plant machinery, land, debtors, stock, liabilities भी साथ साथ में बेच रहो, मतलब एक तरह से आपकी factory तो बन पड़ी है, पर similar business को दूसरा व्यापादी करता है, उस कैसे महनत बताओं वाली को, number one, सबसे पहल तो यह indexation का फाइदा आपको नहीं मिलेगा, number two, capital gains is equal to FVC minus koa, I koa तो मैं लिख भी नहीं सकता, because indexation ही नहीं, जब indexation ही नहीं, तो फिर I koa किस देए, सिर्फ koa लिखेंगे, FVC minus koa, FVC में भी क्यान है, FVC में भी यह नहीं कि slum sale हुआ, तो slum value ले लो, sale value, ना, बोला, एक यह नहीं ने rule पैदा कर दिया, rule number क्या, 11 UAE, rule number याद रहना है, जरूरी नहीं है, हलाकि मैं number बताया था, तरीका UAE मतलब क्या, United Arab Emirates, UAE, पर rule number से कोई आनी जाए नहीं, simple गनित समझो, गनित क्या है, जित्ते में बेचा, सरकार बोलती है, आपके बेचे वी value पे हमको बरोसा नहीं है, हम तो fair market value निकालेंगे, तो sale value, fair market value, whichever is higher, that will be your FBC, तो सरकार को हमारे FBC पे बरोसा नहीं है, दूसरा, यहाँ cost निकालना और भी cut-in है, यहाँ cost निकालना, और भी cut-in है, सर, cost निकालना यहाँ पे cut-in क्यों है, क्योंकि एक asset बेच रहे हो, कि पूरा package बेच रहे हो, सर, पूरा package बेच रहे हो, उस package में assets भी है, some of them are depreciable assets, some of them are non-depreciable assets, and उस package में सर, यह भी liabilities भी है, तो फिर, तो कोवा कैसे निकलेगा, इन्होंने बोला, कोवा equal to, बोला, कोवा equal to, नेट वर्थ, कोवा equal to, नेट वर्थ, नेट वर्थ कैसे निकलेगा, बीवी, बीवी मतलब, book value, book value of asset, minus book value of liabilities, book value को मतलब, आप assets और liabilities को अपने balance sheet पे, जिस value पे दिखाते हो भई, अब book value को लेके आपको 5 special घ्यान हैं, जो याद रखने पढ़ेंगे, वो में बता रहा हूँ, बात करें, ठीक है, कोवा equal to net worth, net worth equal to, book value, book value मतलब, book value of asset, minus book value of liabilities, अब ध्यान से सुनना हो, इसको लेके कुछ खास बात हैं, number one, अगर depreciable assets है, अगर क्या है, depreciable assets, तब उसका कुछ block का WDV होगा, बोला, take that, great, second, हमारे पास कुछ non depreciable assets है, जैसे land, तो land का तो block भी नहीं है, WDV भी नहीं है, तो land का बोलता है, जो भी आप book value लिखते हो ना, balance sheet पे, जिस value पे, cost ही होगा, most probably, बोलो भई लेलो, बहुत बढ़ी है, third, बोला, अगर आप उस business में हो, 35, 80 वाले, 14 business, cold, chain, facility बगएरा, तो उस cases में तो आपके जो भी asset था, आपका 100% induction तो उसे उत मिल गया था, तो उसका तो value काईदे से 0 है, तो उसका 0 लो गया, समझे रहाँ बात को, fourth, self generated goodwill की value, 0, और purchase goodwill की value, जो भी WDV आ रहा है वही, last, अगर आपने किसी भी asset का, क्योंकि आप तो cost को बढ़ा की दिखाना चाहोगे, तो अगर आपने किसी भी asset का upward revaluation किया है, तो ignore the revaluation, ठेक है, अगर आपने assets का revaluation किया है, revaluation reserve दिख रहा है, तो वो minus करना पड़ेगा, गाटाना पड़ेगा, समस्त ग्यान, अगले page में लिखा हुआ है, एक एक बात जो मैंने बताई, वो अगले page में दी भी है, ठेक है, तो स्थम सेल के केस में एक तो आपको indexation नहीं करना है, दूसरा capital gain क्या होता है, FBC minus Kowa, FBC क्या होता है, sale value or fair market value, कोवा क्या होता है, net worth equal to book value, of assetized book value of liability, ignore revaluation. सबों हो clear है, with this, with this, our 13 special cases come to an end, ठेक है, खतम होता है, अब हम next topic move करेंगे, next topic का नाम क्या है, exemptions, number five, क्या topic है है, exemptions, normally, exemption का mother section क्या होता है, 10, section number 10 में बताई भी रहते हैं, कि विभिन ने प्रकार की, यह income है, जो exempt है, जैसे अगरी कल्चर income exempt है, partner को जो share of profit मिल रहा है, वो exempt है, है ना, scholarship का पैसा, एक student को मिल रहा है, exempt है, तमाम तरगें ऐसे बहुत सार exempt income है, section 10 में, वो income based exemption है, और यह क्या है, investment based exemption, मतलब आपने, जो भी asset was set बेचा, उससे जो आपको capital gains हुआ है, वो पैसे से आप कहीं invest कर दोगे, तो हम आपको exemption दे दे देंगे, तो this is not income based exemption, this is investment based exemption, इनका section का range कहा है, 54 something something something, तेखे लो series, 54 something something करके exemption चालो हो गया, और मैं तुम को बता रहा हूँ, यह exemption, the most important topic is chapter का, तुमको लगता होगा, कि बापर इतना सारा special gains पढ़ाया, कहानियां खतम, अरे कुछ खतम नहीं, बल्कि जो तुम capital gains निकालोगे, वो कहलाता है gross capital gains, जब तक उससे exemption नहीं लोगे, तब तक taxable capital gains नहीं निकलेगा, जब हम लोग section 48 का format पढ़ रहे थे, तो वहाँ पे भी हम लोग gross निकाल के रुख गए थे, उसके बाद क्या था, less exemption under section so and so, तो अभी exemptions बहुत important है, मैंने exemptions को याद करने के लिए, एक master summary chart बना रखा है, वहाँ चलेंगे अपने, 18, ठेक हैं, चार sections दिख रहे हैं, actually है पाँच, अंदर में पाँच डाले वे हैं, पाँच बढाऊँगा, और पाँच में से चार ज्यादा important है, जिस पर ये master chart है, और इस चार में भी सबसे important पहले तीन है, ठेक हैं, सबसे important कौन से हैं पहले, तीन, सबसे पहले हैं मेरे सामने section number 54, section 54 को हम लोग कहेंगे बातचीत परपस के लिए, घर, घर, एक्जेम्शन, घर, घर, एक्जेम्शन, ठेक हैं, इसका मतलब है, आपके पास एक घर था, घर का मतलब यहां, यह नहीं कि तुम उसमें रहते हो, घर में इस residential house, आपके पास एक residential property थी, वो आपने बेची, जिससे आपको capital gain हुआ, और अब आपने उस पैसे से एक नया residential property खरीद लिया, तो जो भी नया घर खरीदा है, उसकी कीमत जितनी भी उत्ता आपको exemption मिल जाएगा, इसको उम लोग कहते हैं, total exemption, क्या गहते हैं, total exemption, तो घर बेचा और घर खरीदा, तो नया घर की जो भी कीमत है, वो आपको exemption मिल जाएगी, गुरू मंत्र सब याद रखना भई, गायत्री मंत्र याद याद थी निशुन मिल बताया था, exemption cannot be more than the income, अब मैंने अपना पुराना घर बेचा है, और मुझे capital gains हुआ है, दो कोरोड़ो, नया घर मैंने चार कोरोगा खरीदा है, तो exemption चार कोरोगा की दो कोरोगा, दो कोरोगा, वो दो अबिस थी है, इसके जस नीचे एक और section है, बड़ा important है, 54 F, F से, F से fractional exemption, यहाँ पर आपको संपून exemption नहीं मिलता है, fractional exemption मिलता है, याद रखना असान है की नहीं, F से fractional exemption, ऐसे बोलने से याद रे जाएगा, बनाए थोड़ना याद रेने वाली चीज़े हैं, तो भूलोगे यार, यहाँ पर क्या बेचा, क्या खरीदा, नो डैश घर, इसका मतलब बोलने का मेरा तात पर यह है, कि घर छोड़के आपने कुछ भी और बेचा, रेसिडेंशल हाउस छोड़के आपने, कुछ भी और बेचा, ज्वेलरी बेचा, शेर्स बेचा, रेसिडेंशल प्रोपर्टी बेचा, रेसिडेंशल प्रोपर्टी छोड़के, नो, नो, रेसिडेंशल प्रोपर्टी छोड़के, उसको छोड़के आपने कुछ भी बेचा, और खरीदा क्या, घर, रेसिडेंशल प्रोपर्टी, तो बेचा जो है वो घर नहीं है, पर खरीदा जो है, और फरीदा नहीं है, थो एक्षेमशा पूरा मिलेगा कि इस अप्ररैक्शनला की। और सिरेफ से फ्रैक्शनल घर है, तो इस नहीं है, तो भी épisode not the permits. We will be multiplied with a fraction, so I need to know what is a fraction. कि मुश्यूरा की। वो फ्रैक्शन क्या है LTCG by NC नए घर की जो भी कीमत है LTCG by NC LTCG तुम समझते हैं Long Term Capital Games और NC मतलब Net Consideration Net Consideration का मतलब क्या होता है FVC Minus Expenses for Transfer Net जो Sale Value आया Minus Expenses for Transfer So the Net Consideration यह Fraction यह तक 9 to LTCG by NC तो आपको पूरा Exemption मलेगा कि Fractional Fractional फिर एक सबका बाप प्राइब का बाप कौन है भई 54 EC इस Exemption को याद करने के लिए हम लोग बोलते है LB Bonds क्या बोलते है LB Bonds LB मतलब Land Building बेचा कैसा भी Land Building क्या बेचा आपने Land Building कैसा भी हो सकता है Residential, Commercial कैसा भी Any type of Land Building बेचा बेच के क्या खरीदा Bonds कौन से Bonds खरीदे हैं आपने Government ने देश के Infrastructure के Build करने के लिए Public से पैसा उठाने के लिए कुछ Infrastructure Bonds किये हैं आपने वो खरीदे हैं तो आपका पैसा सीदा देश का Infrastructure Build कर रहा है उन Bonds में चार नाम है उनको याद करने के लिए हम लोग बोलेंगे Hyper H से Highways का Bond है National Highways Y से कुछ नहीं है P से Power Bجली E से Electrification Bجली ठेक है R से रेल गाड़ी तो चार तरके Bonds है ये चारो Bonds किसने इशू किये हैं सरकार ने इसमें अगर आप निवेश करोगे तो वो पैसा सीदा देश के Infrastructure में जाएगा Marketing भी जरूरी होती है ठेक है जैसे तुम लोग अब देखो रेलवेज में वंदे भारत बोलके नहीं है ट्रेन आया कि नहीं है बहुत बड़ा कोई gap नहीं है उसके में हम लोग सुनते हैं कि वंदे भारत 160 के स्पीड पे इतना ट्रेन के लिए 160 का स्पीड बगएर कोई बड़ी बात नहीं है बहुत वो ट्रेन है उसका डेडिकेटड पटरी है नौर्मल अगर आप हाईवे पे गारी दे चाओ तो गारी हैं 120 में चलती है अगर गारी खाली होता हो तो वो तो ट्रेन है बहुत उसका अपना डेडिकेटड पाथ है ट्रेन के सामने थोड़ना तुम सोचो, जितना भी पैसा तुम इन बॉंड्स में डालोगे, वो अलिटमिली देश के विकास में जा रहा है कि ने इंफ्रास्रक्टर सेक्टर में, तो आपने कोई भी LB बेच आओ, कैसा भी LB, उसको बेच कर बॉंड्स खरीदा है, तो आपको exemption मिलेगा, पर यहाँ पर एक सीमा है, पचास लाग, इस से जादा नहीं, तो यहाँ पर exemption आपको कितना मिलेगा, पचास लाग, छे मैने के अंदर पैसा डालना पड़ेगा, मतब बेचने के बाद जो लैंड बिल्डिंग बेचा, उससे जो पैसा आया, कितना, छे मैने के अंदर, उपर में टाइम ल लिमिट होता है, वन, टू, थ्री, ठीक है, जिसमें तीन साल तक भी कंस्ट्रेट कर सकते हो, उसमें भी वही है, नोघर में भी वही है, तीन साल, पर यहाँ पर कहा है टाइम लिमिट, छे मैने, मतब जिदिन बेचा हूँ, वहां से चे मैने के अंदर, आपको बांस में पै अपने घर बेचा, घर बेच के आपने नया घर भी खरीदा और बांस में पैसे भी डाल दिये, तो घर बेच के घर खरीदा, घर घर गर अउम्चा ओर 009 dark-4, exemption दो-दो section मिल जागा 54 plus 54 EC पर total exemption मिला के capital के ज़्यादा तो नहीं हो सकता इसको हम 54 F से भी तो कम mine कर सकते हैं हमारे पास एक commercial property हमने commercial property बेचा commercial property तो 54 में नहीं आएगा पर commercial property 54 F में आएगा no घर commercial property बेच के हमने घर खरीदा तो commercial property बेच के घर खरीदा, commercial property बेच के bonds में पैसा भी लगा दिया, तो commercial property बेच कर, अगर घर में पैसा लगाओ कि 54 एफ और bonds खरीद होगे तो 54, easy, तो it can be combined with this and this combo exemption, तो यह इसका सबसे बड़ा beautiful बात है, ठेक है, पर यहाँ exemption कितने मिलेगी, maximum, और कितने मैंने में खरीदना पड़ेगा, बाकी सब में वो एक, दो, तीन, याद रह जाता है, एक और है, जो मुझे उतना कोई खास महसूस होता नहीं है, पर ठीक है, मैं बता देता हूँ तुम लोगो, तुम लिखना चाहो है, लिखो वरना ना लिखो, मैं नीचे भी लिखा सकता हूँ, 54B, खेत, खेत, खेत बेचा, खेत खरीदा, और एक भी है, फैक्टरी, फैक्टरी बेची, फैक्टरी खरीदी, फैक्टरी बेची नहीं, फैक्टरी सरकार ने छीन ली, और फिर वो एक और फैक्टरी खरीदी तुमने उससे तो वो सब उतने काम किये नहीं है उपर का तीन सबसे हिट लिस्ट में आता है format कैसा होगा FVC, minus, expenses, index cost, index cost gross capital gain, less exemption, taxable capital gain यह format है यह हमारे सामने master summary याद करने के लिए यह master summary है कि यह sections है चार, कौन से type के assessi को मिलेगा individual, hf, hf, all assessi इस तरह से क्या बेचा, क्या खरीदा कौन सा gain से मिलेगा, LTCG में की STCG में maximum इसमें से LTCG है यह STCG भी यह नीचे वाला खेत वाला, ठेके, वहना maximum तो LTCG है, ओके न कब तक आपको नया asset खरीदना है, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, छे मेना, दो साल exemption कितना मिलेगा, cost of the नया घर और CGDS capital gains deposit scheme में पैसा जमा कर दो before return fund rate तो मिल जाता है न, वही है वो CGDS में पढ़ा हो पैसा कब तक use करना है, तीन साल नया घर जो खरीदना कब तक पाल के रखना है तीन साल वना reverse हो जाएगा अब अम लोग एक बार थोड़ा सा deep analysis करेंगे, ठेक है थोड़ा साथ वो deep में जाके पढ़ने की जरूबत है because यह exemption महाँ important है, इस पे sums बनते हैं तो यहां सत्रा में deep analysis करके discuss करूँगा section number 54, look at this please यह हमारा assessi है, बीच में खड़ा हुआ this is your assessi, इसने अपना पुराना घर, residential house बेच दिया, ठेक है residential house, हम लोग बातचीत में घर बोल रहे है पर घर और residential house अलग चीज़े होती है घर का मतलब जिसमें में बकायदा रहता हूँ my home section में यह नहीं लिखा कि वो उसमें खुद रहना चाहिए section खाली इतना बोलता है residential house बेचा है तो वो उसमें रह रह रहा था कि नहीं रह रहा था that doesn't matter, are you getting my point वो residential house उसने let out कर रहा था कि बंद पड़ा था, कि वो परिवार के साथ रह रह रहा था उससे कोई फरक नहीं पड़ता हम लोग बातचीत के लिए घर-घर बोल रहे है वरना यह घर exactly नहीं it is what, RH, RH मतलब residential house तो बंदे ने एक residential house बेचा, यह देखो कब बेचा sir, date of transfer 1st November 2022 को बेचा obviously तुम्हारे वाले previous year में तो बेचेगा तुम्हारा previous year क्या है 22, 23, तो उसी में तो बेचेगा तो 1st November 2022 को बेचा अब इसको क्या करना है नियम है कि बेच कर जो भी पैसा आ रहा है ठेक है, उसमें से उसको एक नया घर खरीदना है so he has now purchased or constructed a new residential house अब यहाँ पे तीन time limits है वो चाहे तो transfer के एक साल पहले तक भी खरी सकता है चलेगा, because 99% chance क्या कि एंसान पुराने घर को तब बेचे का, जब उसके हाथ में पहले से एक नया घर हो backup के लिए, ठीक है, ऐसा थो ना पुराना घर बेच के रोड़ पे आएंगे, फिर नया घर ढूंते रहेंगे ऐसा तो नहीं है, तो अगर आप बेचने के date of transfer के एक साल पहले भी नया घर खरीदते हो तो चलेगा, अगर आप बेचने के बाद दो साल के अंदर खरीदते हो तो भी चलेगा, या फिर बेचने के बाद आप तीन साल के अंदर construction करा लेते हो, तो भी चलेगा तो इसको याद करने के लिए लोगो बोलते है 1, 2, 3, ठीक है एक साल पहले या दो साल बाद purchase कर लो और तीन साल में construct करा लो तीन में से कोई भी एक चीज़ चलेगा ठीक है, अब आप सोचो कि ये लोग खुद आपको दो साल और तीन साल का मौका दे रहे है कि बेचने के बाद दो साल में आप खरी लीजिए तीन साल में बनवा लीजिए तो ये तो time available है मेरे हाथ में परन्तु मुझे तो 22-30 का return भी जमा करना है 31 July 2023 तो return जब जमा करूँगा तो फिर exemption लूँगा कैसे क्योंकि बनाने के लिए तो आपने वो को 2-3 साल का time दे दिया तो अनौन नहीं बना कोई बात नहीं return filing date के पहले तक अगर आप एक CGDS account होता है capital gains deposit scheme account यह भारस तरकार का चालू किया हुआ है आपको जितना भी exemption लेना है आप जैसे मुझे सबोज LTCG हुआ है दो कोड़ उपया का और मैं दो कोड़ का exemption चाहता हूँ क्योंकि मेरा नया गर तो और भी महंगई आएगा सबोस मुझे LTCG कितना हुआ है दो कोड़ उपय का हुआ है और मैं exemption चाहता हूँ फुल दो कोड़ क्योंकि नया कर तो सबहेंगा यह एगा तो सीडिसी बात है दो कोड़ पया लो और CGDS account में डाल दो कब तक डाल दो सर on or before return filing date which is for your level intermediate level you always remember 31 July जिनका tax reward होता है उनका 31 October होता है वैसे सोचके हूँ ठेक है Are you clear on this? ठेक है CGDS में डाल दो अब चलेगा अब यहाँ पर न main main बातें तो सारी हो गई मैं एक दो बातें और खास सबको बता देना चाहता हूँ सुना ध्यान से there is मैंने ना याद कराने के लिए दो नए नाम दिये हैं एक है Direct Reversal और दूसरा में नाम दिया है Indirect Reversal यह क्या होता है समझो बात को जैसे आपको यह exemption इसलिए तो मिल रहा है कि आप नया घर बना लोगी इक अच्छर्ट कर लोगे मान लीजिए कि आपने रिटर्न फाइलिंग डेट के पहले तो दो कोड़ पया CGDS में डाल दिया था और आपने दो कोड़ पया exemption भी अंडर सेक्शन रिवाड ले लिया था लेकिन नाही फिर बाद में आपने दो साल में घर परचेस किया और नाही तीन साल में construct किया तीन साल भी दो गए तब फिर सरकार बोलती किया यह तो cheating किया तुमने मारे साथ तुमने CGDS में दो कोड़ बड़ डाल के exemption भी ले लिया और ना तो घर खरीदा ना पर construct किया तो CGDS में पैसा डालने के बाद जो वो time limit भी जाती तीन साल वाली और आप purchase construct नहीं करते हो then that amount becomes taxable then that amount becomes taxable सीली सीली बात है आपने जो भी exemption एंजॉय किया है हम उस exemption को reverse कर देंगे आपने जो भी exemption एंजॉय किया हम उस exemption को reverse कर देंगे पर सर्रिवर्स करने के दो स्टाइल होते एक होता है direct reversal direct reversal is very simple नाम सी direct है direct reversal का मतलब है CGDS में तीन साल भी गए पैसा पड़ा होगा है कुछ नहीं किया तुमने तो अब जितने का exemption लिया था कितने का exemption लिया था दो कोड़ तो वो दो कोड़ों will become the deemed capital gains will become the deemed capital gains in the third year वो तीसरे घर में जब CGDS भी ख़दम हो जाएगा एकस्पाय हो जाएगा तब वो उस साल का क्या बन जागा deemed capital gains are you okay with this? सीधा ही तो direct reversal is में तो कोई दिमाग है नहीं कोई मैनत है नहीं next एक और किस्सा है कि भई आपने जो ये नया घर खरीदा है आपको ये तीन साल तक रखना पड़ेगा जबी भी आपने खरीदा है वहाँ से तीन साल date of transfer से तीन साल नहीं जबी भी आपने नया घर खरीदा है date of purchase वहाँ से आपको तीन साल रखना पड़ेगा अगर आपने नया घर को तीन साल के पहले ही बेचा तो क्या होगा, exemption reverse करेंगे पर यहाँ पर style है indirect reversal का कैसे, जब आप नए घर को बेचोगे तो नए घर भी तो बेचोगे तो it's a capital asset, उसको बेचोगे तो capital gain फिर से compute करोगे कैसे करोगे, FVC minus cost of acquisition तो वो जो cost of acquisition minus करोगे ना, उसमें इस घर का, नए घर का जो cost है, और जो exemption पहले लिया था वो minus कर देना, मतलब मालनो नए घर की कीमद है 3 kod, ठीक है तो जब इसका capital gains calculate करोगे नए घर को बेचने वाला capital gains पराने घर का नहीं, नए घर को बेचने वाला capital gains calculate करोगे, तो करोगे FVC जो भी है 5 kod, minus cost suppose cost इस घर का 3 kod है लेकिन आपने तो 2 kod का exemption ले लिया था तो 3 minus 2, एक ही करोड का cost less होगा यानि ultimately नए घर को बेचने पर capital gains 2 kod से बढ़ जाएगा indirectly ये कहलाता है indirect reversal ठीक है, अब देखो बात ऐसी है, कि reversal, direct और indirect का एक logic है पर वो logic हर जगा apply नहीं करता है वो logic fail करता है एक जगा ऐसा भी तुमको मैं अंदर पढ़ाऊँगा जब आप नए घर को बेच रहे हो नए asset को बेच रहे हो पर उसमें सरकार बोल रही, indirect नि direct reversal कर लो तो यानि कि तुम ये नहीं मान के चल सकते कि जबी भी नए वाला capital asset बेचेंगे तो हमेशा indirect reversal ये होगा कि नए वाले asset को बेचने का जो capital करेंगे उसकी cost से exemption less कर देंगे that's indirect reversal ये हर बार होगा ऐसा जरूरी नहीं है अलग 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 ज्यान है तो अपने को याद रखना पढ़ेगा मैं लिखा दोओंगा don't worry about that ये आगे 54 का detail में important बात है section 54 किसको मिलेगा individual HF को क्योंकि घर तो individual HF कही होता है third consequence मिलेगा capital gains long term or short term long term क्या बेचा है पुराना घर क्या खरीदा है नया घर भारत में पुराना घर कहीं भी बेचा उसे फरखने परता नया घर कहाँ खरीदा है भारत में exemption कितना मिलेगा cost of the new house or the amount deposited in CGDS ठेक है 7 number अगर आप मालनो 2-3 साल में आराम से घर खरीदना चाहते है तो कोई बात भी return file date के पहले आप पैसा CGDS में जमा कर दो तो आपको exemption मिल जाएगा ये temporary ये temporary तो नहीं ये भी नया है ये क्या है कि अगर मालनी चाहिए आपकी gross LTCG दो कोड़ के अंदर है gross LTCG दो कोड़ के अंदर है तब उस case में एक नया घर की बदले अगर आपने दो नया घर भी लिया है तो आपको exemption मिल जाएगा पर मैं बार बार सुर्ण को बोलता हूँ सुर्ण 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 ता है ओहो जाएग्जिम्शन चाहिए जो भी गनित लगा लो गायत्री मंतर क्या है भई exemption cannot be more than the income दो नए घर का मिल जाएगा तो ये थोड़न है कि exemption डिड़ कोड़ सुपर होगी नहीं सकता सिंबल सी बात है ये exemption once in the lifetime है आप अपने lifetime में बार बार exemption ले नहीं सकते है obviously नहीं ले सकते है कौन बैट के shopping कर रहेगा घर खरीद रहा है लाइफ में एक ही बार खरीद लोग उसे में तो मतब नहाल हो गया ठीक है उसके beyond जर्वत पड़ेगी नहीं उसके बाद तो तुमारे आने वाली जनरेशन ने वो खरीदा भीची करेगी घर का मतलब बातचीत में बोल रहे है otherwise it just means residential house whether you use it for your own family या तुम अपने किसी रिस्किदार को दे दो या लेट आउट कर दो या वेकेंड उसे को फरक नहीं पड़ता कब तक आपको नया घर खरी लेना चाहिए एक दो तीन ठीक है वो टाइम लिमिट है फिर ग्यारा नंबर आपने CGDS में पैसा डाला था है ना CGDS पैसा डाला था इसलिए कि भई मैं नया घर परचेस कर लूँगा चाहिए परचेस की टाइम लिमिट दो साल होती है कंस्टर्ट की तीन साल होती है तो जादा कों सा है तीन साल कहा से तीन साल फॉम दे डेट ओफ ट्रांसफर तीन साल from the date of transfer वहां से आपको नया करक्षट करना चाहिए तो तीन साल from the date of transfer भी दिया आपने नया करक्षट भी नहीं किया और CGDs में पैसा ऐसी पड़ा हुआ है तो वो तो गलत बात हो गया ना तीन साल भी दिया तो फिर अब क्या होगा जो भी पैसा पड़ा है direct reversal क्या होगा direct reversal का मतलब है the exempted amount will become the deemed LTCG of the at the end of the three years at the end of three years वो बन जागा deemed LTCG of that year जैसे PGV में deemed PGV नहीं होता है deemed income बसे यहां पी deemed income हो जाएगा direct reversal easy है और मैं आपको बता दूँ maximum जगा direct reversal ही आएगा अच्छा वो जो नया घर है वो आपको रखना पड़ेगा कब तक? तीन साल from date of transfer नहीं तीन साल from date of purchase of the नया घर नया घर जबी भी आपने purchase अच्छा किया वहाँ से तीन साल तक आपको रखना पड़ेगा नहीं रखोगे तो अगर बेच दिये तो new capital gains निकलेगा उसमें उस नए घर का जब cost minus होगा तो cost will be reduced by the exemption amount तो cost कम हो जगा तो capital gains बढ़ जाएगा एक ही तो बात होई इससे हम कहते हैं यह मैं इतनी मेहनत कर की क्यों बोल रहा हूँ because मैं इसमें बहुत तकलीफ पाया था as a student मेरे को यह सब छोड़ी छोड़ी बात लिए जो होती थी ना extra मेरे खोपड़ी में जाती ही नहीं थी तो इसलिए मैंने उसको याद कराने के लिए एक नाम दे दिया indirect reversal और उपर वाले हो क्या दिया तो इससे तुम्हारे लिए सोचना बहुत ही आसान हो जाता है बहुत आसान हो जाता है ठीक है तुम thinking में तुमा टाइम वेस्ट नहीं होगा अभी क्या होगा मैं जब अभी तुम आने 54 दिखाया तुम लोगो यह तुम आरफ होन है तो 54 को तुम आने धीरे धीरे पूरा सारा बोल दिया आगे वाले जब सेक्शन सेंगी तुम्हा फटा फट जाऊंगा तो वहां में सीधा लिखाऊंगा direct reversal, indirect तुमको click कर जाएगा direct reversal मतलब वो जितना भी exemption था वो deemed income बन जाएगा उस समय एकदम end में और indirect reversal का मतलब है नए asset को बेचोगे तो उसके cost से वो exemption minus कर देंगे तो उसका capital gains नए वाले पर capital gains बढ़ जाएगा बात एक ही हुआ ना that's called indirect reversal ठीक है clear रेकी नहीं है आगे बढ़ड़े है यह क्या है 54F 54F का नाम क्या था no घर exemption no मतलब residential house छोड़ के आपने कुछ और बेचा है आपने residential house ने कुछ और बेचा है क्या बेचा है commercial house बेचा है कुछ भी बेचा है बगवान जाने क्या बेचा है jewelry बेचा है ठीक है पर बेच के आपने finally क्या किया नया घर खरीद लिया तो यहां मोटा मोटी same जयान है भई खरीदने की time limit है एक साल, दो साल, तीन साल जब तक खरीद होगी नहीं तक पैसा तुम return fund date के बड़े CGDs में पैसा जमा कर दो and all that ठीक है नया घर तीन साल तक पाल के रखना पड़ेगा CGDs का पैसा तीन साल तक रुष कर पाल all that is same the most important part is fractional exemption and what is that fraction what is that fraction here you will not get full exemption here you will get fractional exemption यह student भूलता है इसलिए तो नाम याद करने के लिए बोला 54FF से fractional exemption तुम देखो मेरी किताबों में लिखा होगा proportional exemption पर फिर में को बाद में क्लिक किया कि इससे बैटते रे fraction बोल दो student को fraction जाता समझ में आता है F से fractional exemption और fraction क्या है LTCGYNC तो यहाँ पूरा exemption नहीं मिलेगा जो भी नया घर खरीदोगे या CGडिस में पैसा डालोगे into suppose cost of the new house और CGडिस में पैसा तुमने दो कोड उपे डाला तो exemption के नहीं मिलेगा दो कोड into LTCG by NC तो full exemption नहीं मिलेगा fraction exemption मिलेगा आदी ओक्या बाकी सब सही है main important है यह fraction exemption अब सुनो यहाँ पे इन्होंने extra condition डाल दी कि यह वाला exemption आप तभी ले सकते हो जब आप दो शर्तें पूरी करो दो शर्तें मतलब जब आप jewelry बेच रहे थे यह तो no घर exemption है no मतलब मैं residential house ने कुछ और बेच रहा था तो जब आप कुछ और बेच रहे थे चाहे commercial house बेच रहे थे जब jewelry बेच रहे थे, shares बेच रहे थे तब आपके पास maximum एक ही पुराना घर था उससे ज़्यादा घर आपके पास थे नहीं तब तो यह exemption मिलेगा वरना exemption मिलेगा ही नहीं अगर जिस दिन मैं jewelry बेच रहा हूँ, मेरे पास अगर दो घर हुए तो तब आप 54F का exemption claim करी नहीं सकते है है ना तब आप 54F का exemption claim करी नहीं सकते है ओके next, एक और condition है, maximum one नया घर यह exemption बोलता है कि बेच कर आपने एक नया घर खरीदा है jewelry बेच कर आपने एक नया घर खरीदा है अगर एक से ज़्यादा नया घर खरीद लिया future में कभी भी, ठीक है तो फिर exemption reverse हो जाएगा पढ़ो जरा इव द यहां पे नया घर खरीदने के time limit क्या होती है एक साल, दो साल, तीन साल, मतब एक साल पहले या दो साल बाद में तीन साल construct अब अगर आपने date of transfer से तीन साल के अंदर फिर से और एक घर खरीद लिया purchases another house एक नया घर तो खरीदा ही है exemption के लिए एक और नया घर खरीद लिया दो साल के अंदर या तीन साल of construction के अंदर तो जो exemption मिला था ना वो हम reverse कर देंगे कौन सा reversal एक good news है यहाँ पढ़ना reversal के तीन केस आएंगे और तीनों में एक ही जवाब है direct reversal तो आप एक नया घर खरीदो अगर दो खरीद लियेगे extra तो reversal हो जाएगा ठीक है वैसे CGDS में पढ़ा हो पैसा आपको कब तक use करना है 3 years from the rate of transfer नहीं तो क्या होगा direct reversal यहाँ और एक नया नाम लिख लो आज fractional reversal CGDS में जब पैसा डाले थे तुम तो तुमको fractional exemption मिला था तो reversal भी fractional होगा main book में जाके भी लिख लेना ठीक है main book में भी जाके लिख लेना कि यहाँ पर direct reversal के नीचे fraction reversal clear रही है अच्छा नया घर आपको कब तक रखना पड़ेगा 3 years from the rate of purchase construction नहीं तो क्या हो जाएगा reversal इस बार देखो इस बार देखो 54 में क्या था indirect reversal इस बार क्या है तो फिर logic का बो हो गया ना मतलब logic खराब हो गया मतलब हर जगा logic नहीं चलता है logic बोल लिए सुन लिए बहुत अच्छा लगा logic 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 पर कानून बनाने वारों ने logic की बैन बजा दी है ठेक है हर जगा logic work नहीं करता तो यहाँ पर reversal के कितने cases है तीन और तीनों direct है खाली खास बात या दखना CGDS वाले case में करते रहते है नाम में ना जादू होता है कोई भी concept को तुम्हें एक नाम दे दो अमेरिका में यही तो हता है अमेरिका में हर चीज़ को वोग नाम देते है इंडिया में वह नहीं देते है हमारी भाशा बहुत limited है मैं देको सब को बलेंगे ये तो हिंदी की बुराई कर रहा है, अरे बात हिंदी इंग्लिश की नहीं है, अगर कोई भाषा ज्यादा समरिद्ध है, ज्यादा एक्स्प्रेसिव है, सारे research, discovery उसमें हो रहे हैं, तो क्या करें, उसको follow करना ही पड़ेगा, and that is English, ठेक है, तो medical science उठा लो, engineering science उठा लो, सा सारे terms उसी में पैदा हो रहे हैं, एक doctor आपको क्या लगता है, surgery कर रहा है, हिंदी में बात करना चालू करेगा, क्या बोलेगा वह उजारों को जो आ रखे हुए, ये तो impossible बात है, सारा discovery stream हो रहा है, वैसे financial markets, stock markets, सबसे अधा, मतलब भेंकर developed का है, वहाँ है, जो यहाँ तो नाम से लोगों के लिए बात करना easy हो जाता है, यही तो फरक है, आज की भाशा में और 500 साल पहले जो लोग थे उनकी भाशा में फरक है, उनका vocabulary कम था, हमारा vocabulary बहुत जाद है, vocabulary का मतलब तर stock of words, सबस्थ उस जमाने के लोगों, लोग 10,000 words जानते थे, तो आज की जमान जाता है, अब तुम को इतना सोचना नहीं पड़ेगा, तुम किताब में को डिरेक्ट रिवर्सल है, ओ ठीक है मालूम है, एक सिकन में हो जाएगा, फिर यहाँ पे तुम नाम दे तो लाल रंग में क्या, फ्रैक्शनल रिवर्सल, अच्छा, खली, इसमें फ्रैक्शनल बा रही है, और कुछ नहीं, नेक्स, 54 EC, यह तो बहुत ही अच्छा है सर, यह तो कॉम्बो वाला है ना, इसको आप 54 या 54 F के साथ मिक्स कर सकते हो, नहीं तो अलग से भी यूस कर सकते हो, यह एक्शनल क्या है, LB, लैन बिल्डिंग और बॉंड्स, बॉंड्स कौन से वाले, ह पर्सिबल है, सब्स, मान लो कि मैंने मार्च महने में लैंड बिल्डिंग बेचा है, कब बेचा है मैंने, उतना भी क्यों, सोचो मैंने 31 मार्च 2023 को लैंड बिल्डिंग बेचा है, अब यह तो बोला कि 6 मैने में इन्वर्श कर दो, तो 6 मैने का मतलब तो 30 September होता है, जबकि return filing आजाए 13 July को तो जमेला नहीं हो गया क्या तो ये कानून बनाने वालों से गलती हुई इन्हें ने बोलना चाहिए था 6 months from the rate of transfer or return filing date whichever is earlier तो वो अपने समझ लेंगे पर follow वही करना exam में don't worry वो data ऐसा देगा निकि तुम फज़ जाओ वो data ऐसा देगा कि आराम से देखोगे वो return filing के पहले ही आ रहा है ठेक है वो लोग January या उसके पहले ही बिखवाएंगे ताकि 31 July के अंदर ही आपको करना पड़ जाए तो वो लोग controversy में हाथ देंगे नहीं पर मैं बता रहा हूँ कि तुम्हारा doubt हो सकता है इसके ऐसा संभव है तो आपको करना तो return filing के पहले ही चाहिए ना वरना फिर आप exemption ले होगे कैसे तो नियम क्या है 6 मैने के अंदर इसके जो sums आते हैं उसमें be very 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 careful चेक करना कि क्या होगा वो लोग तुमको चेक करने के लिए क्या करेंगे सबोस एपरिल 2022 में कोई asset बेचेंगे और land building बेचेंगे और January 2023 में तुमसे ये bonds खरीदवाएंगे तो सब 6 मेना तो पार हो गया ना अगर आप April 2022 में land building बेच रहे हो ता आपको तो 6 मेने के अंदर यानि की October के अंदर आपको October 2022 तक आपको खरीद लेना चाहिए bonds तो हमेशा चेक करना कि bonds जब खरीद रहे हो न वो date of transfer से 6 मेने के अंदर रहे की नहीं है, sums में इस पे बहुत ग्यान होता है और एक चीज है, bonds में maximum exemption कितना है 50 लाग पूरा मतल लेना, सबोस 90 लाग का bond में डाले है तो exemption तो आपको सर, 50 सी मिलेगा ये bonds आपको कितने साल तक रखने पड़ेंगे वरना क्या हो जाएगा सर तुम जस्ट इमाजिन करो मेरे सामने सामने मेराथान में हम लोग compact hook के अंदर ये पूरा marking marking कर रहे है अब यही जब तुमको revise करना होगा कितना fast होगा, एक एक ची लिखा हुआ है इंफेर जो जो important बाते मैंने main किताब में लिखाई है तुम लोग को वो भी उठा के यह डाल दी तो तुमको तो compare भी नहीं करना पड़ेगा I have done that for you, मैं बटके ही करता हूँ before every marathon class, I like compare my compact book with my main book और मैंने main book में जो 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 तुम लोग को लिखाया है बहुत कुछ लिखाया है ना लग जिगा, तो तो जो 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 काम का उठाकर में डाल देता हूँ तो उस्ती है तो तुमको तुरंद दिख जाएगा ही पर एक सिर्स्यान में पर रिभाईस हो जाएगा next 54D अब उतना भारी बरकम नहीं है अब वो सिंपल है यह बला तो मुझे पसंद भी नहीं है यह कह सरकार ने आपकी फैक्टरी छीन ली सरकार ने आपकी फैक्टरी छीन ली compulsory acquisition of industrial undertaking अब यहां पर नहीं है मैं कि अगर आप तीन साल के अंदर या आपने एक नया factory set up कर दिया तो आपको exemption मिल जाएगा बस यहीं कहान है थेक हैं तीन साल के अंदर नया फैक्टरी डाल दो exemption कितना होगा वही cost of the new factory या फिर return filing के बएले आप cgds में पैसा जमा कर तो whichever is मतलब जो भी आपका case है वही factory का मतलब जो दो साल से factory purposes के लिए use हो रही थी नए factory को कितने साल तक रख के रखना पड़ेगा तीन साल वरना क्या हो जाएगा फिर से lot क्या आगया नए factory को नए factory आपने डाला और आपने exemption ले लिया तो नए factory को कितने साल रख को है कम से गाओं तीन साल वरना क्या होगा indirect reversal done next ये कहलाता है खेत खेत exemption ठीक है आपने अरबन खेत बेचा है क्योंकि रूरल खेत को बेचने पर तो ऐसे भी capital gains होता नहीं है तो आपने अरबन खेत बेचा है और बदले में आपने अरबन या फिर rural खेत खरीद लिया है खेत means जो लास्ट दो साल से agricultural purposes के लिए यूज़ हो रहा था चाहे आप यूज़ कर रहे थे चाहे आपके पहले वाला farmer यूज़ कर रहा था जो भी हम बोले है खेत का मतबा समझे लो खेत का मतब क्या है जो लास्ट दो साल से खेती में यूज़ हो रहा है चाहे आप यूज़ करो चाहे आपके पहले वाला यूज़ कर रहा है उसे फरक नहीं पढ़ता ठेक है clear है खेत कितने साल में खरीदना है तीन साल toe मैं ग्यात करने का trick बताना चाहता हूं जो वहां पर भी नहीं बताया था मने बात को समझो इनकी आदत क्या है नया घर कब तक आजाना ऐचाहिए एक-दो-तीन शोड़ दो चाहँ यह थीन साल में परचेस यह तीन साल है construct खेत construct करने की चीज़ है परचेस करने की चीज़ है और परचेस का लिमिट दो साल होता है कि तीन साल होता है दो साल इसलिए दो साल अब उपर देखो factory तो नया परचेस भी हो सकता है या construct भी इसलिए तीन साल लेकिन खेत पर आप नहीं कर सकते हैं एक नया खेत करेंगे खेत पहले से आप उसको कंस्टक नहीं कर सकते हो जाके इसलिए यहां टाइम लिमिट तीन साल नहीं है टाइम लिमिट दो साल है ओके अब एक्जेम्शन कितने हैं कि मैं लगा हुई कोई नया खेत या फिर सीजीडिस में पैसा डाला हो ओके हैं कि पैसा दो साल के अंदर यूज कर ले न वरना क्या होगा डैरेक्ट रिवार्सर नया खेत आपको कब तक रखना पड़ेगा तीन साल तक वरना क्या होगा इंडरेक्ट रिवार्सर ओके अब क्या है कि मैंने पांचों एक बार याद दिला दियो तो मैं तुम्हारी लाइफ को थोड़ा असान करना चाहता हूँ मेरे बात को गोड़ से सुनना एक बड़ चेक करो 54B में नया खेत अगर मैंने तीन साल तक नहीं रखा तो कौन सा रिवर्सर होगा इंडरेक्ट 54D में नई फैक्टरी को अगर मैंने तीन साल तक नहीं रखा तो कौन सा रिवर्सर होगा इंडरेक्ट यह तो बांड्स है बांड्स मैंसा नहीं ठीक है और घरगर एक्जिम्शन में भी अगर मैंने नए घरगर को तीन साल तक नहीं रखा तो क्या होगा इंडरेक्ट केवल एक ही ऐसा case था जहां और तर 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 शाभ डिर्धिक्ट रिवर्सल था, वह था F Fractional Eximption Fractional Eximption वाले case में नए घर को बेच वह तो क्या होगा? Direct Reversal, बाकी सब जगा तो Indirect Reversal ही है ठीक है और बॉंस के इसमें तो पांस साल वाला बॉंस में पचास तक एक्जिम्शन है तो उसमें तो डिरेक्ट रिवर्सली बनता है खतम होते हैं एक्जिम्शन अब आगे ने टॉपिक में क्या नाम है रेट्स सरल है इदम आराम से याद होगा रेट्स यह रेट्स के बगल में सेक्शन नमबर देख रहे हो 111A 112A यह सब सेक्शन किसके इंकम टैक्स एक्ट के मतलब क्यापिल इसका जो टैक्स रेट है वो साक्षात इंकम टैक्स के अंदर ही लिखा हुआ है बजेट में लिखा हुआ नहीं है तो इसको बोलते है स्पेशल टैक्स रेट क्या बोलते हैं स्पेशल टैक्स रेट्स वो होते हैं जो इंकम टैक्स एक्ट के अंदर ही लिखे वे होते हैं किसी स्पेशल इंकम पर यह बजट में नहीं आते हैं बजट में आते हैं नॉर्मल टैक्स रेट्स और इंकम टैक्स एक्ट के अंदर ही जो रेट लिखा ह है यह दोनों shares and securities के उपर है जिनका rate normal से भी आधा हो जाता है ठेक है अब इदर देखो उल्टा पढ़ेंगे इसमें capital gains का tax rate कितना होता है sir long term का होता है 20% और short term का होता है 30% ठेक है न कोई दक्कत या कोई बात LTCG में आपको दो फाइदे है पहला फाइदा यह rate of tax कम है 20% और दूसरा फाइदा आपको indexation का benefit भी मिलता है तो जो बात हमने शुरू में बोली थी ना marathon में बाइ लॉंग ट्रम होने से दो फाइदा है एक तो indexation का फाइदा और दूसरा rate भी तो कम है correct इन सब securities को जब आप बेचोगे वो क्या है वो जानने की जरुवत नहीं तुरंट पता चलेगा थोड़े दर में तो वहाँ पर भी tax rate नॉर्मल ही है जो उप नीचे लिखा वही same डिट्र लिखा वह को चेंज है क्या 20% indexation और उधर लिखा normal rate अब खास है ये इसको समझाने के लिए मुझे थोड़ा इतिहास बताना पड़ेगा क्योंकि इसके बाद अगली topic shares and securities है you turn the page topic number 7 heading के है देखो special provisions for shares and security तब यहाँ पर थोड़ा सा रुक के हम लोगो कहानी discuss करना पड़ेगा अब जो मैं discuss करने जा रहा हूँ मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि यही अब आगे continue होने वाला है ठीक है let me show it to you topic number 6 क्या है असान है मैं याद करा दूँगा topic number 6 क्या है rates पल्टो topic number 7 क्या है shares and security यह बहुत important चीज़े जो मैं बोलने जा रहा हूँ let me write it down for you you also write right above topic number 7 पर वो जो मैं अभी लिखाऊंगा वो 6 में भी काम आएगा ठीक है लिखना please section number 10 का 38 पर दूपर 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 नचे लिखना है झाल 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 यह समझ जाओगे ना कितना आसान हो जाएगा तुम्हारा काम कहानियां याद करने में बहुत मदद करती हैं जैसे अभी मैंने तुम लोगों को बोला कि नाम वगेरा जो अपने देते हैं जैसे डिरेक्ट रिवर्सल, इंडिरेक्ट रिवर्सल वो याद करने में हेल्प करता है वैसे ही मेरा ये भी अनुभव रहा है कि कहानियां भी याद करने में बहुत हेल्प करती है लॉंग टाइम याद करने में हेल्प करती है ठीक है तब कहानी को सुनो, कहानी is very good I was a student of tax, मतब जो C.A. की पढ़ाई थी मेरी ये बात होगी दोजार आठनों के आस्वास की हमें क्लास में हमारे टीचर ने बोला की स्टॉक मार्केट, स्टॉक मार्केट, लिस्टेड कंपनी का शेर्स तो लिस्टेड शेर्स को जब आप लिवा बिची करते हो तो बेचने पे जो capital gains होगा LTCG और लिस्टेड शेर्स का तो period of holding के एक साल होता है जादे के नहीं है, जुल्म लिस्टेड शेर्स का, लिस्टेड सेक्योरिटीज का long term होने के लिए period of holding कितना चाहिए एक साल में पक जाता है long term तो उन्होंने बोला कि sale of shares पे जो LTCG होता है it is exempted, section number exemption का mother section कौन है तो मैं तो तुमसे 2018 की बात कर रहा हूँ, 2018 की पहले की तो हम लोग पढ़ते थे LTCG on sale of shares is exempted, तो बवाल है सब का मन करता था कि stock market में घुज़े हैं भई क्योंकि यही तो असनी पैसा है आपको income tax ही देना नहीं पढ़ा है GST तो है भी नहीं और income tax भी नहीं है, just imagine that no GST, no income tax इससे बड़ा दुनिया में और क्या चीज़े उनमें, इससे तो पैदा हुए थे पूरा exempt है हम लोग बड़ी बड़ी पाते तो सुनते थे तुमको मालूम है राकेश जुन जुन वाला, उनकी death हो चुकी है पर बहुत, मतलब उनका वो रहा है, नाम रहा है राकेश जुन वाला का नाम सुना ही होगा न, ठेक है तो he was simply a chartered accountant just normal middle class and that person became 35,000 करोड का माली उसने चालू कर दिया Aakasta Airlines समझ रहे हो, stock market से कमाया तो समझ रहे हो, LTCG on sale of shares was exempted कितनी बड़ी बात थी है 2018 में budget में इन्होंने बदल दिया सब कुछ कब बदला 2018 में मोधी सरकार 2014 में आई थी और 2019 में अगले चुनाओ थे लेकिन 2018 में ये बदल गया था ये 2018 में जनवरी में budget आया और इन्होंने बुला यार अब इसको और exempt नहीं करेंगे इस पर थोड़ा तो tax देंगे अब थोड़ा लेंगे मतलब अब आते हैं अगर bump फोड़ दो गए तब तो भोकाल मत जाएगा stock market में मतलब stock market इतम nifty sensex जोड से किरेगा तो इन्होंने बुला don't worry STCG हो या LTCG हो हम tax तो लगाएंगे पर आधा जैसे STCG का normal rate कितना होता है 30% इन पे कितना लगेगा 15% LTCG का normal rate कितना होता है 20% इन पे कितना लगेगा 10% तो आधा कर दिया 20 का आधा 10 30 का आधा 15% बुला कुछ तो देना पड़ेगा बुला और दो फाइदे देंगे अच्छा क्या दोगे बुला अगर आपको LTCG हो रहा है पहले तो LTCG exempt था तो बुला अब LTCG पे आपको 10% tax को देना पड़ेगा लेकिन एक लाख रुपे तक का आपको exemption है मतब सबोस आपको LTCG जितना भी हुआ माइनस वन लाख का exemption फिर उस पे 10% देना है तो इस सेकेंड मेनिफिट आपको एक लाख का फाइदा हो गया सबोस मान लोग कि मेरा LTCG हुआ है साथ जार सभी बोलो ना मै मेरा LTCG 60 जार तो एक लाख के लग दू अंदर नो टैक्स मेरा LTCG हुआ है एक लाख चालीज जार तो एक लाख चालीज जार पर दस पसंद देना है तो इस सेकंड फाइदा है मेरा एक लाख वाला अच्छा तीसरा फाइदा तो बाप है सब का वो क्या बह्ला यहां इंडिकसेशन तो नहीं देंगे मन बैढ़ गया यह तो गल्त बात रहता Là पर बह्ला उससे बड़ा और कुछ देंगे क्या देंगे नो इंडिकसेशन बट ग्रायन फादरेंग एक ग्रायन फादरेंग हुआ तो थोजार एक में पर कोवा माइनस होएगा तो बता कोवा जो है ना यू केंट टेक ओरिजिनल कॉस्ट और फैर मार्केट वैल्यू और तारीक 31 जन्वरी है, मार्च नहीं है 31 जन्वरी 2018, whichever is higher, और तुम लोग सब जानते हो ग्रैंड फादरिंग इंडेक्सेशन से बहुत उपर है ग्रैंड फादरिंग से पुरा कॉस्ट रिक्दम धराम से उपर होता है, सोचो आपके पास 2005 में खरीदेवे शेर्स थे, उनका ओरिजिनल कॉस्ट या फिर फैर मार्केट वैल्यू और निकरते जन्वरी 2018 कोई मुकाबला है कोई मुकाबला ही नहीं है कॉस्ट रिक्दम धराम से उपर जाएगा तो LTC तो ऐसी नीची हो जाएगा तो इन्होंने एक्जेम्शन छिल लिया मानते हैं, पर तीन फाइदे भी तो दिये नमबर वन फाइदा, टैक्स रेट है आधा, 10% on LTC और ST पे दूसरा फाइदा LTC में एक लाग का एग्जेम्शन है, तीसरा फाइदा LTC में इंडेक्सेशन तो नहीं, बट गरायन फादरीन तो है न, ये सारा का सारा ग्यान देखो यहाँ, सेक्शन नमबर 112A हलो इधर बोड पे, 112 किसका होता है नीचे एदर मेरा हाथ है, जाना देखो, 112 किसका LTC तीजी और 112 किसका LTC तीजी हो इसमें क्या-क्या फाइदे हैं सर एक दो तीन तो आप लिस्टेड कंपनियों के शेर्स बेचोगे तो आपको तीन फाइदे हैं एक तो रेट्स आधे हो जाते हैं दूसरा LTC में एकला का एक्जम्शन है तीसरा इंडेक्सेशन नहीं तो क्या होँआ सर उसका बाब दादा है ग्राइन फादरिंगों ने करते जन्वरी 18 विज नाइस ओके और इवन अगर STCC भी है तो उसके लिए ये रेट्स क्या है आधा तीस का आधा पंदरा याद रहेगा कि ने रहेगा कहानी सुन लोते हो लोंग टाइम याद रहता है खाली डेटा रटा मारोगे तो भूल जाओगे अब ये बता दिया तुमको तुमारे लिए ये इजी होगे ये नहीं कि तीस का आधा पंदरा तो तुम डिराइफ करेंगे हाँ पंदरा का लॉजिक क्या है ओके लिस्टेड शेर्स वग्यारे के उपर ना एक कॉंसेप्ट आया था STT का किसका STT Securities Transaction Taxi 2004 में आया था ठेक है 2004 में आया था मतब आविस दी Congress की सरकार रही होगी तब ही आया था अब मुझे ये तो एक्जाटल याद नहीं कि 2004 में कौन थे नहीं याद थे Manmohan Singh सरकार 10 साल तक चली है और 2014 से Modi Government आयी है तो most probably 2004 से लेके 2014 तक Manmohan Singh थे पर Manmohan Singh के जस पहले कौन था मुझे याद नहीं है ठेक है जो भी था अपने हो क्या 2004 में STT का concept आया था Securities Transaction Tax इसके अनुसार Stock Market में जब आप Listed Equity Share ये Equity Oriented Units खरीदो चाए बेचो दोनोई टाइम आपको STT देना पड़ेगा और ये Tax बहुत ही मामूली होता है 0.1% कितना होता है 0.1% ये Sale के टाइम पे भी लगता है और Purchase के टाइम पे भी लगता है बहुत मामूली है ये यार 0.1% ये कब लगता है Listed Equity Share या Equity Oriented Unit पर कई जन लिस्टेट डिवेंचर पे भी बोल रहे है वो गलत है वो नहीं होता है ये पूरा Research करके बता रहा हूँ कई जन को ये पता नहीं है वो बोलते हैं हर Listed Securities के Bicell में STT है नहीं Listed डिवेंचर पे STT नहीं होता Listed Equity Share प होता है तो Section Code कर देना मैंने Source भी लिखके दे दिया Google में जाके टाइप करना Section 98 of STT निकल के आ जाएगा उसमें साफ बोला है Equity Shares ये Budget के थूँ आया था Finance Act 244 के अंदर आया था तो Finance Act 244 में जाके Section 90 टाइप करना डिरेक्टली नहीं मिलेगा तुम Google में राप करना Section 98 of STT तब आ जाएगा तो उसमें बोला है ये Equity Share ये Equity Oriented Unit जो Listed है उनी के उपर है ये Listed Deventure पर नहीं है Listed Preference Share पर नहीं है इसको लेकिए इंटरेनेट में बहुत गलत-गलत फैला हुआ है तो एक खाली Equity वालों पर होता है STT का deduction ले सकते हैं expense की तरह PGP Chapter में Section 36 लेकिन हम जैसे लोग investors लोग हमारे लिए तो capital gains है हमको STT का कोई deduction नहीं मिलेगा ना purchase की ताइम पर ना sale की ताइम पर sale की ताइम पर आप STT माइनस नहीं कर सकते expense की तरह और purchase की ताइम पर STT को cost में आड नहीं कर सकते उपर पढ़ेंगे उपर आजा हो गया सब का अब उपर पढ़ो यह listed equity shares जब आप stock market में बेचते हो तो उस पे STT लग जाता है ठीक है listed equity oriented fund जब आप stock market में बेचते हो तो उस पे STT लग जाता है तो इनके case में LTCG और SDG के tax rates कम हैं 10% 15% 10% 15% case है तीन नंबर वो मैं समझाओंगा उसके लिए इसी compact book में page number 10.6 पे आओ इसी compact book में page number 10.6 पे आओ यह देखो यह diagram देख रहे हो भारत सरकार ने क्या किया है देश की तरक्की के लिए कुछ-कुछ इलाकों को special economic zone गोशित कर दिया है क्या गोशित कर दिया है special economic zone यह 2005 में हुआ था कब हुआ था 2005 2005 में कानून आया था special economic zone act 2005 और इसके rules बने था 2006 में यह special economic zone का फंड़ा पुरा क्लास में बताया हुआ है और फिर भी हलका से याद दिला देता हूँ भारत में बहुत सारे special economic zone है तुमको अगर list देखना है मिल जाएगा तुम Google में जाके टाइप करोगे list of special economic zones in India दो ड़ाई सो शेहरों का नाम निकल के आ जाएगा बंगाल में एक है फालता करके शायद नाम है उसका और भी यह बहुत सारे special economic zone because यहाँ पर maximum export का ही काम होता है क्या होता है एक्सपोर्ट का special economic zone area क्या होता है just imagine such a beautiful thing एक विरान इलाका है या तो गाउं जैसा ये जंगल जैसा एक दम विरान इलाका उस पूरे इलाके को साफ करके वहाँ पूरा एक शेहर बसाया जाएगा और ये बहुत बड़ा infrastructure development है शेहर बनाना है बिल्डिंग नहीं शेहर बनाना है तो ये काम करने के लिए जो builders होते हैं वो मामूली builders नहीं होते हैं उनकों लोग बोलते हैं sales developers normal developer जो होता है building बनाता है sales developer पूरा का पूरा शेहर बनाता है शेहर कैसे बनाओगे पानी की pipeline जानी पड़ेगी पिजली की तार वगएरा सब जानी पड़ेगी टेली communication का टावर वगएरा बनना पड़ेगा road बनना पड़ेगा flyover highway बनना पड़ेगा railway बनना पड़ेगा so many things तब तो infrastructure बनेगा boss है ना तो वहाँ पे वो पूरा construction create करके बनाने का काम किसका होता SS developer का कौन करता है काम अड़ानी करता है मानी भी करता है दोनों करते है दोनों ये SS developer का काम करते है पूरा का पूरा वो साफ करके पूरा शेहर create कर देते है उस शेहर के दो हिस्से होते है एक जहां पे रहने के लिए सुविधाएं रहेंगी जिसे जो होते है न स्कूल, ऑस्पिटल, रेजिदेशल आउसस, क्लब्स, मॉल, लाइक दाट और एक हिस्ता रहेगा फैक्टरी पोर्शन, जहां पे सारा इंडस्ट्री सेट अप होगा, वहां पे एक्सपोर्ट का काम सके, समझ रहो, अब सोचो जो भी लोग वहां रहेंगे, उनके लिए तो आसान है, घर भी है और ओफिस भी है वहीं पे, पूरा इलाका इसलिए, और क्योंकि वह एक्सपोर्ट औरियेंटेड होता है, इसलिए वहां पे टैक्स की जबर्दस रियायते होंगी कि नहीं होंग वर्क करता है कि नहीं, इसलिए गवर्मेंट एक्सपोर्ट को बहुत जादा पुश करता है, ओके एक्सपोर्ट पे इतनी सारी टैक्स रियायतें भी होती है, अब बहुत सारे सैज है, लेकिन आज हम बात करेंगे एक विशेश प्रकार के स्पेश अग्नॉमिक जोन का, जो है एहमदाबाद में लोकेटड जिसका नाम है गिफ्ट सिटी, क्या नाम है? गिफ्ट सिटी एहमदाबाद, गिफ्ट गुझरात इंटरनाशनल फाइनस टेक सेंटर, गिफ्ट सिटी स्पेशल एक्कनामिक जोन के अंदर लोकेटड है और वहाँ पे बहुत सारे इंडिया इंक्स पे इंडिया इंक्स पे इंडिया सेक्ष्टी नहीं लगता है बावजूद उसके उन पे टैक्स रेट कम है दस परसंट पंदरा परसंट अपरो सेक्यॉर्टी स्टाउक्ष्टी इंडिया इंक्स पेड कौन सा स्टाउक इस्टाउक इसे नाम क्या बुला बहुत सारे जो सहित के कार है ना वो भारत को इंडिया इंक बोलते हैं क्यों बोलता रहा हुँ अमेरिका में कम्पनियों के नाम क्या है कि लिमिटेड नहीं लगता हमारे यह लिमिटेड लगता है ना अमेरिका में जो कम्पनियां होती ही, उनके नाम के लास्ट में इंक लगता है, इन सी इनको पे लास्ट में, इंक लगता है, तो वो लो लोग बोलते है, इंडिया इंक, मतलब भारत देश सबसे बड़ा पावरिफुल कॉर्परेट बन रहा है इस पुरे वर्ड में, हमारी ए देमोक्रेसी उनके यहां नहीं है, जहां देखो, बिजनस बड़ा होने के लिए फ्री ट्रेड होना बहुत जरूरी होता है, फ्री ट्रेड का मतलब बंदिशे में डालो व्यापार, फ्रीली मुक्त व्यापार होने दो, let the व्यापारी डिसाइड, let the customer डिसाइड क्या होना चा तो इंडिया कोई लोग बोलते हैं इंडिया इंक, कि इंडिया इंक इस ग्रोईंग, मतलब इंडिया लाइका कॉर्पर्ट इस ग्रोइंग, तो वहीं से यह लोग नाम चुराएं, इंडिया इंक्स, ठेक है, यह Stock Exchange जो आएफे चेंटर में लोकेटेड है, यह स्टी नहीं लगता है, बावजूद उसके tax rates कम है, 10%, 15%, clear है, इन तीन के अलावा कोई भी shares and securities का आप सौदा खर लो, वो नॉर्मली में जाएगा, नीचे, 20%, 30%, ठेक है, rates of tax clear है, next page, topic 7, special provision for shares and securities, सबसे जबर्दस तो अभी तुमको बढ़ाया, ठेक है, देखो जड़ा, लिस्टेड, इदर, बात करें सर, लिस्टेड equity share बगेरा बेचोगे, तो सरकार ने आपको grandfathering बोला, grandfathering से आपका cost भड़ता है ना, good news की bad news, इन्होंने बोला, जो भी आपके shares का original cost था, या फिर 31 January 2018 को जो fair market value था, whichever is higher, वो ले लो, बस एक ही condition है, ऐसा नहीं होना चाहिए, कि 31 January 2018 की जो fair market value है, वो आज के FBC से भी जादा है, वो नहीं होना चाहिए, जो भी fair market value की 31 January 2018 को है, वो आज के FBC से कम होनी चाहिए, वरना तो answer negative आजाएगा loss, और फिर सरकार आपको set off अलाओ करेगी, तो वो नहीं होगा, सरकार बोलेगी, grand fathering करने दे रहे हैं, पर grand fathering की व एक तो हम तुमको grand fathering करा रहे हैं, तुमारा cost बढ़ा रहे हैं, पर इतना भी मत बढ़ा देना, कि वो FBC से उपर चला जाए, और answer negative आजाए, तो इसलिए उन्होंने condition डाल दिया, कि fair market value on 31 January 2018, और full value of consideration, whichever is lower, वो value ले लो, वो और original cost, whichever is higher, एक तो सरकार, सोचो जरा, एक तो सरकार आपको grand fathering करने दे रहे हैं, जिससे आपका cost बढ़ा रहे है, पर इतना भी मत बढ़ा देना, कि FBC से उपर चला जाए, बना तो answer negative आएगा, तो FMV on 31 January 2018, FBC ज्यादा मत लेना, ठीक है, मानलो FBC मेरा 600 रुपया है, और FMV on 31 January 2018, 700 रु ताकि 0 आजाए, capital gain पर minus 100 नहीं हो जाए, वरना तो गलत बात हो जाएगी ना, लॉजिकल एक दम, इस करसे higher lower बुल के याद रखो कि तो मरोगे, higher lower नहीं, common sense बुल के याद रखो, कि एक तो grand fathering करा रहे हैं, पर grand fathering की वज़े से cost इतना मत बढ़ा दो कि वो FBC ज्यादा हो और negative answer आजाए, second, जितना सरकार को listed से प्यार है, उतना ही सरकार को, unlisted से नफरत है, listed का तो cost बढ़ाया था, unlisted का, sale value यह बढ़ा दिया, FBC बढ़ना, good news है की bad news है, terrible news है, आप तुम लोग कुछ याद दिलाता हूँ, इसी marathon में हमने land building की वारे में बढ़ा था कि नहीं, मैं property बेचा हूँ, मैंने property दिखाया, बेचते वे सिर्फ 10 ताक रुपे मैं चबकि property की value कितनी है, 5 करोड, तो यहाँ पे state government खूद की आएग नहीं है, section number 50C, 50, यह उसका भाई है, 50C है, बगल में देखो, वो 50C, यह 50C है, देख रहे हो, यह भी बोल रहा है, कि जब unlisted shares वगेरा को बेचोगे, तो यहाँ तो property नहीं है, shares है, तो SD value तो आएगा नहीं, बदले में क्या आएगा, fair market value, तो आपकी sale value, fair market value से कम नहीं होनी चाहिए, अगर कम है तो हम fair market value ले ले लेंगे, तो इधरोंने सीधा बोला, FVC equal to higher off, sale value और fair market value, ठीक है? तो listed से प्यार और unlisted से नफरत, unlisted में क्या किया? FVC बढ़ा दिया, बोला, sale value कम दिखाओगे तो मानेंगे नहीं, fair market value कम से कम उत्ता तो होना, चाहिए ही चाहिए. जैसे property में SDV, यहाँ पर FMV, वो 50C, यह 50C है, तो हर बार section number याद करने की जरुबत नहीं होती, पर कुछ-कुछ section ऐसे होते हैं जो इंसान को connect करने मदद करते हैं, तो कम से उत्ता तो उपने बोली सकते हैं, और क्या? याद नहीं है कोई बात नहीं है, पर समझने में तो अ bonus share जब बेचोगे, तो कैसे solve करोगे? FBC equal to something, minus cost क्या ठेंगा? लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा बत्तनीजी हो गया, वो बत्तनीजी क्या है? अगर आपको bonus shares 2001 के पहले मिले थे, 2001 के पहले, तो तो तुमको थे, 2001 के पहले का जो समान होता है, उसका guaranteeing हो जाता है, original cost और fair market value on 1 for 2001, whichever is higher, तो अगर bonus share 2001 के पहले मिले हैं, तो original cost की ना 0, और उसका fair market value 2001 में कुछ तो रही होगा, तो वो आएगा, यह इन लोगों से चूप हो गई कानून बनाते वक्त, इसलिए, अगर bonus shares आपको मिले हैं before 1 for 2001, तो उनका cost क्या होगा? fair market value, वरना तो सारी दुनिया जानती है, यह bonus share का cost क्या होता है? nil. ठीक है? आज तुम लोगों को मैंने Capital Games में जो एक नाम दिया, Grandfathering, उससे याद करना असान होता है कि नहीं, जब बोलता हूं तो आक से दिमाग में आता है, क्या हो रहा है? तो यह power होता है names का, तुरंथ, मतब इतना सोचना नहीं पड़ता, it becomes a normal thing for you, हम लोगों के साथ, Indian education में यही problem होता है कि हमारा naming उतना ज़्यादा नहीं है, मैं तुमको मतब थोड़ा, मैंसे तो science की class नहीं है लेकिन तुमनों को बताऊँगा, तुम India के science authors की किताब पढ़ो, ठेक है? और तुम किसी गोरे, मतब जैसे I.T. J.E. की नहीं पर नहीं बहुत सारी books आती थी रेस्निक हालेव अगयरा, जो physics की books है, तुम गोरों की लिख मैं एक्जाम दे दिया था, मेरा All India rank आ चुका था, पर मेरा आर्टिकर्शिप चल रहा था, वह था है ना आर्टिकर्शिप के एक साल पहले एक्जाम दे सकते वैसे, तो मेरा आर्टिकर्शिप खतम नहीं हुआ था, और मैंने part-time cost पढ़ाना चालू कर दिया था, मतलब यह सहयोग की बात ही, CA final का cost पढ़ा रहा था, मैं सीधा कर सीधा, CA final का cost पढ़ा रहा था, तो costing के अंदर भी, तुम Indian authors की किताब पढ़ो, Indian authors की किताब आती है, बहुत सुन्दर किताब आती है, आज भी आती है, अगर तुमको पढ़ना है तो सक्सेना वशिष्ट, ठीक है, उस उसमें CA का, CMA का, CMA, CMA एक होता है, बाहर का कोडस है, जैसे इंडिया में CMA है, बाहर का, लेंडन का है CMA, उसमें CA, CMA, CMA, सब का, पूरा सॉल्ड, पूरा सम सम जाला है, बहुत बढ़ी है सक्सेना उस लिगताब, Indian किताब एक तरफ, और एक तरफ में foreign cost की किताब, foreign cost की क वहाँ जाओ कि वो लोग जिस तरह से बात करते हैं, मतलब समझों बोलने का एक तरीका होता है, नाम हम देखे, तुमको एक एक चीज ऐसा घुसके समझ में आएगा, जो तुमने कभी सोचा भी नहीं था, तुमको लगए है, हाई रा मैं तो कुछ जानता ही नहीं था, foreign cost कि ठीक है, मतलब इतना सुन्दर उसमें समझाया है वाई सारा, उससे तुमको जो variable cost क्या होता है, marginal cost किस से वर्क करता है, पूरा clear हो जाएगा, तो यह जो गोरे लोग होते हैं नहीं, इनका भाशा का एक जादू है, कास तुम सोचो कि स्कूल में जब तुम मैस्क बढ़ रहे इजी लगता, इतना इजी, और हम लोग को क्या पढ़ाया जारा है, पूरा का पूरा English system से मैंदा मैं, calculus करके खतम कर देते हैं, मतलब समझ में आता है, DDS रो जाता है दिमाग का, ठीक है, पर वहाँ पर जिस तो समझाया हो है, अलग level है, तो मैं कोशिश वही करता हूँ, कि अब Indian income tax है, foreign income tax हो पढ़ नहीं सकते हैं, पर शब्दों का जो प्रयोग है, वो यहां तो कर सकते हैं, जिससे life अपना थोड़ा आसान हो जाए, bonus share तो clear, अभी बात करूँगा, मैं right shares, right shares हो मुझको कोई पंगा नहीं है, मेरा main मुद्दा है, rights entitlement, क्या बोला मैंने, rights entitlement, दो right shares में कोई पंगा नहीं है, जैसे for example, company के share का भाव 500 रुपए चल रहा है, तो market price, और company ने right shares अनौंस कि अपने सारे shareholders के लिए in the ratio 1 is to 5, in the ratio 1 is to 5, मतब सबोस आपके बस 10,000 shares पहले से हैं, तो आप company से right shares दे सकते हो 1 is to 5, यानि कि 2000 share खरी सकते हो at a सस्ता price of 400, बचार में भा फायते का सौधा है, तो तुम तो बहुत जादा खरीजना चाहोगे, सस्ता में कोई चीज मिले तो बहुत ट्रक भरके लेंगे, पर allowed नहीं है, company ने बला ratio 1 is to 5, तो आपके बास अगर 10,000 share है, तो आप 2,000 right shares खरीज सकते हो, तो इसमें कोई problem नहीं है, तुम जित्ते दाम प खरीदा, कितना भाव पर खरीदा, 400 रुपया, बोलो multiply कर गया, दो जादे चुछ चार्सो कितना आएगा, आठ लख, आठ लख, तुम आपस 10,000 share है, तुम बने चुपाइब 2,000 share खरीद होगे, और बजार का भाव पानुस है, पर तुमको 400 मिलेगा, तुमने 400 में खरीद तो cost of acquisition कितना है, आठ लख, भविश्य में वो share जबी भी बेचोगे, सबोस्ट भविश्य में तुमने बेचा 700 के भाव पर, तो 2000 share 700 के भाव पर भविश्य में बेचोगे तो 14 लख, तो calculation तो easy है sir, FVC 14 लख, minus index cost, 8 लख into something, by something और निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप ये खरी सकते हो, क्या ना में आपका, right shares, तो आपके गर पे चिट्टी आई, आपके पास 15 दिन का वक्त है, कितने का है, 15 दिन, कानुनी तोर में बदा देता हूँ, 7 से 30 दिन का वक्त होता है, कितने का, 7 से 30 दिन का वक्त होता है, तुमारे गर में rights offer आया, कि आपना 1 to 5 shares खेश सकते हो, तोरे टो 400 रुपया, ठेक है, कितने का मुनाफ़ा है, 100 रुपया, 100 रुपया आपको फाइदा मिला, मिला की नहीं मिला, ये जो आपको offer मिलता है, ये sale level offer है, मतलब या तो आप खुद rights share ले सकते हो, या आप किसी और को ये offer बेश सकते हो, इसे हम कहते है renunciation of rights, क्या कहते है, renunciation of rights, कि आपने किसी और को बेश दिया, अच्छा मुनाफ़ा कितने का है, तुम 10,000 share वाले हो, तुम 2,000 share खेश सकते हो, है ना, 1 to 5, 2,000 share, और सबोस हमारा marketplace response हो है, मैं दे रहा हूँ 400 में तुम लोगों, तो 100 रुपया का फाइदा है, तो 2,000 share into 100 रुपया, discount कितने का, 2,000,000 रुपया, तुम ये rights entitlement, ये offer किसी और को बेच दिये, 80,000 रुपय में, कितने बेचा तुमने, अच्छा 2,000,000 का total फाइदा है, तुमने अगर 80,000 में बेचा, तो अगले को कितना फाइदा होगा, 1,000,20,000 का, correct, उस से उमको मतलब नहीं जाने ये offer ही अपने आपने capital estate है, ये आपको जो offer मिला, you can buy right shares, but you don't buy, instead you want to sell that offer to someone else, so that offer itself is a capital estate, and whenever there is a transfer of capital estate, there is capital gains, तो आपने तो भहिया, ये offer बेच दिया, ये offer आपने कितने बेचा, 80,000 में, और आपका लगा क्या था, 0, इस offer के लिए आपने कुछ खर्च किया था, cost is 0, तो C equal to 80,000 रुपया, minus cost nil equal to 80,000 रुपया, तो 80,000 रुपया straight away gains है, cost again है, long term की short term, सर्थ 30 दिन में तो खेला खतम, ये जो offer आता है, कितने दिन का होता है, 7 से 30 दिन, तो 30 दिन में तो खेला खतम, तो ये तो long term होई नहीं से, short term है, तो आपको short term capital gain, 80,000 रुपया, ये ही बढ़ with example लिखा हुआ, figures लग है, मेरे figures लग है, इसमें लग figures होई, कि आपने rights and entitlement बेज दिया, तो आपको जो भी मुनाफ़ा हुआ, it's straight away short term capital gains, और मुनाफ़ा, जितने भी बेचा, वही मुनाफ़ा है, because cost तो सर्थ 30 दिन में लगए नहीं था, तो bonus और rights में, दोनों में ही तुमने देखा, कि bonus share का cost क्या होता है, nil, rights entitlement का cost क्या होता है, nil, तो bonus share बेचो, तो cost nil, rights entitlement बेचो, तो cost nil, तो यही खास बात थी, जो सिखाने लायक थी, वो एक कहावत होती है, noon ना फिटकर ही, रंग चोको चोको, मतलब बोलने का basically मतलब होता है, कि जेव से कुछ पैसा लगानी, और जो आया संपून फायदा हो गया, मतलब the entire FBC that you received is your total benefit, यही बस इसमें सीखना था, तो कोई high five बात है क्या, अब तक हमने चार बातें सिखी है, listed share में सरकार cost बढ़ाती है, क्योंकि उसके pair करती है, unlisted share में सरकार FBC बढ़ाती है, बो उसको नफरत करती है, और क्या तीन नंबर, bonus का cost, निल, चार नंबर, rights, entitlement जो अब बेचे हो, उसका cost, निल, very good, पाँच नंबर, the mat, तेक्या न, समझ मेरा तो share's record is, important topic है, पर इसमें स्टूड़ों की बहुत जान निकलती है, इसका दोशार कारण है, number one, तो student को stock market की समझ जरासी भी होती नहीं, इसलिए ये foreign thing है, तो hard लगता है, दूसरा, ये chapter के end में आता है, chapter के शुरू में जोस इंसान का जादा होता है, बाद में जोस हो जाता है, फुस, तो वो एक कारण हो जाता है, तीसरा कारण ये हो जाता है, कि यहाँ पर actually कुछ हाई-फाई बाते लिखी हुई है, जो लोग समझना नहीं चाहते हैं, अब समझोगे नहीं तो कहां समझाएगा, जब तो वो कहानी नहीं पता, तुमको फिर बात कहां समझाएगा, तो वो समझोगे तो अपने आपी यह 2015 में और 2020 में, ठीक है, 2012, 2015, 2020 में, अलग अलग बार, Reliance का भाव अलग अलग था, and quantity of shares that are purchase वो भी अलग अलग था, पहले सब मैंने 1000 share खरीदे, फिर 2000 share खरीदे, पिर 3000 share खरीदे, और दाम भी अलग अलग होगा, आज मैं 2023 में, मेरे पस कितने shares पढ़े हैं Reliance के, 6000 shares, 1000 share खरीद में, 2023 में, 2022 में, मैं वो shares बेच रहा हूँ, ठेक है, तो बेचने का तो आपको FVC लेना है, आप ले ले हो, ठेक है, cost कुछ ले होगे की नहीं, तो अब cost कैसे निकालोगे, cost कैसे निकालोगे, सबोज मैंने आज बेच है 5000 shares, तो 5000 shares का cost क्या है, फीफो, लीफो की weighted average, इन्हों मान लो, कि सबसे पहले वाला जो 1000 share ना, वो है, और बचा हुआ 1500 share, जो next तुमने 2,000 खेदा था उसमें से, तो अब तो अब तो accordingly cost calculate कर लो, यही है, यही है, यही है बस, ठेक है, फीफो, तो ना तो यहाँ लीफो है, और ना ही यहाँ weighted average है, यहाँ क्या चलता है, फीफो, next, ESOP, ESOP या, स्वेटिक पटे, मैं figures बोलूंगा और समझ में तूरंट आजाएगा मेरी बात को सुनना द्यान से, you are working as an employee in the company, you are working as an employee in the company and you are a mind-blowing employee, you are a star employee, who are you, star employee, star employee वो होते है ना, जिनकी बिना काम चलेगा नहीं, जो actually सारा काम समझालते हैं, वो होते है, star employee, ठेक है, अगर तुम किसी कंपनी में star employee बन जाते हो ना, you become indispensable for that company, और वो कंपनी में हमेशा देखोगे, तुम automatically leader बन जाओगे, क्या बन जाओगे, leader, पैसे से मतलब नहीं है, तनखा हो सकती बराबर उससे मतलब नहीं, पर तुम क्या बन जाओगे, leader, you will become indispensable for the company and you will automatically become a leader in your gang, ठेक है, तो you are a star employee, company ने आपको ESOP offer किया, ESOP, किया आप company का share सस्ते में खरीद सकते हो, correct है, now, ESOP मिलना is a perquisite, salary chapter, perquisite, it's a perquisite, इसमें होता क्या है, कि offer आपको एक समय मिलता है, पर आप ततकाल नहीं खरी सकते है, उसमें कुछ time gap होता है, उसके बाद वो लोग exercise period चालू करते हैं, जब आप खरी सकते हो, तो अब यहाँ पर नियम क्या होता है, जिस दिन तुमने खरीदा, इसको अप अपनी ने तो आपको ESOP का offer दिया था 2021 में, लेकिन खरीदना allowed था 22 में, तो आपने फाइनली 1 जून, 1 जून 2022 को अपना यह हक, अपना यह option चुन लिया, exercise कर लिया, और बोला मैं खरीदूंगा, तो 1 जून 2022 जिस दिन तुमने ESOP खरीदा, मतलब the rate of exercise of option, उस दिन का हम fair market value न सारे 400 रुपया, और company ने बोला, तुम सस्ते में खरीद लो, तुम्हारे लिए सर्फ 200 रुपया, तुम्हारे लिए सर्फ 200 रुपया, जबकि company का market price 400-500 चलता है, और आज जब तुम खरीद रहो तो सारे 400 है, ठेक है, लेकि company तुमको कितने में दे रही है, 200, तो तो तुमा बेरे फिगर जयात रहेंगे, कोस्ट कितना है, 200 रुपया, तुमसे 200 रुपया, तुमसे 200 रुपया ले रही है, fair market value on the reader of exercise, वा उप्शन इकोल दो FMV1, FMV1 कितना है, सारे 400 रुपया, मतब जिस दिन तुमने खरीदा, बहाओ चलता सारे 400 रुपया, मुनाफ़ा कितना हुआ 2800, यह 2800 क्या माना जाएगा, perquisite value, यानि कि salary में taxable है, are you okay with this, later on future में जाके तुमने 24, 25 में suppose, वो shares बेच दिये, shares बेच दिये, ESOP बेच दिया, shares is a capital asset, बेचने से क्या होगा, capital gains, तो capital gains कितना होगा, capital gains का formula पुरी दुनिया जानती है, FVC minus, cost, FVC minus, cost, ठेक है, cost क्या लेंगे, 200 रुपया कि 4500 रुपया, 4500, क्योंकि sir, 200 से 4500 तक तो आप tax दे चुके है न, तो अब आपके लिए नया cost क्या है, 4500, तो cost के बदले यहाँ पर लिखो गए, correct, suppose तुमने 2425 में जाके वो shares बेचा 600 रुपया मैं, तो FVC का 600 रुपया, minus cost 200 थोड़ न, क्योंकि सारे 400 तक तो सरम tax दे चुके है, तो आपके लिए नया cost क्या सारे 400, तो आपको मुनाफ़ा के न, 600 minus 4400, 1500 रुपया, और सत है न, क्योंकि 600 से लेके 200 का मुनाफ़ा 400 होता है तो 2500 सालरी में taxable, और 1500 capital gain में taxable, यही तो है, तो common sense की बात है, सरकार double tax phone लगाएगे, कि perquisite one की भी tax लगाते हैं और capital gain में भी rail देंगे, ऐसा थो न, होता है, are you okay with this? ठेके, एक और खास बात है, normally, इस पूरे अभी मैं जाने ही वाला हूँ, थोड़े देर के अंदर, exempted transfer में, section number 47 में, लेकिन जब तक नहीं जा रहा हूँ, तब तक बता देता हूँ, normally, gifts, वसियत में देना, irrevocable trust में नालना है, इन सब को exempted transfer माना जाता है, gift को क्या माना जाता है, exempted transfer, ठेके, लेकिन इस top ये sweat equity shares को gift कर रहा है, तो वो exempted transfer नहीं है, वो taxable है, तो उसमें tax calculate होगा, कैसे calculate होगा, capital gain equal to, formula क्या होगा, hello, formula क्या होगा, FBC minus cost, wait, FBC minus cost, cost क्या लोग है, वो तो भई है, 4500 रुपया, है ना, cost तो भई है, सारे मान लोग की भई हमने बेचानी gift किया, हमने बेचा नहीं, बेचते तो क्या formula होता है, FBC minus FMV1, हमने तो gift किया, तो cost तो भई होगा, 4500 रुपया FMV1, FBC क्या होगा, जिसका कोई नहीं होता, उसका fair market value होता है, तो जिस दिन आपने gift किया, उस दिन की fair market value ले लो, जिस दिन मैंने gift किया, उस दिन की fair market value चल रही है, आठ सो रुपया, तो आठ सो माइनस, साढ़े 400, साढ़े 300, FMV2 मतलब, fair market value on the date of gift, FMV1 मतलब, fair market value on the date of excise of option, उस दो फुल फॉर्म साव अंदर लिखा हो है, बड़ा common sense रह कोई चीज है न, कोई दिक्कत, इदर, ये है one, ये है two, ये है two, अरे मतलब, या तो sale होगा, ये gift होगा, दोनों थो ना करोगे, आधा-धा कर सकते हो, जैसे सब उस मेरे को 1000 शेर्म लेते हैं, 500 बेच दिया, 500 gift कर दिया, या कोई भी और, मतलब, ratio में, ठेक है, तो बेचोगे तो, fbc minus fmv1, और gift करोगे तो fmv2 minus fmv1, पंडे कलिया न, कोई दिक्कत, यार ये amendment है, normally, marathon की book वगेरे में, मैं sums नहीं डालता हूँ, because मैं सारे section discuss करता हूँ, लेकिन क्योंकि amendment है, मैंने sums डाल रखता है, नीचे देखो, blue color, नीचे blue डबा जो है वो, sums है, ये इंस्चूर की किताब का sums है, और ये amendment है, इसलिए very important आ सकता है exam में, ठीक है, थोड़ा सा पांच मिनट अराम से सांस लेकि इसको एक बार समझेंगे, काफी अच्छा है ये, ठीक है, सार्ट करते हैं ये, सेक्शन नमबर 46A, focus करना, buyback of shares by domestic companies, ठीक है, यहां उपर लिखो, equity share, preference share, मतलब जो मैं बोल रहा हूँ, वो buyback of equity share and redemption of preference share दोनों पर apply करेगा, ठीक है, equity share का buyback होता है, preference share का redemption होता है, अगर एक domestic company, equity share का buyback करें, या preference share का redemption करें, तो तुम लोगों को कुछ मुनाफ़ा होगा, जैसे, अगर मान लो company के बजार में shares का जो भाव चल रहा है, वो 500 रुपे है, और company आपसे buyback 600 रुपे में कर रही है, तो आपको 100 रुपे का फाइदा हुआ की नहीं हुआ, या ऐसा सोचो, तुमने जब company का shares खरीदा था, तो 400 में खरीदा था, और आज company buyback कर रही है 600 रुपे, तो तुमको 200 का फाइदा हुआ की नहीं हुआ, वैसी सोचो, तुमने preference share 100 रुपे का खरीदा था, और company आज redeem कर रही है 10% premium पे 110 रुपे में, तो तुमको 10 रुपे का फ तुम्हारे लिए क्या है सर, exempted, तो buyback में जो आपको extra पैसा फाइदा मिला या red emission में जो फाइदा मिला उस पे tax आपकी दो कौन देगा, company, क्या tax देगा company, 20% plus 12% surcharge plus 4% says equal to 23.296%, सोचो, company ने जब आप लोगो share issue किया था, तो 400 पे किया था, और आज company आपसे buyback कर दी, equity share 600 पे आपको फाइदा कितना कोई दोस्सों, इस दोस्सों के फाइदे पे, capital gains पे, आप tax नहीं दोगे, कौन tax देगा, company tax देगा, कितना, 20% into 1.12 into 1.04 equal to 23.296%, company will pay tax on it, you will not pay tax on it, good, nice, नीचे आओ, company ने आप लोगों को 75 रुपे पे share issue किया था, और आज company 100 रुपे पे buyback कर रही है, फाइदा कितने को हुआ, calculate it all, 25 रुपया, company ने आपको share issue किया था, 75 रुपे, और आज buyback कितने पे हो रहा है, 100 रुपे, फाइदा कितना हुआ, 25 रुपया, number of shares कितने, 10,000 into 1 2,000, how much sir? 50,000, 50,000 पे tax कितना होगा, 50,000 into 23.296% करो, 50,000 into 23.296%, 11,000 something आएगा, ये 11,000, 647 रुपे का tax कौन देगा? और ये तुम्हारे हाथ में क्या है, exempted, capital gains में, marathon में, चार घंटे पार हो गए है, ठेक है? मतलब, मेरी उम्मीद से ज़्यादा detail में मैंने बता दिया, ठीक है? अच्छी बात उसमें बुरा क्या है, note 1, buyback includes redemption of preferences, ठेक है? अच्छा, अगर foreign company buyback करें तो, foreign company buyback करें तो foreign company tax नहीं देगी, तुम ही tax दोगे जैसे देना चाहिए, तुम capital gains निकाल के tax दोगे उसमें, तो वो आएगा भी नहीं exam में, उसमें खास क्या है? वो तो हम जानती है, हम टेक्स देंगे तो हम जानती है, कुछ नया बोलो, कि हम को भार सरकार amendment लेकर आगए, एक notification जा ली की, coaching teacher लों को tax देना पड़ेगा, नहीं आ कि हो तो देही रहे है, मजा दो था वहागा जब आए, बंद आस से, ठीक है, कभी नहीं हो गया ऐसा, बढ़ेगा बढ़ेगा, तो सही बोल रहा है, बढ़ेगा ही tax, next, buyback off, ESOP का buyback हो रह हो रहा है, company ने अपने employees को जो ESOP वगेरा दिये थे ना, उसी का buyback कर रही है, तो उस पे भी company tax नहीं देगी, वो employee ही tax देगा, तो इसमें से, खास क्या है, तो नहीं आएगा ना, तीन हिस्ते हैं, 46 A number section के, तीन हिस्ते हैं, तो जो जबर्दस्त है, वही तो आएगा exam में, ठ कि जहां कुछ खास हो रहा है, जहां company को tax देना पढ़ रहा है, और क्या rate पे, 20% plus 12% सरचाज, 20% सुनके लगता है ना, कि LTCG मान लिए, SQLO, है ना, खेर LTO या ST आपको कुछ नहीं कर ना, company will pay tax at this fixed rate, done है यह, great, आखरी topic, नहीं आखरी तो नहीं है, पर सबसे बड़ा आखरी यह है, क्या नाम, exempted transfer, अब पन्ने की लोग है ना, पहला काम यह करना चाहिए, section number 47, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यह numbering देखलाना हम सही कर रहा है कि नहीं, मेरे साब से 9 हो रहा है, यह आसान है, यह फटा-फट होगा, ठेक है, यह आसान है, फटा-फट होगा, most important exempted transfers are, we'll discuss it. number 1, क्या लिखा है, liquidation of company, एक company बंद हो रही है, और जो भी उनके पास plant, machinery, furniture, office, equipment है, सामान, वो अपने shareholders को बाट रही है, क्या बाट रही है, assets in kind, तो बोला हो, exempted transfer है, company बंद हो रही है, सामान बाट रही है, क्या है, exempted transfer, हलो, capital gains में exemption होने का मतब यह थोड़ा है, कि 5 credits में exemption हो गया, however, it may be deemed driven in section 220, 222 का, clause 22, deemed dividend मैं पढ़ाओंगा, किस chapter में, तुम जानते हो, IFOS, IFOS में मैं पढ़ाओंगा, अब ही से बता देता हूँ, जैसे मान लो, company बंद हो गई, company न आप लोग को बुला के सामान बाटा, to the extent of equity capital held by you, it will be exempt, ठेक है, because वो तो repayment of capital है, लेकिन आपका equity capital जो उससे जादा अगर कुछ बाट दिया, तो वो surplus जो है, वो deemed dividend माना जाता है, it is taxable under the head, income from other sources, ठेक है, समझ रहे हो, मान लो, इसके पास 1000 रुपे face value की shares थे, 1000 रुपे face value की share, company बंद हो गई, company ने इसको बुलाया, और बुला, yellow microwave oven पड़ा है, ले जाओ 5000 रुपे का fair market value आच के दिन, तो पांच रुपे का oven दे दिया, इसको जो company के staff लोग यूज़ करते थे, वो इसको दे दिया, तो to the extent of 1000 रुपेया, it is not taxable, because वो तो refund of capital है, पर extra 4 रुपे चार चार मिला ना, वो taxable as IFOS, dream dividend, समझे है, यहाँ पे वो capital gain में exempted है, पर वहाँ पे वो taxable हो जाएगा, next, एक H.U.F. का partition हो गया, Hindu, undivided family का, क्या हो गया, partition, और समान बाटा गया है, memberों को, exempt, gift, exempted होता है, will, will मतब बसियत में मरने वाला, अपने वारिसों के नाम पे छोड़ की जा रहा है, exempted होता है, irrevocable trust, आपने एक trust बनाया, छेदी लाल वाला example याद है ना, छेदी लाल ने बेटों के नाम पे डिरेकली नहीं किया, क्योंकि उसको मालुमें, यह लोग खापका के बेज देंगे, तो उसने trust खोला, और trust में सारी संपत्ती डाल दी, और उस संपत्ती से ultimately, employee अगर अपने ESOP का gift या irrevocable transfer करे है, तो वो taxable होता है, पर वसीयत में दे तो वो exempted है, क्योंकि मरा तो जन्मी नहीं होगा ना, employee मर गया, और ESOP उसके बच्चों के नाम पे चला लगा है, वो exempted है, पर gift या irrevocable transfer करेगा, तो वो taxable है, छोड़ेंगे नहीं, चार नंबर, holding a company and 100% subjari company, holding अपने 100% subjari को दे, या 100% subjari अपने holding को दे, दोनों ही सूरत में, it is exempted, transfer, if three conditions are satisfied, इनका पहला condition तो master है, जो हर जगा चाया वारे का मैं आज कम से कभी 4 पर बोलूँगा, ये तो हर जगा है, ये इसमें भी आ रहा है, amalgamation, demerger सब जगा आ जाएगा ये, कि transfer ही, मतलब जिसको वो asset प्राप्त हो रहा है, वो एक Indian company होनी चाहिए, दूसरा, तुम लोगों के बीच में ये जो रिष्टा है ना, होल्डिंग सबसेरी का 100%, ये रिष्टा कम से कम 8 साल तक continue चलना चाहिए, तीसरा, जो ये asset मिला है ना, एक दूसरे से, 8 साल तक इसको stock in trade में convert, नहीं करोगे, सही है कि नहीं है, ये सारे condition satisfy करोगे, तब holding 100% सबसेरी को जो भी दे, या 100% सबसेरी holding को जो भी asset दे, वो exempted transfer है, सबसे important green color, transfer ही, जिसको asset मिल रहा है, must be an Indian company, और बाद बागी तक, 8 साल तक का restrictions है, amalgamation, amalgamation में दो चीज़ें transfer होती है, इदर बोड़ पर गोड़ से ताकना, X और Y का merger हो गया, और नया company क्या बना है, XY, तो इसका मतब X के assets उधर transfer हो हैं, Y के assets उधर transfer हो हैं, जिन company का merger होता है, उनको बोट थे amalgamating company, और merger की जो नया company बना, उसको थे amalgamated company, ठीक है, तो who is the transferee, नया company, the transferee must be an Indian company, नीचे देखो, the transferee must be an Indian company, ओके, अब इदर सुनो, यह जो transfer of assets है, यह जो transfer of assets है, एक्जेम्टेड है, दूसरी और एक चीज़ सुनो, पुराने जो हमारे shareholders हैं, जिनके पास X के shares थे, Y के shares थे, अब उनसे पुराना share लिया जाएगा, बदले में नया share X, Y company का दिया जाएगा, तो वो जो shareholders हैं, जो अपने हाथ में पढ़ा हुआ X का share transfer कर रहे हैं, ताकि बदले में उनको X, Y का share मिले हैं, तो यह जो transfer उन्होंने किया, अपना X का shares दिया, यह भी exempted transfer है, Y limited के shareholders के उस Y का shares है, तो उन्होंने अपना share transfer किया, ताकि बदले में नया shares मिलें नहीं company का, तो यह भी exempted transfer है, तो यह क्या है, यह क्या है, absorption, it is a type of amalgamation, absorption में क्या होता है, एक बड़ी company, छोटे company को अपने अंदर absorb कर लेती है, तो फो इस दर छोटे company का, सारा SS बड़े में खुज गया, तो बड़ा company क्या है, transferee, and it must be what, Indian company, तो transfer of asset is exempted, अच्छा वो छोटी company के सारे shareholders, जो हैं, वो अपना share, surrender करेंगे, transfer करेंगे, बदले में नया company का share मिलेगा, तो वो भी exempted transfer, तो दो चीज़ें transfer होती है, transfer of asset and transfer of shares, transfer of asset and transfer of shares, it is exempted if, the amalgamated company is an Indian company, और share transfer exempted तब होगा, जब बदले में उनको नया वाला share मिले, पैसा नहीं, share transfer exempted तब होगा, जब बदले में उनको नए company का share मिले, money नहीं मिले, बदले के बदले share, तब exempted कर देंगे, और share के बदले पैसा मिला तो, exempted, नहीं होती है, और यही चीज़ मैं तुमको अगर उसमें पढ़ा दूँ, यही चीज़ अगर अपने सिर्फ टेक्स पढ़ रहे होते हैं, तो यही एकदम भुचाल लगन लग जाता, अब देखो क्या आया, अच्छा बाइदो वे, such an amalgamation is called tax neutral merger, क्या बोलते हैं, tax neutral merger and amalgamation, tax neutral मतलब कि amalgamation एक तरगा restructuring होता है, कोई फाइदा तो होता नहीं है, hello amalgamation से directly कोई फाइदा है कि it's just a restructuring है, तो ऐसे किसमें तो tax नहीं लगना चीज़ न, तो अगर आप सारे condition साइस्वाइदा करो तो tax नहीं लगेगा, तो जब अगर सारे condition साइस्वाइदा कर दो कि tax नहीं लगेगा, तो उसको अपने बोलते हैं, tax neutral merger, tax neutral amalgamation, यह भाशा याद रही ही कि नहीं, boss यह सब भाशा बहुत important है, इसी से तुम्हारा mastery create होता है, you become a master in a subject to the language, कोई पूछ दिया, what do you mean by tax neutral merger, तुम बोलोगे ऐसा merger, जहाँ asset का transfer भी exempted हो जाए, और share का transfer भी exempted हो जाए, क्यों सारे condition फुल्फिल कर रहा है, ताकि exemption हो जाए, तो capital gains tax नहीं लगे, such a merger is called, वैसे such a demerger is called, tax neutral demerger, demerger में क्या है, उल्टा हो रहा है, बहुत simple example है कि मैंने समझाया है इसको भी, यह दो को एक company है, बिसकुड बुजिया, यह बहुत ज़रूरी example है, मैं चाहता तो यहाँ भी XY लिख देता, पर तुम लोग XY से समझते हैं कभी जनम में भी, क्योंकि demerger, पता actually क्या होता है, सुनो, आपकी company में दो-तीन अलग-अलग product division है, ठेक है, यह marathon नहीं एक तरह तो इस तरह teaching ही हो गया है, मैं सभी को समझा रहा हूँ, इदर सुनो, क्या बोल रहा था मैं, हाँ, आपकी company में दो-तीन products हैं, एक product से बहुत फायदा हो रहा है, दूसरे product से बहुत फायदा हो रहा है, तीसा product से loss हो रहा है, अब होता क्या है, कि इसके loss की वज़े से इन दोनों का बिचारों का profit भी कम हो जा रहा है, क्योंकि ultimately मिला के तो profit गम हो रहा है, तो ऐसी company यह क्या करती है ना, जो अपना loss making product है ना, एक अलग company खोल को उसे मुझे डाल देती है, that's called demarger, ताक कि क्या होताई इस company में सिर्फ profit यो profit यह तो इसका अदाम तो बड़े, इसका stock prices तो बड़े, यह होताई demarger का अस्ती purpose, समझ रहे बात को, तो आप सोचो एक company यह दो प्रोड़ बना रही है, एक biscuit को और एक भुजिया का, अब इस company से क्या करेंगे, जो biscuit वाला assets है, वो biscuit limited में जाएगा, और जो भुजिया वाला assets है, वो भुजिया वाला assets है, तो एक company का दो company कर दिया ना, इसका होता है de-merger, ये de-merger की basic कहानी होती है, okay, हलाकि हर बार ऐसा जरूरी नहीं हो सकता है, कि transfer of asset is exempted, वैसे ही, जो हमारे पुराने share olders है, जिनके वास biscuit, भुजिया का शेर्स था, अब वो लोग अपना share transfer करेंगे, और बदले में उनको क्या मिलेगा, बदले में क्या मिलेगा, बिस्कुट का shares और भुजिया का shares, तो ये जो transfer है, ये भी exempted है, तो transfer of asset भी exempted है, transfer of shares भी exempted है, वही Indian company होना चीज़, जानते हो, और shares, जब surrender करेंगे, तो बदले में क्या मिल रहा है, shares, tax neutral, demerger, funda clear है, आपके पास ना कोई artwork पड़ा हुआ है, क्या पड़ा हुआ है, artwork, archaeological, scientific collection, book, manuscript, drawing, painting, photograph, अगर वो आप सरकार को दे देते हो, किसको दे देते हो, सरकार को, और सरकार अगर बंदले में आपको कुछ पैसा भी दे रही है, तो भी फरक नहीं बढ़ता, it's an exempted transfer, वैसे सरकार देती नहीं सिर्व लेती है, परमान लो कि तुमने सरकार को दिया और सरकार आपको पैसा भी दे रही है, पुरसकार या कुछ भी, तो exempted है, ठीक है, तुमारे घर के नीचे ही सबोस्ट, तुमने खोदा कुछ तुमको सिक्के वे के मिल के पुराने, अकबर के तुमने जाके म्यूजियम में सरेंडर किया, उन्होंने तुमको खुश होके दो रुपया दिया, तो दो रुपया, यह लोग पैसा देंगे आपको, आपको लगता है, यह ले लेंगे, तुम इनके बाद जाओ कि तुमारे घर में कोई पुराना कुछ अच्छा कुछ मिल और तुम बोलोगे कि मैं आप लोगो को देना चाहता हूँ ताकि बहुत सारे लोग आके देंगे, तुम बोलेगा, दे दो, उत्रण हाथ मांगे बोलेगे, दे दो, और बदले में कुछ देने वाले है नहीं, पर अगर कल को उन्होंने कुछ भी दिया, तो वो क्या होगा, एक्जम्टेड, ठेक है, गवर्मेंट, उनिवरसिटी, मुजियम, आर्ट गैलरी, इससे बढ़िया, खुदी रख लोगे अपने पास, अपने घर में छोटा सा मुजियम खुल लेना, ठेक है, आठ नमबर बहुत इंपॉर्टन है, आठ नमबर बहुत इंपॉर्टन है, ब झाल, च्मिदोत इंपॉर्टन है, पुर्ञार बिम्ट, आठ नमबर बॉर्टन करोओं है, यौ्टन होगे अंपॉर्टन है, उक भी आपको थाइदा मिलते है, सँ रुप्य का डेश के उपॉर्टन है, व्सी में अंपॉर्टन है, आपको थाधा हुआ की नहीं, क्या आप redemption में पैसा मिलता है कि कुछ और समान मिलता है सर्फ पैसा मिलता है redemption में क्या मिलता है आपको उधर देखो पैसा 100 रुपय लगाया था 110 रुपय मिला तो 10 रुपय जो extra है वो capital gains उसमें tax लगेगा redemption में पैसा मिलता है है ना लेकिन अगर आपको पैसा ना मिले तो तो फिर सरकार बोलेगी फिर हम टैक्स नहीं लेंगी जैसे नबर में क्या हो रहा है convertible adventure थे जब redemption का time आया तो आपने पैसा ने लेकि equity share ले लिया तो पैसा ने लिया ना exempted थेक्षा है नीचे आओ 12% adventure जब redemption का time आया तो company बोली 12% की बदले पैसा ने देकि 14% adventure देकि तो समान के बदले समान मिला ना exempted नीचे चार नमबर देखो Preference Shares, Co Redemption के रहें पे पैसा नहीं देखिया है Company ने आपको क्या दे दिया एकवड़ी शेर तो पैसा तो नहीं दिया ना Convert के एकवड़ी में Exempted ठेक है तो इन तीनों ही cases में पैसा नहीं आ रहा बलकि कुछ समान मिल रहा है इसको अपने कहते है Conversion Conversion is Exempted Conversion जब होगा तब उसवक टैक्स नहीं लगेगा लेकिन Convert के जो समान मिला है कभी न कभी तो बेचोगे और जब बेचोगे पैसा आएगा तब टैक्स लग जाएगा ठेक है Convertible Venture के बेचोगे तब टैक्स लगेगा 12% के बेचोगे तब टैक्स लगेगा Convert हुआ है Exempted पर जब 14% बेचोगे तब टैक्स लगेगा Capital Gains वैसे प्रेफरेंश शेयर को Redeem के बेचोगे तब टैक्स लगेगा अर भी ओक्य है Very good, very important Look down मैं एक एक्जामपल लेके बात कर रहा हूँ मैं पॉइंट नमबर टू का एक्जामपल लेके बात कर रहा हूँ तुम्हारे पास Convertible Deventures थे पांच साल बात जब टाइम आया Redemption का तो कंपनी ने बोला इसके बद ले एक्विटी लोगे क्या तुम बोले तो पैसा ने लेके तुमने एक्विटी शेर ले लिया पांस साल बात जब Deventure का बतले एक्विटी लिया Convert करा है तब टैक्स नहीं लगेगा लेकिन एक दिन तो वो एक्विटी बेचोगे ना सबोस्थ दो साल बात तुमने वो एक्विटी बेच दिया तब टैक्स लगेगा ठेक है ये जो एक्विटी शेर तुम बेचोगे इसका पीर ओफोल्डिंग दो साल लोगे कि पूरा साथ साल लोगे पूरा साथ साल लोगे इस एक्विटी शेर का कॉस्ट क्या लोगे वही जो Deventure का कॉस्ट था ठेक है अच्छा सुनो ऐसे तो हम सब जानते हैं हमने माराथॉन के शुरू में सुना था कि Bonds and Deventures का Indexation नहीं होता सिवाए तीन के 0 Kuben Bond, Capital Index Bond, Sovereign Gold Bond तो Bonds and Deventures का Indexation नहीं होता लेकिन जब आप बेच रो तब वो Bond एक इक इक उड़ी शेर है पास साल तक कोड़ी venture था पर दो साल तो एक उड़ी शेर था जब बेच रो तब एक उड़ी शेर है ना Indexation होगा 9 नमबर क्या है reverse mortgage में जब वो old couple अपना घर bank वाले के नाम पर transfer करता है तो क्या होता है exempted transfer जब bank वाले हर महने installment देते हैं couple को तो क्या होता है exempted लेकिन फाइनली जब एक दिन bank वाला उस घर को बेचने का नौबत आगी और बेचा तब फिर वो capital gains tax रगएगा तब शुरू में जब आपने घर transfer किया तब तो क्या है वो exempted now this is the last topic in capital gains reference to valuation officer इस पूरे chapter में कई बार fair market value निकाला गया है कि नहीं कई बार निकाला गया fair market value कौन निकालता है fair market value assessi या तो खुद निकालता है या किसी registered value से निकलवाता है अगर assessi ने खुद fair market value निकाला है तो उसमें थोड़ा बहुत उपर नीचे AO बरदाश कर सकता है जो income tax officer बोलेगा ठीक है तुम तो assessi हो तुमको उत्ती बुद्धी निकाला है तो 15% up-down up to maximum 25,000 रुपया हम बरदाश कर लेंगे जो भी fair market value अपने निकाला है उसमें 15% उच नीच up to 25,000 रुपया अब सब उस एक कोड की property है उसमें 15% उच नीच का मतभा 15,000,000 होता है वो नीच चलेगा ना 15% और 25,000 रुचेवर इस lower एक कोड की property में 15% का उच नीच मतभा 15,000,000 होता है सार वो नहीं 15% और 25,000 रुचेवर इस lower ठेक है इतना उच नीच वो बरदाश कर लेगा लेगिन इससे ज़्यादा उच नीच अगर है सब फिर income tax officer income tax विभाग के अंदर ही एक बंदा बैठता है जिसको बोते है वी ओ, valuation officer उसको बोलेगा fair market value निकाले और वो जो बोलेगा वो final होगा अचा मान लो मैंने 1,60,000 बेचा पर बावजुद उसके कि मेरा estimation थोड़ा सा ही खराब है फिर भी अगर income tax officer को मुझे पे शक है तो फिर भी वी ओ को refer कर सकता है मतब हर बार ये limit follow होगा ऐसा जरूरी नहीं है अगर ITO को मुझे शक है तो फिर भी refer कर देगा भले थोड़ा सा ही फरक हो और कल को अगर मैंने किसी registered valuer से निकालवाया है तब तो वो तो expert होता है उसकी निकालीवी value में तो जरा सा भी उपर निचे एयो बरदाश नहीं करेगा वो मामला V.O. को refer कर देगा अलका सा भी अगर उसको उपर निचे लगया तो यह MC को टाइब में आ सकता है वढ़ना को महान टॉपिक नहीं है विद इस आवर कैपिटल गेंज कमस तो एन कैपिल गेन का जो माराथान हुआ है लगभग साड़े चार गंटे का हुआ है PGP का माराथान पांच गंटे दो-तीम मिनिट का था ठेक है नेक्स्ट जो हम करेंगे हम लोग तो लाइन से बढ़ रहे है तो अगला जो टॉपिक हम लोग करने जा रहे है बाट विल बी IFOS इट विल बी वन सिंगल माराथान वन क्लास IFOS ठेक है